Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY। तो आज हम Mean value theorem के बारे में बात करने वाले हैं और एक ही क्लास में इस टॉपिक को कवर कर देंगे, ठीक है। तो हमारा ये इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का lecture नंबर 41 है और Calculus का lecture नंबर 14 है, 14। और best concept of mean value theorem in one class लिखा हूँ। इसका मतलब है कि एक ही क्लास में हम Mean value theorem के बारे में पूरी बात कर लेंगे। अच्छे से देखिएगा, ठीक है। एक बार मेरा पूरा वीडियो देखने के बाद पूरा चीज क्लियर, कंसेप्ट, जितने गेट के क्वेश्चन आए हैं जो आ सकते हैं, पूरा कंसेप्ट अपने को क्लियर रहेगा। और वैसे भी हम लिमिट पढ़ के आ रहे हैं, फिर कंटिन्यूटी पढ़ के आ रहे हैं, डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ के आ रहे हैं, तो एक अच्छे रूटीन में हम लोग हैं। इसका मतलब है कि इस टॉपिक को पढ़ने के लिए बड़ा जरूरी है कि हम कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी का कंसेप्ट जानते हो। क्यों, देखिएगा। अब अगर मैं बोलूँ कि Mean value theorem आपके पास अगर बात करें तो मीन वैल्यू से हमको टर्मिनोलॉजी लिखता है कि एवरेज वैल्यू, बट यहाँ पे जो कॉन्टेक्स्ट है मीन वैल्यू का वो एवरेज वैल्यू से नहीं है। यहाँ पे जो कॉन्टेक्स्ट है मीन वैल्यू का वो उसके इंटरमीडिएट वैल्यू से है। एटीन्थ सेंचुरी में जो मीन वैल्यू होता था वो हम नॉर्मली यूज करते थे किसको डिस्क्राइब करने के लिए? अगर आप देखोगे तो जो मीन यूज होता था एटीन्थ सेंचुरी में वो इंटरमीडिएट वैल्यू को डिस्क्राइब करने के लिए होता था, या value that lies between the two extreme. तो यहाँ पे mean value theorem that means not average, ये कॉन्टेक्स्ट जो है वो एवरेज वैल्यू को रिप्रेजेंट नहीं करता है। एटीन सेंचुरी में जब इसके बारे में बात हुई, Mean value theorem दिया गया, अभी हम देखेंगे डिफरेंट थ्योरम, तो उसका उस जमाने में जो मीनिंग था आपके पास मीन का, वो हमेशा रिफर किया जाता था इंटरमीडिएट वैल्यू को, कि एक इंटरमीडिएट पॉइंट होगा बिटवीन टू इंटरवल, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम यूज करते थे, इसलिए ये टर्मिनोलॉजी हुआ Mean value theorem. तो Mean value theorem फिर से रिपीट कर देता हूं, एटीन सेंचुरी में क्या था, the mean was used to describe an intermediate value और a value that lies between two extremes. In this case, the theorem states that there is an intermediate point in the interval a comma b where the derivative equals the average rate of change over the entire interval. तो ऐसे करके हम बात करने वाले हैं। तो पहला चीज तो आपको क्लियर है कि Mean value theorem, तो यहाँ पे जो मीन टर्म्स है is not related with the average value. Normally हम मैथमेटिक्स में जब भी हम मीन की बात करते हैं हम हमेशा एवरेज वैल्यू की बात करते हैं, सभी लोग जानते हैं कि हम एवरेज की बात करते हैं, बट Mean value theorem में मीन एवरेज नहीं है, मीन है इंटरमीडिएट वैल्यूज। एटीन सेंचुरी के समय में हम इंटरमीडिएट वैल्यूज को नॉर्मली रिफर करते थे मीन टर्म से, इसलिए Mean value theorem पढ़ा, ठीक है। सबसे पहले जब हम स्टार्ट करते हैं तो रोलेस थ्योरम की बात करते हैं, the Rolle's mean value theorem. Rolle's mean value theorem, Rolle's mean value theorem के अकॉर्डिंग क्या है कि अगर एक एफ ऑफ एक्स एक रियल वैल्यू फंक्शन, एक रियल वैल्यू फंक्शन है such that f of x is continuous in the close interval, तो बोला गया आपके पास कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो एफ ऑफ एक्स कंटिन्यूअस होना चाहिए इन द क्लोज इंटरवल, और f of x is differentiable होना चाहिए इन द ओपन इंटरवल, और f of a equal to f of b होना चाहिए। अगर ये तीनों पॉइंट सेटिस्फाइड कर रहे तो श्योर है कि एटलीस्ट एक value, there exist at least one value of x, मान लो c belongs to a comma b open interval such that f dash c equal to zero, ये लिखा हुआ है। तो मैथमेटिकली तो हम ऐसा देख रहे हैं, लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग होता है जब मैं ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन की बात करूंगा। तो f of x is continuous होना चाहिए, a comma b is the close boundary, और f of x is differentiable होना चाहिए in the open interval a comma b, और f of a equal to f of b होना चाहिए। दोनों ही पॉइंट पे ए और बी की, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी की वैल्यू सेम होना चाहिए। अगर ऐसा है तो एटलीस्ट एक वैल्यू होगी एक्स की, एटलीस्ट एक value, the at least term is very important कि एटलीस्ट एक वैल्यू होगी। और सी जो होगा आपके पास belongs to a comma b, जो ए और बी नहीं हो सकता, ए कॉमा बी इसके बीच की value, such that f dash c equal to zero. F dash c का मतलब क्या होता है? Is the derivative. उसका मतलब है उस पॉइंट पे इसका डेरिवेटिव जीरो होगा। इसका मतलब डेरिवेटिव जीरो मतलब स्लोप जीरो होगा, स्लोप जीरो होगा। और आपको याद होगा स्लोप मतलब टेंजेंट, तो टेंजेंट आपके पास जीरो होगा, ठीक है, स्लोप जीरो होगा एफ डैश सी। अब जब भी हम इसको पढ़ते हैं तो सब लोग ऐसा ही पढ़ना चालू करते हैं और ऐसा ही लिखा हुआ है, बट कभी भी ये ज्यादा लोग डिस्कशन मोड में नहीं जाते कि जब आप एफ ऑफ एक्स को हम कंटिन्यूअस बोल रहे हैं क्लोज इंटरवल में, तो एफ ऑफ एक्स को डिफरेंशिएबल क्यों बोल रहे हैं ओपन इंटरवल में? क्यों एफ ऑफ एक्स एक क्लोज इंटरवल में डिफरेंशिएबल नहीं हो सकता? मतलब जो दो जो दो एंड है वहां पे डिफरेंशिएबल हम क्यों नहीं बोल रहे? ए कॉमा बी में ए और बी इंक्लूडेड नहीं है। कंटिन्यूअस में कोई इशू नहीं है, ए और बी इंक्लूडेड है, बट ए कॉमा बी में जो डिफरेंशिएबिलिटी की बात है उसमें ए और बी इंक्लूड नहीं है। तो कई बार हम छोटी छोटी बातों को इग्नोर कर देते हैं, हमको लगता है क्या करना सर, सब लोग फोकस करते हैं कि sir f of a equal to f of b, sir ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हम इसलिए हम नहीं करते क्योंकि हम इन डेप्थ में कभी घुसते नहीं कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी वाले कंसेप्ट में, डिफरेंशिएबिलिटी वाले कंसेप्ट में, तो हम इस बात को उस तरीके से नहीं सोचते कि why not this function is differentiable at both end, that means a comma b जो क्लोज इंटरवल है कंटिन्यूअस के लिए, वो डिफरेंशिएबिलिटी के लिए क्यों नहीं है। अगर मैं किसी से पूछूं तो हो सकता है बहुत ही कम लोगों के पास आंसर हो, बहुत ही कम लोग होंगे कि आंसर इसका आपके पास हो, या कोई आपको बताया हो कि why not. आपको पता है डिफरेंशिएबिलिटी, जब हम किसी फंक्शन को डिफरेंशिएबल बोलते हैं इसका क्या मतलब होता है? डिफरेंशिएबल कोई फंक्शन तभी होता है, डिफरेंशिएबल कोई फंक्शन तभी होता है जिस भी पॉइंट पे हम डिफरेंशिएबिलिटी की बात करते हैं उस पॉइंट पे यूनिक टेंजेंट होना चाहिए। अगर आपको याद होगा तो क्या होना चाहिए? यूनिक टेंजेंट होना चाहिए। यूनिक टेंजेंट के कंसेप्ट को मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हूं डिफरेंशिएबिलिटी में, इसलिए बोल रहा हूं कि मैं से पढ़ते हुए आना जरूरी है। आप में से पढ़ते हुए आओगे तो आपको बड़ा अच्छा कंसेप्ट क्लियर रहेगा, यूनिक टेंजेंट का मतलब भी पता रहेगा। अच्छा, जब मैं बात करता हूं कि आपके पास सपोज करो ये आपके पास ओपन इंटरवल है, this one is the a comma b, ये ओपन इंटरवल है, दिख रहा है आपके पास ये। अगर सपोज करो मैं डिफरेंशिएबिलिटी की बात कर रहा हूं, तो if we consider any function at the end points of the interval, then at the end point there are infinite many tangent possible. इसका मतलब है कि इनफाइनाइटली मेनी टेंजेंट्स होगा at the end point. Suppose करो ये एंड पॉइंट अगर क्लोज है और डिफरेंशिएबिलिटी की बात करना है, तो यहाँ पर टेंजेंट पता है आपके पास, देखो कितने सारे टेंजेंट हो सकते हैं, multiple tangent we can draw at the end point. देखो मल्टीपल टेंजेंट, और हम बोल रहे हैं कि यूनिक टेंजेंट होना चाहिए तभी डिफरेंशिएबल होता है। इसका मतलब है कि एंड पॉइंट को काउंट नहीं कर सकते हम लोग, एंड पॉइंट पे मल्टीपल टेंजेंट हो सकते हैं तो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। अगर मैं बोल दूं कि मैं अगर डिफरेंशिएबिलिटी का कंसेप्ट को अगर ऐसा लिख लेता तो ये गलत होता कि this function is differentiable between a comma b in the close interval. अगर ऐसा लिख लेता तो ये गलत कंसेप्ट होता, क्योंकि ए और बी जो एंडेड एंड पॉइंट है वहां पे मल्टीपल टेंजेंट पॉसिबल है और डिफरेंशिएबल जिस भी पॉइंट पे हम डिफरेंशिएबिलिटी की बात करते हैं वहां पे यूनिक टेंजेंट आना चाहिए। समझ रहे हो क्या आना चाहिए? यूनिक टेंजेंट आना चाहिए। इसलिए ये एंड पॉइंट हम डिफरेंशिएबिलिटी में कंसिडर नहीं कर सकते। तो कंसेप्ट क्या हुआ कि कोई फंक्शंस के बारे में जब हम बात कर रहे हैं और रोलेस Mean value theorem, तो इस थ्योरम के अकॉर्डिंग हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए इन the close interval, कोई इशू नहीं है कंटिन्यूटी को लेके, बट डिफरेंशिएबिलिटी में open interval a comma b, a और बी को आप इंक्लूड नहीं कर सकते और f of a equal to f of b होना चाहिए। ठीक है, इस पे भी आता हूं। तो हम बोल रहे हैं ये देखो आपके पास ओपन इंटरवल का आपके पास फिगर बना हुआ, this the ए और बी ओपन इंटरवल आपके पास, और ए और बी पे कंटिन्यूअस हो सकता है तो there is no issue. हम बोल रहे हैं कि एक पॉइंट होना चाहिए आपके पास जिसमें उसका स्लोप जीरो, जीरो होना चाहिए। दिख रहा है आपके पास ये, ये सी आपके पास एक पॉइंट है, तो मिनिमम एक पॉइंट होना चाहिए जिसपे उसका स्लोप जीरो होना चाहिए। यही आपके पास कंसेप्ट है। अगर मैं फिर से वापस आता हूं कि ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन क्या होता है रोलेस थ्योरम के अकॉर्डिंग, बोला जाता है कि ए और बी आपके पास जो पॉइंट्स है, फंक्शन आपके पास कंटिन्यूअस होना चाहिए ए और बी पे, और अगर मैं डिफरेंशिएबिलिटी की बात किया तो ये पॉइंट कंसिडर नहीं होना चाहिए, इस पे पॉइंट जो होना चाहिए ओपन होना चाहिए ए और बी पे। ठीक है, अब हम बोल रहे हैं कि देखो ए और बी जो पॉइंट्स है, अगर मैं ध्यान से देखूं कि ए और बी जो पॉइंट्स है दोनों पे अगर फंक्शन की वैल्यू सेम है, दोनों पे फंक्शन की वैल्यू सेम है, x equal to a, x equal to b, और दोनों पे फंक्शन की वैल्यू सेम है, तो एटलीस्ट एक, एटलीस्ट एक पॉइंट ऐसा होगा जिसपे आपके पास एक टेंजेंट एग्जिस्ट करेगा, जिस जो टेंजेंट होगा parallel to the x axis, इसी को बोलते हैं tangent parallel to the x axis. और जब tangent parallel to the x axis है, इसका मतलब इसका स्लोप कितना हुआ, चेंज इन वाई कितना है। जब हम फंक्शन को डिफरेंशिएट करते हैं तो क्या होता है, dy by dx. अगर मैं बोल दूं कि इसका स्लोप कितना है, अगर मैं बोल दूं इसका स्लोप कितना है, स्लोप क्या होता है, change in y to change in x. आपके पास जब हम बोलते हैं ना कि ये स्लोप है आपके पास, ये ये दो पॉइंट्स है, ऐसे हम बात करते हैं हमेशा। ये अगर मैं बोल दूं कि ये एक पॉइंट से एक ये पॉइंट से, अगर आपके पास ये आपके पास फंक्शंस की बात है कि ये x one comma y one है ये, और ये x two comma y two है, तो पता स्लोप क्या होगा? अगर ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है तो स्लोप ए बी क्या होगा? स्लोप ए बी होगा change in y axis, तो y two minus y one upon x two minus x one. ये अब सोचो अगर स्लोप जीरो, इसका मतलब y2 और y1 की वैल्यू सेम है। जब लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, जब लाइन हॉरिजॉन्टल लाइन होती है तो y1 और y2 की वैल्यू सेम होगी। अगर y1 और y2 की वैल्यू सेम होगी तो slope equal to zero. If y1 equal to y2, y1 equal to y2 अगर हो गया तो स्लोप पता कितना हो जाएगा, जीरो। और इसी को बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। और ये जो लाइन होगी, ये जो लाइन दिख रही है आपको, this line is parallel to the x axis. इसका मतलब जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है उसका स्लोप जीरो होता है, और जो वर्टिकल लाइन होती है उसका स्लोप इनफाइनाइट होता है, क्योंकि चेंज इन एक्स जीरो हो जाता है। चेंज इन एक्स जीरो हो जाएगा तो slope infinite, vertical line. Change in y axis zero हो जाएगा, that mean the horizontal line. और जब दोनों में से कुछ भी नहीं होगा तो फिर एक स्लोप दिखेगा आपके पास। हम बोल रहे हैं क्या पॉइंट था कि अगर ऐसा है तो then there exist at least one value of x c belongs to क्या दिख रहा है आपके पास, a comma b, in the open interval a comma b, at least एक वैल्यू तो होगी, such that f dash c equal to zero, that mean the slope equal to zero. और स्लोप इक्वल टू जीरो इसका मतलब क्या हुआ, हॉरिजॉन्टल लाइन। हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब parallel to the x axis. तो जो ज्योमेट्रिकल मीनिंग है कि एक टेंजेंट होगा parallel to the x axis, that mean the slope equal to zero, that mean the slope equal to zero. किसी एक हॉरिजॉन्टल लाइन का स्लोप जीरो होता है, this one. तो वो आपको पता रहना चाहिए। कोई पॉइंट ले लिया, स्टेशनरी पॉइंट ले लिया सी, और इस पे आपके पास स्लोप जीरो होगा, ठीक है। This is geometrical interpretation of Rayleigh's mean value theorem. जब आप बोलते हो कि एटलीस्ट वन पॉइंट बोलते हो, जब आप बोलते हो कि ये थ्योरम क्या बोलता है, this theorem state that between the two points with the equal coordinate on the graph of the function f of x there exist at least one point where the tangent is parallel to the x axis. कभी-कभी एग्जाम में ये स्टेटमेंट आपको लिखा हो सकता है कि tangent is parallel to the x axis, अगर ऐसा लिखा है इसका मतलब है कि ये बात हो रही है, ध्यान से देखिएगा। और exist at least one point बोला है, और जब एटलीस्ट वन पॉइंट बोला है तो सर मल्टीपल पॉइंट भी हो सकते हैं। यस, ये मल्टीपल पॉइंट भी हो सकते हैं। कैसे मल्टीपल पॉइंट हो सकते हैं? अगर मैं बोलूं कि देखो यहाँ पे आपके पास ए और ये बी है, f of a equal to f of b है, this function is continuous और डिफरेंशिएबल है। अब देखो there are two points, देखो ये पॉइंट जो है वो parallel to the x axis है, इसलिए c1 पे भी एफ डैश c1 की value zero, slope will be zero, the slope is zero, यहाँ पे भी slope is zero, there are two points. इसका मतलब है ए और बी के बीच में जब आप बोलते हो कि फंक्शन कंटिन्यूअस है, जब आप बोलते हो फंक्शन डिफरेंशिएबल है, और जब आप बोलते हो f of a equal to f of b है, तो एटलीस्ट एक वैल्यू होने का मतलब है कि एक से ज्यादा भी हो सकता है। जैसे there are two value, one यहाँ पे भी और ये टू, ये देखो two value c one c two, even इससे ज्यादा भी हो सकती है, one, this one is the two, this one is the three और this one is the four. देखो फोर वैल्यू से जो parallel to the x axis है, the tangent parallel to the x axis, the horizontal line slope is zero. देखो आपके पास इसका ये मतलब है। बट फिर भी हमेशा बुक में हमेशा कौन सा फिगर बना रहता है, बुक में हमेशा यही एक फिगर बना रहता है, this is the one value, कि एक वैल्यू होगी आपके पास, एक्स ज्यादा हो सकता है, ऑलवेज रिमेंबर एक्स ज्यादा हो सकता है, तो एक वैल्यू आपके पास एटलीस्ट एक वैल्यू तो होगी जो कि उस पॉइंट पे टेंजेंट बनाएगा parallel to the x axis, इसलिए f dash c equal to zero लिखा होता है। इसलिए क्या लिखा रहता है, f dash c equal to zero. Okay, ठीक है सर, इतना क्लियर होना चाहिए। तो बस हमारा जो कंसेप्ट है बस यही देखना रहता है कि आपके पास किस तरीके से चीजें दी गई। आप किसी कंसेप्ट की बात की जाए कि कंसेप्ट में आपके पास किन किन बातों को कवर किया जा रहा है। बोला जा रहा है कि there may be more than one stationary point where f dash x vanishes और बिकम जीरो, सही बात है, एक्स ज्यादा हो सकते हैं। Rolle's theorem fails even if any one of the three condition is not satisfied by the function. मतलब ये थ्योरम फेल हो सकता है अगर एक भी, तीनों में से एक भी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं हो रही, मतलब फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं है, मान लो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, मान लो f equal to f a equal to f of b नहीं है, कोई एक भी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होगी, ये रोलेस थ्योरम फेल हो जाएगा। F dash x may be zero at a point in a comma b without satisfying all the three condition of the Rolle's theorem. ऐसा पॉसिबल है कि एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो हो जाए किसी एक पॉइंट पे बिना सेटिस्फाइड किए ये रोलेस थ्योरम की तीनों कंडीशंस, याद रखिएगा। Hence the converse of Rolle's theorem is not true. मतलब अगर कोई फंक्शन की वैल्यू जीरो हो सकती है ए कॉमा बी पे without satisfying Rolle's theorem, but अगर रोलेस थ्योरम सेटिस्फाइड कर रहा है तो श्योर है, क्या श्योर है कि एक वैल्यू, एटलीस्ट एक वैल्यू तो होगी ही, एक वैल्यू तो होगी ही जिसपे फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो होगा। That means function का डेरिवेटिव मतलब डेरिवेटिव ऑफ द फंक्शन मतलब slope of the function, slope of the function will be zero. इसी को बोलते हैं tangent parallel to the x axis. मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि ऐसा कोई दूसरी जगह पे हो ही नहीं सकता है और अगर ये थ्योरम सेटिस्फाइड नहीं कर रहा तो ऐसा हो सकता है इस थ्योरम के बिना सेटिस्फाइड। लेकिन जब हम इस थ्योरम को पढ़ते हैं तो हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन इस थ्योरम पे बेस्ड हो जाता है, इसलिए फिर हम इस इतना ज्यादा बात नहीं करते कि देखो थ्योरम के बिना भी ऐसी पॉइंट्स हो सकते हैं, फिर ऐसी बात नहीं करते। बट ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब जैसे आपके पास फंक्शन है कि verify Rolle's theorem for the function, find the value of c, एक इंटरमीडिएट वैल्यू फाइंड आउट करना है। जब मैं बोलता हूं कि इंटरमीडिएट वैल्यू फाइंड आउट करना तो देखो माइनस थ्री कॉमा जीरो है, इसका मतलब है क्या होगा कि c belongs to minus three comma zero, मतलब माइनस थ्री और जीरो के बीच में सी हो, होना चाहिए अगर रोलेस थ्योरम सेटिस्फाइड करता है तो। उसमें माइनस थ्री हो सकता है क्या? नहीं sir. C equal to minus three हो सकता है कि नहीं सर? ओपन इंटरवल है सर, कैसे हो जाएगा सर? सी माइनस थ्री और जीरो नहीं हो सकता, इस बात को ध्यान रखा जाए। चलो फंक्शन में आते हैं कि रोलेस थ्योरम सेटिस्फाइड कर रहा है कि नहीं। पहला चीज तो आपको क्लियर है कि आपके पास पहला पॉलिनोमियल है, दूसरा एक्सपोनेंशियल है, एफ ऑफ एक्स और इंटरवल भी दिया है। अगर मैं बोलूं कि एफ ऑफ एक्स क्या है तो एफ ऑफ एक्स है x square plus three x और e raise power minus x by two. ये अगर आप थोड़ा अच्छा समझते हो, क्या थोड़ा अच्छा समझते हो, अगर आप समझते हो कि sir this is the continuous function, all polynomials are continuous function और ये exponential function is the continuous function. दो कंटिन्यूअस फंक्शन का प्रोडक्ट कंटिन्यूअस ही होता है। एक पॉलिनोमियल जो है आपके पास डिफरेंशिएबल होता है, आपके पास इसमें कोई इशू नहीं है, टू एक्स प्लस थ्री है, इसका भी डिफरेंशिएबल होता है, तो दो डिफरेंशिएबल फंक्शन का प्रोडक्ट भी डिफरेंशिएबल होता है, इसलिए यहाँ पे कोई इशू नहीं है कि function is continuous, function is differentiable.
बोथ जो दोनों फंक्शन है वो कंटिन्यूअस है, तो दो कंटिन्यूअस का डिफरेंशिएबल भी है, बोथ are differentiable, तो दो डिफरेंशिएबल फंक्शन का प्रोडक्ट डिफरेंशिएबल होता है, दो कंटिन्यूअस फंक्शन का प्रोडक्ट कंटिन्यूअस होता है, जैसा आपको क्लियर होना चाहिए। तो हमारे पास ऐसा करके हुआ कि अच्छा एफ ऑफ एक्स की वैल्यू आपके पास है, तो f of x equal to क्या है, f of x equal to है x square plus three x, इतना ही हमारे पास, यस सर। और कितना है e raise power minus x by two, ये, और इंटरवल आपके पास दिया था माइनस थ्री से जीरो, ठीक। अब मैं बोल रहा हूँ कि हमको पता है कि आपके पास एक कंटिन्यूअस फंक्शन है, पॉलिनोमियल है, all polynomials are continuous function, differentiable, कोई इशू ही नहीं है। हमको पता है इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं, आपके पास ऐसा होगा ही नहीं कि किसी जगह पे इसके लिए इन्फानाइट आ जाए। और e raise power minus x by two वो भी कंटिन्यूअस फंक्शन है और डिफरेंशिएट भी आप कर सकते हो, आपको पता है। जब मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है अगर ऐसा है तो फिर तो मैं इसको डिफरेंशिएट कर दूं एफ डैश एक्स, और अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर रहा हूँ तो कितना हो जाएगा सर एक्स स्क्वायर, इसको पहला फंक्शन मान लो और उसको दूसरा वाला मान लो, तो e raise power minus x by two का डिफरेंशिएशन कितना हो गया sir e raise power minus x by two और sir minus one by two, sir minus one by two आ गया इतना, यस सर। फिर sir e raise power minus x by two और, और sir x square plus three x plus two का sir two x plus three, sir two x plus three, इतना आ गया डिफरेंशिएशन। ध्यान से अगर मैं देखूं कि एक फंक्शन आपके पास है, हम डिफरेंशिएट किया f dash x, e raise power minus x by two अगर आप बाहर ले लो तो क्या बचा सर, वो पहले लिख लेते हैं कि टू एक्स प्लस थ्री बचा, फिर यहाँ से क्या बचा सर माइनस एक्स स्क्वायर बचा, माइनस थ्री एक्स बचा ये, और डिवाइड बाई क्या बचा टू बचा। ये देखो minus x square minus three x by two, e raise power minus x by two लिख दिया मैं, आराम से लिखना मैथमेटिक्स। ये कितना हो गया सर फोर एक्स, ये कितना हो गया six minus x square minus three x divide by two, this one ये। अब ये एफ डैश एक्स है। अब आपको पता है कि रोलेस थ्योरम में, अब आपको पता है this function is continuous between interval minus three comma zero, कोई भी इंटरवल दिया रहता है this function is continuous. तो आपको मेरे को पता है कि अगर मैं रोलेस थ्योरम की बात कर रहा हूँ तो हमको ये पॉइंट तो क्लियर है कि सर अगर मैं पॉइंट ऐसा लिखना चालू करूँ कि क्या क्या आपके पास हो रहा है, तो आप बोल सकते हो कि f of x is continuous, continuous है, और कहाँ पे माइनस थ्री कॉमा जीरो, कोई भी रेंज दिया रहता है इसमें तो कोई इशू नहीं होता। सेकंड आपके पास f of x is differentiable, f of x is differentiable minus three comma zero, कोई इशू ही नहीं है। अब आपके पास क्या था कि ये आपके पास डिफरेंशिएशन हम कर रहे हैं, एक थ्री कंडीशन लिखना चाहिए था जो मैं फटाफट में लिखा नहीं, पहले डिफरेंशिएट कर दिया। क्या लिखना चाहिए था कि सर माइनस थ्री और जीरो पे आपको फंक्शन को देखना चाहिए था, वो अपन देखे नहीं, वो अपनी मिस्टेक है, मतलब अपन सॉल्व करना चालू कर दिया, आपको देखना चाहिए था। क्या देखना चाहिए था कि सर माइनस थ्री और जीरो पे वैल्यू क्या आ रही है, तो देखो एक्स और एक्स प्लस थ्री है, तो इसका मतलब है कि एफ ऑफ जीरो पे भी जीरो आ रहा है और एफ ऑफ माइनस थ्री पे भी जीरो आ रहा है। इसका मतलब है कि f of zero equal to f of minus three, ये ये दोनों वैल्यू सेम है। देखो ना, x की वैल्यू अगर मैं जीरो पुट करूंगा तो पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा, x की वैल्यू माइनस थ्री पुट करूंगा तो भी पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा। This condition is very very important कि f of a equal to f of b होना चाहिए। अगर ये तीनों ही कंडीशन सेटिस्फाइड कर रहे हैं हम, अगर हम बोल रहे हैं कि ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, ये डिफरेंशिएबल है और f of a equal to f of b है, तो फिर रोलेस थ्योरम is applicable. तो इसका मतलब है कि रोलेस थ्योरम जो है वो वैलिड है, रोलेस थ्योरम is valid. ऐसा करके हमारा कंसेप्ट स्टार्ट होता है। जब हम ऑब्जेक्टिव पेपर देते हैं तो बहुत फास्ट मोड में देख लेते हैं। अच्छा, जब हम बोल दिए कि रोलेस थ्योरम वैलिड है, all three conditions are valid, तो फिर मैं डिफरेंशिएट किया कि एफ ऑफ एक्स ये था, इसको डिफरेंशिएट कर लो भाई। अब डिफरेंशिएट करने के बाद मेरे को करना क्या है, मेरे को बोलना है कि f dash x equal to zero, x की किसी वैल्यू पे एफ डैश सी भी लिख सकता हूँ, f dash x equal to zero. अब मेरे को पता है इसको जीरो करने के लिए या तो एक्स के लिए इनफाइनाइट होना चाहिए जो कि आउटसाइड द इंटरवल है माइनस थ्री कॉमा जीरो, x equal to infinite पे भी जीरो होगा, ई की पावर माइनस इनफाइनाइट जीरो होता है, ई की पावर माइनस इनफाइनाइट जीरो होता है। इसका मतलब एक्स की वैल्यू इनफाइनाइट भी पॉसिबल है, बट आपको पता है कि c belongs to minus three comma zero और इनफाइनाइट आउटसाइड द रेंज है, इसलिए c की वैल्यू इनफाइनाइट नहीं हो सकती, c की वैल्यू आउटसाइड द रेंज है, इसलिए x इक्वल टू इनफाइनाइट नहीं हो सकता। बचा दूसरा फंक्शन, जो दूसरा फंक्शन बचा है वो क्या बचा है, जो दूसरा फंक्शन बचा है एफ ऑफ एक्स में जो वैल्यू थी e raise power minus x by two था, बाहर डिवाइड बाई टू था, और ब्रैकेट में क्या था देख लेते हैं अपन, sir minus x square है, माइनस एक्स स्क्वायर है, फिर क्या था sir minus three x plus four x तो प्लस एक्स था सर, ओके, फिर क्या था सर प्लस सिक्स था, इतना ही हमारे पास। देखो जरा ध्यान से, अब जब मैं ये f dash x, f dash x की वैल्यू जब मैं जीरो बोल रहा हूँ तो एक्स इक्वल टू इनफाइनाइट तो हो नहीं सकता, इसका मतलब है कि minus x square plus x plus six equal to zero. चाहो तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ x square minus x minus six equal to zero. इसका मतलब है अगर मैं बोलूँ कि एक्स माइनस थ्री है ये, और ये एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू है, फैक्टर दिख गया मेरे को इसलिए, नहीं तो फिर मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन लगाता। एक्स स्क्वायर है माइनस थ्री और टू माइनस वन हो गया और माइनस एक्स, देखो सेम आ रहा है। या तो फिर मैं क्या करता, मैं बोलता कि यार अगर ये किसी को ना दिखे तो माइनस बी कितना होगा sir one, plus minus b square करोगे तो वन, माइनस फोर ए सी करोगे तो twenty four, divide by two a करोगे तो टू आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू आ जाती है आपके पास one plus minus five under root twenty five. तो आंसर आ जाता है x equal to one plus five divide by two, और एक आंसर आ जाता है one minus five divide by two. ध्यान से देखो यहाँ पे भी वही आ रहा है, यहाँ पे भी आपके पास आंसर वही आ रहा है, x minus three equal to zero, इसका मतलब है x इक्वल टू थ्री और x इक्वल टू थ्री आपके पास, और x plus two equal to zero, इसका मतलब है x equal to minus two. यहाँ पे भी वही आ रहा है, x की वैल्यू क्या क्या आ रही है आपके पास सिक्स बाई टू मतलब थ्री, और यहाँ पे कितना आ रहा है माइनस फोर बाई टू मतलब माइनस टू।
सेम आंसर आएगा, चाहे क्वाड्रेटिक इक्वेशन लगाओ चाहे फिर आप फैक्टराइज देखो। अब क्वेश्चन ये है कि आपका सी जो होना चाहिए वो कहाँ बिलोंग करना चाहिए, c belongs to open interval minus three comma zero. अब माइनस थ्री कॉमा जीरो में एक्स इक्वल टू थ्री, तो सी की वैल्यू थ्री हो सकती है क्या नहीं हो सकती? सी की वैल्यू टू हो सकती है आपकी, सी की वैल्यू माइनस टू हो सकती है बिल्कुल, तो सी की value minus two is the answer, c is the minus two. अगर आप ऑप्शन में देखोगे तो माइनस टू दिया होगा पक्का, माइनस टू दिया था, बी आंसर बॉम्बे, ये माइनस टू आंसर भी, ऐसा करके क्वेश्चन हो गया। तो आपको वो इंटरमीडिएट वैल्यू फाइंड आउट करना था रोलेस थ्योरम के अकॉर्डिंग, और ये वैल्यू वो है, ये वैल्यू वो है, इस जो ये फंक्शन होगा इसका डेरिवेटिव जो होगा आपके पास वो जीरो होगा इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे जीरो होगा derivative, derivative not function, derivative zero होगा। That means the जो टेंजेंट होगा parallel to the x axis होगा, किस पॉइंट पे, माइनस टू पे, x equal to minus two पे। ओके, एक ही पॉइंट आ रहा है आपके पास माइनस थ्री कॉमा जीरो के बीच में। तो हमको ये क्लियर होना चाहिए कि मेरे को पहले तीन पॉइंट देखना है कि कंटिन्यूअस है, डिफरेंशिएबल है। इसलिए जब आप बोलते हैं Mean value theorem जब पढ़ते हो तो ये जरूरी है कि Mean value theorem बिना कंटिन्यूटी और बिना डिफरेंशिएबिलिटी के नहीं पढ़ना चाहिए। जब तक कि आप कंटिन्यूटी के बारे में अच्छे से नहीं जानते हो, जब तक आप डिफरेंशिएबिलिटी के बारे में नहीं जानते हो, तब तक नहीं पढ़ना चाहिए, उसके बाद ही इसको स्टार्ट करना चाहिए। जैसे क्वेश्चन एक आपके पास थर्ड ऑर्डर सिस्टम लिखा हुआ है, verify Rolle's theorem for the function and find the value of c. Again intermediate value चाहिए आपके पास और ऑप्शंस भी लिखा हुआ है। तो अगर मैं बोलूं कि ये तो पॉलिनोमियल है, तो अगर मैं बोलूं कि ये तो पॉलिनोमियल है तो f of x is continuous, range कुछ भी लिखे इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि कंटिन्यूअस, और आपके पास कंटिन्यूअस फंक्शन जब मैं बोल दिया कंटिन्यूअस फंक्शन है और x belongs to zero comma two, या फिर सिंपली कंटिन्यूअस जब लिख दिए कंटिन्यूअस और ये जीरो कॉमा टू, ये f of x is continuous between zero comma two, ठीक है, क्योंकि ये आपके पास एक पॉलिनोमियल है। F of x is differentiable, अब पॉलिनोमियल तो डिफरेंशिएबल होगा, f of x is differentiable, differentiable ये आपके पास इन लिख देते हैं in open interval zero comma two, ये there is no issue. तो यहाँ दो में तो कोई पॉइंट का इशू ही नहीं है यार, देखो ध्यान से, क्योंकि ये आपके पास पॉलिनोमियल है। अच्छा, फिर आपको इतना पता होना चाहिए, इतने दिन से मैं पढ़ा रहा हूं आपको, ये पॉलिनोमियल है, ये पॉलिनोमियल, तो polynomials are always continuous function, always continuous function. फिर अब आपके पास देखना है कि जीरो पे क्या वैल्यू होगी। थर्ड पॉइंट पे अगर मेरे को चेक करना है कि क्या हुआ, तो एफ ऑफ जीरो कितना आने वाला है, तो निकाल लो भैया एफ ऑफ जीरो कितना आने वाला है। F of zero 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 one आ रहा है सर, तो आपके पास आ रहा है zero minus zero plus zero plus one, one आ रहा है सर, वन। चलो एफ ऑफ टू पे देख लेते हैं अपन कि एफ ऑफ टू पे कितना आ रहा है। एफ ऑफ टू पे अगर देखा जाए तो टू का क्यूब एट आ गया, यस सर। फिर टू का स्क्वायर चार आ गया, चार और तीन बारह, तो माइनस ट्वेल्व आ गया। फिर टू इंटू टू फोर आ गया, ये फोर आ गया और प्लस वन आ गया, ये देखो ये भी वन आ रहा है। इसका मतलब है कि थर्ड पॉइंट ये बोल रहा है कि f of zero equal to f of two है जो कि वन के बराबर है। इसका मतलब है तीनों ही कंडीशन सेटिस्फाइड कर रहा है, तो not valid तो गलत हो गया। Rolle's theorem is valid, this function is continuous, this function is differentiable.
जब ऐसे रोले, जब Mean value theorem पे बेस्ड क्वेश्चन आता है तो फिर आपको एक स्मार्टली पता होना चाहिए। अब बैठ के थोड़ी आप जीरो टू पे जीरो टू दिया आपके पास, तो फिर आप कंटिन्यूअस के लिए left hand limit right hand limit किस जगह पे चेक करोगे? जीरो टू आपके पास जो क्लोज इंटरवल है वहां पे चेक करोगे, या फिर बीच में कोई भी वैल्यू पे चेक कर सकते हो। तो जब कोई फंक्शन दिया रहता है तो आपको आइडिया रहना चाहिए कि this function is continuous sir, there is no issue, किसी भी जगह पे चेक कर लो। लोग तो क्या हो जाता है, लोग तो भूल जाते हैं, लोगों को तो लगता है कि सर कंटिन्यूअस सर जीरो टू पे बराबर होना चाहिए। जैसे कोई बोलता है कि सर जीरो टू पे सर वैल्यू सेम हो जाएगी तो कंटिन्यूअस आ जाएगा, तो फिर मेरे को लगता है कि ये तो भैया अब दुनिया से हट चुका है, ये ये कहाँ का कंसेप्ट है, इस दुनिया का कोई कंसेप्ट ही नहीं है कि मेरे पास एक क्लोज इंटरवल जीरो कॉमा टू दिया और मैं बोल रहा हूँ कि फंक्शन is continuous, मैं जीरो टू पे वैल्यू चेक कर रहा हूँ और बोला वैल्यू सेम आ गई इसलिए फंक्शन is continuous. तो ये तो भैया ऊपर से भगवान आ जाएगा कि भाई क्या बात कर रहा है, कंटिन्यूअस फंक्शन भूल गए क्या आप, कंटिन्यूअस फंक्शन भूल गए क्या, क्या क्या बात कर रहे हो कंटिन्यूअस फंक्शन में। तो क्लियर रहना चाहिए कि कंटिन्यूअस फंक्शन में हम क्या करते थे, डिफरेंशिएबिलिटी में हम क्या करते थे, ठीक है। F of A equal to f of b, इसलिए इस टॉपिक को पढ़ते समय लोग सिर्फ f of A equal to f of b पे ही फोकस करते रहते हैं, क्योंकि कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबिलिटी से दूर भागना चाहते हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है, एक नॉर्मल स्टूडेंट दूरी बनाए रखना चाहता है। जब तक कि कोई अच्छा मैथ्स नहीं पढ़ता उसको कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी में कमांड नहीं होती है। एक अच्छे टीचर, एक अच्छे स्टूडेंट को कैलकुलस अगर अच्छा आना है तो कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी क्लियर रहना चाहिए। अच्छा, अब ये तो मेरे को पता चल गया, इसका मतलब कंफर्म है कि एक पक्का सी आपके पास वैल्यू होगा, सी एक इंटरमीडिएट वैल्यू जो जीरो टू के बीच में होगा, जीरो टू इंक्लूड नहीं हो सकता, जीरो टू के बीच में होगा, ठीक है। अगर ऐसा आप बोल रहे हो तो मैं लिख लेता हूं फिर से फंक्शंस को कि एफ ऑफ एक्स क्या दिया है सर, एफ ऑफ एक्स दिया सर थर्ड ऑर्डर इक्वेशन एक एक्स क्यूब, हाँ minus three x square, yes, और टू एक्स प्लस वन। ये अब मेरे को पता है कि मैं f dash x equal to करूंगा, f dash x equal to zero करूंगा। अच्छा, कोई कुछ लोग इसको ऐसा लिख लेते, डायरेक्ट एक्स को सी लिख लेते, डिफरेंशिएट करने के बाद डायरेक्ट एक्स को सी लिख लेते, एक ही बात है यार, एक्स की जो वैल्यू आएगी वही सी की वैल्यू होगी, तो डिपेंड करता है आपको कैसे लिखना है, there is no issue. कई बुक वाले लोग डिफरेंशिएट करके डायरेक्ट जितने एक्स होते सी लिख लेते, डिफरेंशिएट पहले कर लेते फिर सी से रिप्लेस कर देते और ये लिखना चालू करते, एक ही बात है, there is no issue. हमको पता ही है एक्स की वैल्यू जो होगी वही सी की वैल्यू होगी, सी क्या है वही तो इंटरमीडिएट है, सी क्या है कोई अलग वैल्यू थोड़ी एक्स की वैल्यू है। अच्छा, डिफरेंशिएट जैसे मैं कर रहा हूँ तो एफ डैश एक्स की वैल्यू कितना हो गया आपके पास सर, थ्री एक्स स्क्वायर, बिल्कुल सही, थ्री एक्स स्क्वायर, फिर sir minus six x plus two sir, okay. अब अगर मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है एक, एक आपके पास फंक्शन हो गया, इसको अगर मैं जीरो पुट कर दूँ तो फिर मैं एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूँ, बिल्कुल माइनस बी करूंगा तो सिक्स आ जाएगा, प्लस माइनस बी स्क्वायर कर दो, वैसे बी स्क्वायर कर दो तो कितना हो गया thirty six, minus four A C कर दो, फोर ए सी किया तो कितना हो गया, फोर ए सी किया तो थ्री, फोर ए सी आपके पास जैसे कि आपके पास माइनस फोर ए सी तो कितना आ रहा है आपके पास, तीन और दो छः, छः और चार चौबीस, डिवाइड बाई टू है, टू ए जब कर रहा हूँ तो सिक्स आ गया, तो x की वैल्यू कितना आ रहा है सिक्स प्लस माइनस छत्तीस में से चौबीस गया बारह, बारह मतलब कितना होता है चार और थ्री का मल्टीप्लाई तो two root three, two root three divide by six. जब मैं सिक्स से डिवाइड कर रहा हूँ तो कितना आ रहा है वन प्लस माइनस, ये आ गया आपके पास two three root three by three, root three by three. तो एक्चुअली आंसर कितना आया sir, one plus minus one by root three. और क्या है ये वैल्यू सर, ये है sir one plus one by root three और one minus one by root three, one plus one by root three और one minus one by root three. इसका मतलब है कि अगर मैं बोलूं कि मेरे को अगर वैल्यू बताना है कि यार सी तो उसके बीच में आना चाहिए था जीरो टू के बीच में, तो सी की जो वैल्यू आपके पास, जो सी की वैल्यू है c equal to one plus one by root three, उसके बीच में आता है कि नहीं जीरो टू के बीच में, हाँ वन पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, one point five seven seven, one by root three zero point five seven seven कुछ होता है, तो वन पॉइंट फाइव सेवन सेवन आ रहा होगा कुछ, चेक कर लो आप। और एक आपके पास सी की value one minus one by root three, ये भी आ गया आपके पास। इसका मतलब है कि पॉइंट फाइव सेवन इसमें से माइनस कर दिया आपके पास, तो लगभग आपके पास जीरो पॉइंट फोर थ्री के आसपास वैल्यू आ गई, जीरो पॉइंट फोर टू या फोर थ्री के आसपास, चेक कर लेना। कभी कभी मिस्टेक हो सकता है ना कैलकुलेशन में, मैं ऐसा फास्ट कर रहा हूँ, लेकिन ये क्लियर है कि दोनों वैल्यू वैलिड है। इसका मतलब है पता है आपके पास, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि दोनों वैल्यू जीरो कॉमा टू के बीच में, जीरो कॉमा टू के बीच में, वन से थोड़ा ज्यादा और वन से थोड़ा कम, लेकिन टू को क्रॉस नहीं कर रहा। वन बाई रूट थ्री की जो वैल्यू होती है वन से स्मॉल होती है, तो ए भी आंसर है और बी भी आंसर है, एम एस क्यू क्वेश्चन। इसका मतलब है एक से ज्यादा वैल्यू हो सकती है, बिल्कुल हम तो बोले यार मैं तो फिगर बना के बनाया था, एटलीस्ट एक होगा ये तो जरूर है। अगर रोलेस थ्योरम की तीनों कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा हूं तो एटलीस्ट एक वैल्यू होगा। जब मैं बार बार एटलीस्ट बोल रहा हूं, एक से ज्यादा भी हो सकता है, इसका मतलब एमएसक्यू क्वेश्चन भी बन सकता है। यस डेफिनेटली एमएसक्यू क्वेश्चन बन सकता है, एक से ज्यादा वैल्यू पॉसिबल है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगर दो वैल्यू आ रही है तो चेक करना है कि दोनों वैल्यू इनसाइड है, उस रेंज के अंदर है, या फिर कोई वैल्यू बाहर है, इस बात को ध्यान देना है अपने को, ठीक है। तो हमारा ये आपके पास 59 एग्जाम्पल हो गया, किसमें, पूरे Calculus में, ठीक है। तो आंसर आपके पास ए और बी दोनों आ गया। अब वेरीफाई रोलेस थ्योरम करना है, एग्जाम्पल नंबर हम 60 पे। वेरीफाई रोलेस थ्योरम करना for the function, find the value of c sin x upon e raise power x, और आपके पास रेंज जीरो कॉमा पाई दी है। अगर मैं बोलूँ आपके पास कि क्या साइन एक्स क्या होता है, ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन क्या होता है, कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल दोनों होता है और एक्सपोनेंशियल भी होता है। कंटिन्यूअस अपॉन कंटिन्यूअस फंक्शन है, इसका मतलब क्या होगा, अरे कंटिन्यूअस बाय कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस होता है। फिर सर ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन डिफरेंशिएबल है और इस रेंज में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, साइन एक्स को तो sine x is always differentiable for all values. Tan x होता तो पाई बाय टू पे, पाई बाय टू पे आपको पता है वो डिसकंटिन्यूअस हो जाता है, ठीक है, वो बात बड़ी स्टोरी है उसकी। फिर तो साइन एक्स और कॉस एक्स में तो कोई इशू नहीं है, कंटिन्यूटी का भी और डिफरेंशिएबिलिटी का। Differentiable e raise power x is always differentiable, तो दो डिफरेंशिएबल फंक्शन को जब आप डिवाइड करते हो तो डिफरेंशिएबल होता है, दो कंटिन्यूअस फंक्शन को जब डिवाइड करते हैं तो कंटिन्यूअस होता है। इसलिए एल्जेब्रा ऑफ एल्जेब्रा पढ़ाया था मैं कंटिन्यूअस फंक्शंस का और डिफरेंशिएबिलिटी का, इसलिए जरूरी है कि आपको एल्जेब्रा ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन और एल्जेब्रा ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी फंक्शंस के बारे में आइडिया हो, ठीक है भैया। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ सर कि एफ ऑफ एक्स, ये आपके लिखने के लिए यार, एग्जाम में थोड़ी बैठ के लिखते रहेंगे कि f of x is continuous है, ये तो जब हम बात करते हैं कंटिन्यूअस इन क्लोज इंटरवल, कितना सर जीरो कॉमा पाई, बिल्कुल ये लिखने का स्टाइल होता है। अभी तो हमको कोई कन्वेंशनल पेपर देना नहीं है, देना होता तो ऐसा लिखते f of x is differentiable, differentiable in open interval zero comma pi. बार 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 हम लिखते हैं तो हमको कंसेप्ट क्लियर रहता है। थर्ड पॉइंट में मैं बोल रहा हूँ एफ ऑफ जीरो कितना आएगा, जीरो आ जाएगा सर। क्यों? क्योंकि सर साइन जीरो जीरो होता है। यस यस सही बात है। एफ ऑफ पाई कितना होगा सर, एफ ऑफ पाई भी जीरो हो जाएगा सर। क्यों सर, साइन पाई जीरो होता है सर। इसका मतलब क्या हो गया सर, इसका मतलब ये हो गया कि f of a equal to f of b आ गया sir, f of zero equal to f of pi आ गया। तो ये तो सेटिस्फाइड कर रहा है यार, यस ये सेटिस्फाइड कर रहा है। Rolle's theorem is valid, Rolle's theorem is valid, not valid जो लिखा है गलत हो गया, रोलेस थ्योरम इज वैलिड। तो कंफर्म है कि जीरो और पाई के बीच में कोई ना कोई वैल्यू तो होगी। जिस पॉइंट पे आपके पास इसका जो टेंजेंट होगा parallel to the x axis होगा, that means इसका slope will be zero, that means इसका डेरिवेटिव जब हम निकालेंगे तो किसी एक पॉइंट पे जीरो हो जाएगा। यस, अब मेरे पास ये फंक्शन है, ये मेरे पास फंक्शन है क्या है, sine x upon e raise power x. तो एफ ऑफ एक्स है मेरे पास क्या है, sine x upon e raise power x, इतना ही है। यस सर, और जीरो कॉमा पाई है। अब मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है मैं एफ डैश एक्स कर लेता हूँ, डिफ्रेंशिएट कर लेता हूँ। जब मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो numerator upon denominator e raise power x का स्क्वायर हो जाएगा, ई रेस पावर एक्स हो जाएगा, साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स हो जाएगा, माइनस साइन एक्स हो गया, और ई रेस पावर एक्स का differentiation e raise power x आ गया। ये इतना आ गया आपके पास f dash x equal to. जब मैं बोल रहा हूँ आपके पास कि f dash x equal to zero होना चाहिए, यही कंडीशन है अपनी, इसी को लोग f dash c equal to zero लिख देते, कोई बात नहीं, वो भी सही है। एक्स की वैल्यू तो निकालना आपको। जैसे मैं जीरो पुट किया आपके पास तो क्या आ गया आपके पास, ध्यान से देखो, आपको दिखेगा ई रेस पावर एक्स और कॉस एक्स ब्रैकेट में क्या है, cos x minus sine x, इतना ही था ना आपके पास, और e raise power two x है। ध्यान से देखा जाए आपके पास तो e raise power x cancel out हो गया, तो ई रेस पावर एक्स बचा, और एक्स इक्वल टू अगर मैं पुट कर दूं इनफाइनाइट तो एक्स इक्वल टू इनफाइनाइट पे ई रेस पावर इनफाइनाइट हो जाएगा, वन बाय इनफाइनाइट जीरो हो जाएगा, but x equal to infinite possible नहीं है क्योंकि जीरो से पाई के बीच में नहीं आता, नहीं तो अदरवाइज इस फंक्शन की value x equal to infinite पे भी जीरो हो रहा है, but x equal to infinite outside the range है। ओके, तो डोंट वरी, ये जीरो होना चाहिए। जैसे आप जीरो पुट किए तो एक्स के लिए इनफाइनाइट पॉसिबल है, या तो कॉस एक्स, एक्स की वैल्यू एक इनफाइनाइट पॉसिबल है, yes sir, but c not equal to infinite because c का रेंज जीरो से पाई है। दूसरी वैल्यू क्या है, दूसरी वैल्यू है sir cos x minus sine x equal to zero, और साइन एक्स उधर गया तो tan x equal to one आ रहा है, tan x equal to one, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी। अच्छा, आपके कंसेप्ट क्लियर हो, जब आप टेन एक्स इक्वल टू जब आप बोलते हो ना tan x equal to one, तो आप एक्स की वैल्यू टेन इनवर्स वन लिख लेते हो और पाई बाई फोर लिख लेते हो, और पाई बाई फोर आपका सही है, और सी की वैल्यू पाई बाई फोर आ गया, और जीरो से पाई के बीच में, और आंसर आपके पास पाई बाई फोर आ गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर पाई बाई फोर है, ठीक है, आ गया answer, it's okay, pi by four answer. But एक अच्छी बात आपको हमेशा क्लियर हो क्या, कि जब भी आपके पास, मतलब पूरा मैथ्स आपको पता हो हमेशा, जब भी आपको बोला जाता है कि tan x equal to one, Tan x equal to one. और जब आपको बोला जाता है कि एक्स की वैल्यू टेन इनवर्स वन है, टेन इनवर्स वन है, तो एक्स की वैल्यू एक्चुअली होता है four n plus one into pi by four. मतलब अगर x equal to n equal to मैं जीरो पुट करूंगा तो पाई बाई फोर आएगा, n equal to one put करूंगा तो फाइव पाई बाई फोर आएगा, n equal to two put करूंगा तो नाइन पाई बाई फोर आएगा। इसका मतलब है कि x equal to ये पाई बाई फोर डिग्री में लिखूंगा तो फोर्टी फाइव डिग्री, और फोर्टी फाइव में अगर मैं फाइव का मल्टीप्लाई करूंगा आपके पास तो टू ट्वेंटी फाइव आएगा ये, और नाइन का भी मल्टीप्लाई कर लो, ये ये आपके पास इस हर जगह पे इसकी वैल्यू वन ही होगी, this one. हम हमेशा पहली वाली वैल्यू सिलेक्ट कर लेते हैं, अलग बात है। वैसे तो अभी हमारा रेंज के अंदर पाई बाई फोर है, फाइव पाई बाई फोर तो आपके पास है ही नहीं, ये तो पाई से ज्यादा हो गया, अभी तो हमारा यही आ रहा है। लेकिन बेसिक मैथ्स क्लियर रहना चाहिए कि इन सब वैल्यूज पे ये वैल्यू होती है एक्स की वैल्यू, this one, ये एक्स की वैल्यू है। इन सब वैल्यू पे टेन एक्स की वैल्यू जो होती है वन होती है। एन की कोई भी वैल्यू ले लो, जीरो ले ली तो पाई बाई फोर आ गया। अलग बात है कि पाई बाई फोर तो जीरो से पाई के रेंज में आएगा, बाकी रेंज तो बाहर है, it's okay. पर फिर भी मैथ्स वाइज आपको पता होना चाहिए कि four n plus one into pi by four sine tan inverse one की वैल्यू जो ऑलवेज गुड थी, ठीक है, ये हमेशा आइडिया रहना, ठीक है। अब हम पहुंच गए एग्जाम्पल नंबर 61 पे। जब आपको बोला जा रहा है कि verify Rolle's theorem for the function and find the value of c, f of x equal to one minus x raise power two by three. ये सब लीनियर समान फंक्शन है, जैसे आप देख रहे हो कि one minus x two by three. अब इसमें अगर मैं बोलूं कि अगर आप अच्छा अच्छा मैथ्स जानते हो तो आप ये बोल दोगे कि सर ये पॉलिनोमियल का फॉर्म है लेकिन सब लीनियर फॉर्म है, एक्स की पावर टू बाई थ्री exponential का फॉर्म है जिसमें कि वैल्यू लेस देन है। बट अगर आप अच्छा कंसेप्ट जानते हो तो आप क्या क्या बोल दोगे पता है, आप बोल दोगे sir f of x is continuous है, माइनस वन से वन के बीच में कोई भी वैल्यू पुट कर लो, कोई इनफाइनाइट वैल्यू तो होने से रही, f of x is continuous, कोई इशू ही नहीं है, f of x is continuous in minus one to one, कोई इशू ही नहीं है, is continuous. अब अगर मैं बोलूं कि एफ ऑफ एक्स है, अगर मैं सेकंड पॉइंट की बात करूं कि अगर f of x is differentiable है, तो ये तो वो बात हो गई कि सर हम बिना सोचे समझे लिखते जा रहे हैं, f of x is differentiable in open interval minus one to one, ये ऐसा अपन लिखते जा रहे हैं। बट अगर मैं बोल दूं कि नहीं यार आप बिना सोचे समझे लिख रहे हो तो ये गलत है इस बार। क्यों इस बार गलत है सर? अगर आप बहुत अच्छे से पूरी चीजों को देखोगे, पता है इसमें एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एफ डैश एक्स की वैल्यू बताओ जरा सर, वन का डिफरेंशिएशन जीरो, हाँ, और एक्स टू बाई थ्री का value sir two by three, और एक्स की value two by three minus one, तो sir minus one by three, मतलब आंसर कितना आएगा sir minus two by three और एक्स की power one by three sir, this value. ये आपको पता रहना चाहिए कि d by d x x raise power n क्या होता है, ये सभी को पता होता है, बट फिर भी n x raise power n minus one, yes already we know that, but फिर भी ये आपके पास। अब ध्यान से देखो इस जगह पे क्या हो गया सर इसमें ऐसा बताओ, जीरो पे क्या होगा, एफ डैश जीरो पे वैल्यू कितना होगा sir, one by zero, infinite आ जाएगा, माइनस इनफाइनाइट भी लिख सकते, माइनस है तो माइनस इनफाइनाइट भी लिख दो, इट्स ओके, इधर माइनस इनफाइनाइट, बाहर ऊपर माइनस है ना, इधर माइनस इनफाइनाइट, तो माइनस इनफाइनाइट आ गया आपके पास, तो एफ डैश जीरो आपके पास तो कहाँ डिफरेंशिएबल हुआ, एक्स इक्वल टू जीरो पे तो डिफरेंशिएबल नहीं हुआ, और एक्स इक्वल टू जीरो इसके बीच का ही वैल्यू है, इसका मतलब है माइनस वन से वन के बीच में ही जीरो आता है, ये ओपन इंटरवल भले चाहे लेकिन इसके बीच में माइनस वन से वन के बीच में एक्स इक्वल टू जीरो आता है। This function is not differentiable at x equal to zero actually. जब भी आपके पास ये पावर में आपके पास जब भी दी हो, अगर ये पावर की वैल्यू वन से ज्यादा दी है तब तो कोई इशू नहीं होता है, पॉलिनोमियल का मजा ले लो आप, लेकिन जब भी इस पावर की वैल्यू लेस देन वन होती है तो this function is very very important, क्योंकि जब आप डिफरेंशिएट करते हो तो फिर इस टाइप के फंक्शन आ जाते हैं और एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है। तो this function is not differentiable at x equal to zero, और जब ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है ही नहीं तो बात खत्म हो गई, नॉट वैलिड में f of a equal to f of b क्यों चेक करने जाओ, this function is not differentiable, clear, this function is not differentiable, not differentiable at x equal to 0, at x equal to 0। तो Rolle's theorem is not valid, तो रोलेस थ्योरम वैलिड है ही नहीं, इसलिए ये टॉपिक रिलेटेड है कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी से। This topic is related with the continuity and differentiability actually, yes sir. But ध्यान रखिएगा आपके पास कि ये रेंज में क्या है। अगर ये सपोज करो, अगर ये रेंज वन से टू होता तो फंक्शन डिफरेंशिएबल भी हो जाता, अगर ये वन से टू होता तो फिर जीरो कहाँ आता इसके बीच में, तो फंक्शन डिफरेंशिएबल भी हो जाता फिर तो। याद रखिएगा, तो बिना सोचे समझे कुछ भी आंसर देना नहीं है, सोचना है पहले। ये आपके पास मॉड एक्स माइनस वन है, जीरो कॉमा टू लिखा हुआ है, ये बोला कि रोलेस थ्योरम वेरीफाई करो, एक्स माइनस वन है। अगर आप इतना समझ गए कि सर ये तो हमको आता है, क्या आता है आपको सर, ये तो sir mod x minus one है ना सर, जितना आप पढ़ाए हो सर, अब इसके बाद अगर ये भी ना बने सर कि अगर मैं sir mod x minus one का फिगर ना बनाऊं तो फिर मैं सर आपका स्टूडेंट कहाँ हुआ सर, फिर तो सर मेरी जिंदगी में कुछ बचा ही नहीं सर। अगर मैं मॉड एक्स माइनस वन पे एक्स इक्वल टू वन पे अगर मैं ऐसा फिगर ना बना दूं और मैं बोल दूं आपके पास कि एक्स माइनस वन है, ये बन गया। अब मेरे को पता है कि सर ये आपके पास ये, ये इस जगह पे यूनिक टेंजेंट होगा नहीं, यहाँ पे टेंजेंट आपके पास आ रहा होगा, यहाँ पे आपके पास टेंजेंट अलग आ रहा होगा, यहाँ पे टेंजेंट अलग आ रहा होगा। दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, हर पॉइंट पे दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस है, वन पे भी फंक्शन कंटिन्यूअस है, तो this function is continuous f of x mod x minus one, but this function is not differentiable at x equal to one. जिस भी पॉइंट पे आपके पास कॉर्नर, जो शार्प कॉर्नर आता है, the sharp corner, the sharp corner, sharp corner, इसमें आपके पास टेंजेंट अलग अलग होता है, द शार्प कॉर्नर, तो this function is not differentiable, this function is continuous, तो f of x is continuous, f of x is continuous in close interval zero comma two, even one पे भी, वन पे भी कंटिन्यूअस है, but f of x is not differentiable, f of x is not differentiable at x equal to one sir, at x equal to one. अब क्यों डिफरेंशिएबल नहीं है, इसकी स्टोरी तो इतना पढ़ा चुका हूं तो मेरे को नहीं लगता कि मेरे को और बात करना चाहिए, नहीं तो मैं एक्स माइनस वन को अभी ओपन कर दूंगा, मॉड की प्रॉपर्टी लगा के स्लोप भी दिखा दूंगा आपको कि एक्स माइनस वन है आपके पास, x greater than equal to x, x greater than equal to one पे आपके पास, तो स्लोप आपके पास आ गया पॉजिटिव स्लोप या नेगेटिव स्लोप हो गया, तो एक माइनस वन का स्लोप एक प्लस वन का स्लोप है, this the minus one slope, this the plus one slope, unique tangent होगा नहीं, तो दिस Rolle's theorem is not valid because this function is not differentiable at x equal to 1, और x equal to जो 1 होता है वो 0 कॉमा 2 के बीच में होता है, क्योंकि आपके पास जो ये जो ओपन इंटरवल है 0 कॉमा 2, ये तो सर तो क्लोज है सर, अरे डिफरेंशिएबिलिटी के लिए ये ओपन इंटरवल होना चाहिए, इसके बीच में ही 1 आ रहा है, तो this function is not differentiable. Sir अगर ये 0 कॉमा 2 की जगह अगर ये, अ, 2 कॉमा 3 होता तो भाई साहब फिर तो कोई बात ही नहीं होती, फिर क्या होता, कंटिन्यूअस भी होता, डिफरेंशिएबल भी होता, फिर बस मैं वैल्यू पुट करता। अच्छा अब आप ये भी बोल सकते हैं कि sir f of a equal to f of b आ रहा था सर, यहाँ पे जब मैं एफ ऑफ ए चेक करने गया तब आ रहा था सर, तो इसलिए बड़े जल्दबाजी में ना रहे कि सर मैं तो सर यही चेक करता हूँ सर, सिर्फ जीरो पुट किया और देखा कि मॉड माइनस वन और सर वन बोल दिया, फिर क्या किया सर एफ ऑफ ए किया, फिर सर मैं एफ ऑफ बी पुट किया सर टू माइनस वन, तो mod of two minus one sir mod one sir मतलब वन, फिर क्या आ गया sir f of a equal to f of b आ गया। तो क्या होता है f of a equal to f of b है, सही बात है, f of a equal to f of b है, जीरो टू पे वैल्यू सेम है, इसका मतलब है कि इस फंक्शन की वैल्यू जीरो टू पे सेम है, तो क्या रोलेस थ्योरम वैलिड कर दोगे क्या? नहीं भैया। तो सब लोग ये जब चेक करते हैं कि आप लोग सिर्फ ये चेक करने की कोशिश करते हैं कि जीरो टू पे क्या आ रहा है, इसका मतलब है कि आप एक अच्छे स्टूडेंट नहीं है, अच्छा कैलकुलस नहीं समझते हो, आप इतना जल्दी इग्नोर मार दिए कि this function is not differentiable at x equal to one और जीरो टू के बीच में वही आता है, तो Rolle's theorem is not valid. Even this function is continuous between 0 to 1 including 0 and 2. This function, uh, की जो वैल्यू आपके पास f of 0 और f of 2 same है, but this function is not differentiable, that means not valid. Okay, ये अब जैसे आपके पास ये f of x equal to 1 by x है, अगर मैं बोलूं कि this function is not continuous at x equal to 0, this function f of x आपके पास है ये, अगर मैं बोलूं पहला पॉइंट बोलूं कि सर पहला पॉइंट अगर आप लिख लोगे तो भी कोई इशू नहीं है, क्या f of x is not continuous, not continuous at x equal to 0। क्यों? क्योंकि x equal to 0 में तो इन्फाइनाइट आ जाता है यार ये फंक्शन की वैल्यू, एक हाइपरबोला है आपके पास, कहाँ से कंटिन्यूअस होगा? अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करूं, एफ डैश एक्स करूं, पता कितना आएगा sir, minus one upon x square. पता है ये जो डेरिवेटिव है इसमें भी x इक्वल टू जीरो पे वैल्यू कितनी आएगी सर, माइनस इन्फाइनाइट आएगी। तो this function is not differentiable, this f x is not differentiable, is not differentiable at x equal to zero, at x equal to zero. But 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 x equal to zero one comma two के अंदर है क्या? नहीं है सर। वन कॉमा टू के अंदर है क्या? नहीं है। तो इसलिए आप इतनी जल्दी नहीं बोल सकते कि ये फंक्शन आपके पास डिफरेंशिएबल है या नहीं है। मैं बोल रहा हूं कि this function is continuous between one and two. ये भले चाहे बोल दिए कि नॉट कंटिन्यूअस है, बट कहां पे x equal to zero, x equal to zero इसके अंदर नहीं है वन और टू के बीच में, और इसमें वन और टू के बीच में कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं है कि जो जीरो आ जाए। तो ये आपके पास हम लिख तो दिए, लेकिन अगर मैं वन कॉमा टू की बात करूं, वन कॉमा टू की बात करूं तो आपके पास क्या हो जाएगा? जब हम बात करते हैं ना एफ ऑफ एक्स की बात, तो पता आंसर क्या हुआ, वन बाई एक्स है, आपको तो फिगर भी पता है, वन बाई एक्स है आपके पास इन वन कॉमा टू है। तो मैं मेरे पास पॉइंट क्या हुआ पता है, f of x is continuous है, f of x is continuous. तो बड़े जल्दी डिसकंटिन्यूअस नहीं बोलना है।
सब अपने रेंज में कंटिन्यूस होते हैं। F of x is continuous in one comma two, one और टू के बीच में थोड़ी कोई प्रॉब्लम है, तो कंटिन्यूस ही होता है। F of x is differentiable, f of x is differentiable in one comma two, इसमें भी कोई इशू नहीं है। क्यों? क्योंकि वन बाई एक्स का फिगर आप जानते होंगे, एक हाइपरबोला बनता है आपके पास, एक्स इक्वल टू आपके पास अगर मैं ऐसा बनाऊं तो वन इक्वल टू इस पे बनता है आपके पास, ये ये dot function, yes sir, x equal to zero पे इनफाइनाइट, दिस वन, ये ये ऐसा बनता है आपके पास, ये डॉट फंक्शन, ये वन बाई एक्स। तो एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, डिफरेंशिएबल भी नहीं है, लेकिन वन और टू के बीच में तो हमेशा होगा। अगर मैं बोलूँ कि फंक्शन वन और टू यहाँ पे है, ये वन है और मान लो ये टू है, कहाँ इशू है इसमें? इस वन और टू में तो कोई इशू ही नहीं है, ये फंक्शन कंटिन्यूस भी और डिफरेंशिएबल भी है, इसमें तो इशू नहीं है वन और टू के बीच में। इसका मतलब है कि हम क्या रेंज दे रहे हैं, this is very very important. X equal to अगर मैं माइनस वन से वन बोल देता तो ये फंक्शन अभी खत्म हो जाता, Rolle's theorem is not valid. हाँ, थर्ड पॉइंट की बात करूं कि अब आपके पास होता है कि ये फंक्शन कंटिन्यूस भी है, डिफरेंशिएबल भी है, एफ ऑफ वन कितना है? F of one one by one है सर, हाँ, और एफ ऑफ टू कितना है सर? वन बाई टू है, मतलब पॉइंट फाइव। तो f of a equal to f of b आ रहा है क्या? नहीं आ रहा sir, f of two not equal to f of one, इसलिए this theorem is not applicable. Even continuous था, इवन डिफरेंशिएबल था, but this theorem is not applicable, this theorem is not applicable, not valid, because f of one is not equal to f of two, इसलिए अदरवाइज तो कंटिन्यूस भी था, अदरवाइज तो डिफरेंशिएबल भी था, बट ये सही लिखे हम लोग, लेकिन हमको पता ना x equal to zero one और टू के बीच में आता ही नहीं, इसलिए कोई इशू भी नहीं था। ओके, अब रोलेस थ्योरम में आपके पास ये एनएटी क्वेश्चन लिखा, न्यूमेरिकल आंसर टाइप, और मैं बोला कि one by two comma three है हमारे पास, ये देखिए जरा ध्यान से। अब आपके पास बोल रहे हो कि the value of c in the Rolle's theorem when, अब अगेन ये पॉलिनोमियल्स है, अगर ध्यान से देखा जाए तो अगेन क्या आपके पास पॉलिनोमियल्स है। अगर ये पॉलिनोमियल है तब तो कोई इशू ही नहीं है। क्यों इशू नहीं है? क्योंकि अगर ये पॉलिनोमियल्स है तो फंक्शन तो कंटिन्यूस ही हुआ, चाहे एक्स का कोई भी रेंज लिखा हो, तो f of x is continuous हुआ, f of x is always continuous, क्योंकि this the polynomial, f of x is continuous. ये आपके लिए लिख रहा हूं बार बार, f of x is continuous in one by two comma three, ठीक है, पहला पॉइंट हो गया। एफ ऑफ एक्स डिफरेंशिएबल, हाँ ये तो पॉलिनोमियल है, डिफरेंशिएबल तो हो ही जाएगा। F of x is differentiable, f of x is differentiable in open interval, yes, one by two comma three. अच्छा, अब आपको देखना है f of a equal to f of b, ये वाला पॉइंट देखना है आपको। जब मैं बोलता हूँ तो ठीक है, आप देख लो एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितना आ रहा है, एफ ऑफ थ्री की वैल्यू टू इंटू थ्री का क्यूब थ्री ट्वेंटी सेवन, और माइनस फाइव, थ्री का square nine, minus four into three plus three, कितना है आपके पास ये वैल्यू, ये आया फिफ्टी फोर, ये आया फोर्टी फाइव, मतलब नाइन हो गया, और ये कितना हो गया थ्री ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व और थ्री ट्वेल्व, जीरो आ रहा है, तो ये तो जीरो आ रहा है, इसका मतलब है एफ ऑफ थ्री की वैल्यू जीरो आ रही है। अब आप एफ ऑफ वन बाई टू की वैल्यू अगर आप पुट करोगे तो कितना हो गया टू, वन बाई टू का क्यूब कितना होता है one by eight minus five, one by two का स्क्वायर कितना होता है one by four, one by two की वैल्यू होता है तो minus four into one by two हो गया, ठीक है, और प्लस कितना हो गया थ्री हो गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखा जाए आपके पास तो ये two into one by eight है तो वन बाई फोर हो गया, ये आपके पास फाइव बाई फोर हो गया। यहाँ पे अगर देखा जाए आपके पास तो ये टू का मल्टीप्लाई करो तो एट बाई फोर हो गया, प्लस थ्री हो गया। तो मैं सबको अगर करूँ तो वन बाई फोर है माइनस फाइव बाई फोर है, तो one by four minus five by four, और ये कितना हो गया आपके पास टू का मल्टीप्लाई किया तो माइनस एट बाई फोर, ये तो आठ ये हो गया आपके पास प्लस थ्री, तो थ्री कितना हो गया thirteen, thirteen by four minus thirteen by four equal to zero. इसका मतलब है कि वन बाई टू पे भी वैल्यू जीरो, तो f of A equal to f of B आ रहा है, इसका मतलब f of one by two equal to f of three आ रहा है, तो रोलेस थ्योरम इज वैलिड। इसका मतलब है कि तीनों पॉइंट ही वैलिड है आपके पास, तो रोलेस थ्योरम इज एप्लीकेबल, इधर रोलेस थ्योरम इज एप्लीकेबल। अब मेरे को क्या चाहिए, अब मेरे को ये फाइंड आउट करना है कि यार मेरे को उसकी वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितना है सर, टू एक्स क्यूब, फिर sir minus five x square minus four x plus three, इतना ही मेरे पास। अब मेरे को अगर वैल्यू फाइंड आउट करना है तो एफ डैश एक्स कर लूंगा, इसका जो स्लोप होगा उसके लिए जीरो, तो कितना हो गया six x square minus ten x minus four, ये f dash equal to जी आपके पास ये जीरो पुट कर दिए। जब जीरो पुट कर दिए टू का डिवाइड कर सकता हूँ क्योंकि सब टू का कॉमन फैक्टर है, तो थ्री एक्स स्क्वायर हो गया माइनस फाइव एक्स हो गया और माइनस टू हो गया। ये देखो जरा ध्यान से, तो थ्री एक्स स्क्वायर मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व कर सकता हूँ, सिक्स एक्स प्लस एक्स अगर कर दूँ मैं और माइनस टू है, तो अगर मैं यहाँ से थ्री एक्स अगर कॉमन ले लूँ कितना आ रहा है सर, एक्स माइनस टू और माइनस ये वन कॉमन ले लूँ तो एक्स माइनस टू, तो फैक्टर क्या क्या आ गया सर, एक्स माइनस टू आ गया और थ्री एक्स प्लस वन आ गया इक्वल टू जीरो। इसका मतलब है कि रिजल्ट में ध्यान से देखा जाए तो क्या क्या आ रहा है, x minus two equal to zero, तो एक्स की वैल्यू टू आ गया, एक्स की वैल्यू टू आपके पास, लेकिन यहाँ पे आपके पास कितना था, रेंज कितना था सर, रेंज था sir one by two comma three, One by two comma three था, ठीक है। अब आपके पास x इक्वल टू टू इसके बीच में आ रहा है, तो yes c belongs to two बिल्कुल करेक्ट है। X की वैल्यू थ्री एक्स प्लस वन है, थ्री एक्स प्लस वन इसका मतलब x की वैल्यू कितना है sir, minus one by three, minus one by three इसके बीच में आएगा नहीं आएगा सर, तो c not equal to minus one by three, ये c की वैल्यू माइनस वन बाई थ्री नहीं हो सकती, तो c इक्वल टू टू आ रहा है, चेक कर लेंगे आप, तो आंसर c की वैल्यू टू आ रहा है, तो न्यूमेरिकल आंसर टाइप है आपके पास c की वैल्यू टू, ये न्यूमेरिकल आंसर टाइप, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। अब न्यूमेरिकल आंसर टाइप अगर क्वेश्चन आएगा तब तो एक ही आंसर होना है, न्यूमेरिकल टाइप आंसर अगर आंसर आएगा। अच्छा ये गेट का स्टाइल है, अगर मैं बोलूँ तो ये गेट का स्टाइल है। हाँ हो सकता है गेट के एग्जाम में रोलेस ना लिखा रहो, Mean value theorem लिखा रहा, इसको गायब कर देंगे वो, सिर्फ Mean वैल्यू लिखेंगे कि रोलेस तो आप जानो यार, Mean वैल्यू हम लिख दिए, तो गेट के एग्जाम में ऐसा आपको देखने को मिल सकता है। और अच्छा भी है मैथमेटिकल क्वेश्चन, देखो थ्री और वन बाई टू पे सॉल्व भी करना था पहले, और वैसे भी अगर आपको कोई वैल्यू बोल रहा है तो फिर तो वैलिड होना ही था, क्योंकि not valid में न्यूमेरिकल आंसर टाइप में क्या आंसर हो सकता है, कुछ नहीं, तो वैलिड तो होना ही था, ठीक है। तो टू आ रहा है, कैलकुलेशन फिर भी चेक करते रहेगा। अब आपके पास एग्जाम्पल नंबर सिक्सटी फाइव लिखा हुआ है। एग्जाम्पल नंबर सिक्सटी फाइव में अगर मैं ध्यान से देखूं क्या लिखा है, consider the function f of x equal to x minus two और एक्स माइनस थ्री है। The point on the curve for the function at which the tangent is parallel to the x axis. Yes, जैसे लिखा कि the point at which tangent is parallel to the x axis, the point on the curve for the lies between the point two comma zero और थ्री कॉमा जीरो। टू कॉमा जीरो मतलब एक कोऑर्डिनेट होते हैं एक्स कॉमा वाई, ये इसका मतलब है x इक्वल टू टू पे y की वैल्यू जीरो, y की वैल्यू जीरो मतलब f ऑफ एक्स की वैल्यू जीरो, ठीक है। ये आपके पास इतना दिया है। फिर आपके पास दिया है ये थ्री कॉमा जीरो, तो इस वाले में कितना हो गया, x की वैल्यू थ्री पे y की value zero, again f of x equal to zero, ये आपको गिवन है। अब बोल रहा है कि क्या हो रहा है कि ये आपके पास जो लाई कर रहा है, आपके पास जो पॉइंट्स है वो ए कॉमा बी पे आपके पास लाई कर रहा है आपके पास, देखो ध्यान से आपके पास इस फंक्शन को देखिएगा। तो आपको बताना है आपके पास कि आ, आ, ए और बी आपके पास ए प्लस बी की वैल्यू बताना है, मतलब ए आपके पास क्या हो रहा है, एक्स एक्सिस की वैल्यू है और बी जो है वो वाई एक्सिस की वैल्यू है। इसका मतलब ये हुआ कि ए जो है वो एक्स की वैल्यू है, that means the सी, और जो बी है वो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है, मतलब एफ ऑफ सी पे जो वैल्यू आएगी वो है, और आपको इन दोनों को ऐड करके बताना है कि आंसर क्या होगा। This is the question, ठीक है। तो अब आपके पास x माइनस टू और x माइनस थ्री था, ठीक है। ये f of x equal to कितना है, x माइनस टू और x माइनस थ्री। ध्यान से देखो ये पॉलिनोमियल्स है, ध्यान से अगर मैं देखूं कि x f of x equal to क्या है, तो एक्स स्क्वायर, टू और तीन कितना हो गया पाँच, तो minus five x plus six है, इज द पॉलिनोमियल. तो अगर मैं ध्यान से अगर बोलूँ आपके पास, अच्छा हमारे कंसेप्ट की बात करते हैं, तो f of x is continuous है, f of x is continuous function है, the continuous.
और आपके पास अगर मैं इंटरवल की बात करूं आपके पास, तो देखो ये आपके पास टू और ये थ्री है, एक्स की दो वैल्यू है, तो मैं बोल सकता हूं कि इन टू कॉमा थ्री, ध्यान से मैं दिखा भी देता हूं आपको। और f of x is differentiable है। सर ये पॉइंट कैसे पता चला? वहीं से देख के पता चल गया, f of x is differentiable in two comma three. अच्छा टू पे कितना आ रहा है वैल्यू, एफ ऑफ टू कितना है सर? एफ ऑफ टू तो सर जीरो ही होगा ना, एक्स माइनस टू है तो जीरो। एफ ऑफ थ्री कितना है सर? वो भी जीरो होगा ना, वो तो रूट ही है ना, तो f of two equal to f of three, तो रोलेज थ्योरम अप्लीकेबल है, यस। अच्छा कंसेप्ट अगर ध्यान से देखा जाए कि फंक्शन कैसा है आपके पास, तो ऐसा फंक्शन है, ये एक्स है, ये एफ ऑफ एक्स है। जब हमको कभी ऐसा बताना रहता है तो हम ऐसा बता देते हैं कि देखो यार ये फंक्शन है आपके पास, ये फंक्शन है ऐसा ये। लेकिन अभी आपके पास क्या है, पॉइंट्स पे आपको तो पता भी चल गया क्या पॉइंट्स पे आपके पास, आपको पता चल गया कि एक्स इक्वल टू टू पे आपके पास ये एक्स इक्वल टू टू पे हमारे पास ये है और इतना हमारे पास है। अच्छा अगर मैं इसके फिगर की बात करूं कि एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स है, एक्स इक्वल टू जीरो पे आपके पास सिक्स होगा, इसका फिगर ऐसे आएगा। ये देखो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका फिगर ऐसे आएगा, this one ये ऐसा आएगा। पता आपके पास ये एक्स इक्वल टू टू पे और ये थ्री पे, ये टू और थ्री पे जीरो होगा। इवन एक्स इक्वल टू जीरो पे कितना आएगा ये भी बता देता हूँ, एक्स इक्वल टू जीरो पे आएगा सिक्स। ये होता है फिगर के बारे में। और वैसे भी एक्स स्क्वायर पैराबोला फंक्शन है, देखो ध्यान से बना भी दिया मैं। अब मेरे को ये पता है कि टू और थ्री पे आपके पास है, इसका मतलब ये हुआ कि ये आपको बताना है, ये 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 एक वैल्यू आपको निकालना है, this one, ये वैल्यू फाइंड आउट करना है मेरे को इस पॉइंट पे, ये सी ये निकालना है। अब अगर मैं बोल दूं आपके पास कि मेरे को पॉइंट वाइज अगर मेरे को बात करना है कि पॉइंट्स आपके पास क्या है, तो पता आपके पास ये क्या है, इस पे वैल्यू कितनी होगी, इस पे वैल्यू कितनी होगी वो है। तो हमको क्वेश्चन में ए कॉमा बी बोला है इसके पॉइंट, जैसे यहाँ पे पॉइंट जो है वो टू कॉमा जीरो है, देखो यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो पॉइंट क्या है टू कॉमा जीरो है, क्योंकि एक्स की वैल्यू टू और वाई की वैल्यू जीरो है। यहाँ पे क्या बोला है थ्री कॉमा जीरो, एक्स की वैल्यू थ्री और वाई की वैल्यू जीरो, ये तो f of a equal to f of b zero आ रहा है आपके पास। वैसे ही आपको इस पॉइंट पे निकालना है ए कॉमा बी, इस पॉइंट पे ये ए कॉमा बी निकालना है। तो यहाँ पे आपके पास इस फंक्शन की जो वैल्यू होगी आपके पास, ये ये जो हम पॉइंट पे हम वैल्यू निकालेंगे कि फंक्शंस की वैल्यू हम फाइंड आउट कर लेंगे कि वैल्यू कितनी होगी, ठीक है। अब आपके पास देखिएगा कि मेरे को बोला गया कि आपके पास tangent parallel to x, the point on the curve for the function at which the tangent is parallel to, ये आपके पास है, तो ठीक है हम फाइंड आउट कर लेंगे आपके पास। तो सी पे आपके पास एफ ऑफ सी की वैल्यू निकल जाएगी, इसी को आपके पास ए कॉमा बी बोल दिया गया है ये, ठीक है, ओके। अब मेरे को पॉइंट निकालना है तो मैं तो सिंपली निकाल लूंगा। अच्छा कभी कभी किसी को लग सकता है कि सर इतना ग्राफिकल हमको कैसे आएगा, जितना ज्यादा आप Calculus, Calculus एक ऐसा सब्जेक्ट है, थोड़ा सा केयर करने से, थोड़ा फंक्शन को लिखने से, थोड़ा सा बार बार बनाने से आपको आइडिया हो जाता है। पैराबोला एक्स इक्वल टू टू पे जीरो, वाई इक्वल टू थ्री पे जीरो, थोड़ी देर सोचे अपन और बना डाले, टू और थ्री का पॉइंट ले लिया, एक्स इक्वल टू जीरो पे था आपके पास और बना डाले अपन, ठीक है। अब मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को एफ डैश एक्स की बात करना है, एक्स स्क्वायर माइनस फाइव x plus six है, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितना है, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है एक्स माइनस टू और x minus three, x square minus five x plus six है। अगर मैं बोलूँ कि एफ डैश एक्स कर लो, वही वैल्यू निकालने वाले हैं, तो two x minus five equal to zero कर लो। कितना आ रहा है, two x minus five equal to zero करने से सर एक्स की वैल्यू फाइव बाई टू आ रहा है, फाइव बाई टू मतलब टू पॉइंट फाइव। ये वही वैल्यू सी की वैल्यू है, वही सी की वैल्यू आपके पास टू पॉइंट फाइव, जिसमें कि parallel tangent to the x axis होगा, टेंजेंट जो होगा parallel to the x axis होगा, ये सी की वैल्यू टू पॉइंट फाइव। अब आपके पास ये वाली जो वैल्यू है टू, टू पॉइंट फाइव है। अब आपको बोला जा रहा है कि टू पॉइंट फाइव है, अब एफ ऑफ एक्स की वैल्यू आपके पास कितना होगा, तो टू पॉइंट फाइव मतलब कितना, फाइव बाई टू होता है। तो एफ ऑफ एक्स कितना था सर, एक्स माइनस टू था और एक्स माइनस थ्री था, तो एक्स की वैल्यू आपके पास टू पॉइंट फाइव है, तो टू पॉइंट फाइव माइनस टू तो पॉइंट फाइव हो गया, टू पॉइंट फाइव माइनस थ्री हो गया, तो ये आ गया आपके पास पॉइंट फाइव मतलब one by two into minus point five तो माइनस वन बाई टू, तो ये आ गया माइनस वन बाई फोर, मतलब कितना आ गया माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव। पता है एफ ऑफ एक्स की वैल्यू आ गई सी पॉइंट पे, सी मतलब यही टू पॉइंट फाइव। अब ये निकल गया, इस फिगर में ध्यान से देखो कि यहाँ पे जब बोल रहा है तो सी की वैल्यू कितना था टू पॉइंट फाइव, तो जो आपको बोला गया है ना इस जगह पे वो टू पॉइंट फाइव ए की वैल्यू आ गई, दैट मीन द सी, और बी की वैल्यू कितना आया अभी, अभी हम सॉल्व किए, ये आया sir minus zero point two five, minus zero point two five. ये आपको क्वेश्चन में क्या पूछा था पता है, ए प्लस बी की वैल्यू, ए था सी और बी था एफ ऑफ सी की वैल्यू, तो ये था सी की वैल्यू टू पॉइंट फाइव और एफ ऑफ सी की वैल्यू था minus zero point two five. Answer will be two point two five, this one answer two point two five. Function continuous is very good question, good question. तो ये कोऑर्डिनेट के फॉर्म में दिया था कि ए कॉमा बी है, टू कॉमा जीरो दिया था तो एक्स की वैल्यू एफ ऑफ एक्स की वैल्यू, ये थ्री कॉमा जीरो एक्स की वैल्यू और एफ ऑफ एक्स वैल्यू, तो रोल्स थ्योरम वैलिड था। ए और बी था आपके पास जिस जगह पे वो पॉइंट, वो जो कर्व पे जो पॉइंट होगा, जो tangent is parallel to x axis A comma B था, ये सी की वैल्यू है और ये आपके पास है फंक्शंस की वैल्यू, क्योंकि जब भी हम कोऑर्डिनेट लिखते हैं तो एक एक्स लिखते हैं एक वाई लिखते हैं, वाई मतलब फंक्शन ऑफ एक्स, ठीक है, इज द टू पॉइंट टू फाइव। अब ये gate 2014 आईआईटी खड़गपुर का आपके पास क्वेश्चन था, देखने से किसी को लग सकता है कि सर अब क्या होगा हमारा। 2014 आईआईटी खड़गपुर का क्वेश्चन था, लेट द फंक्शंस दिया एफ ऑफ थीटा और पूरा डिटर्मिनेंट के अंदर दिया sine theta cos theta tan theta sine pi by six cos pi by six tan pi by six sine pi by three cos pi by three tan pi by three, और वह थीटा बिलोंग्स टू आपके पास कितना है pi by six to pi by three, pi by six मतलब थर्टी डिग्री, पाई बाई थ्री मतलब सिक्सटी डिग्री, तो ये आपके पास थर्टी है और ये आपके पास सिक्सटी है डिग्री में, और रेडियन तो लिखा ही हुआ है, ठीक है ये। और f dash theta denote the derivative of the f, ठीक है, with respect to theta, which of the following statement is your are true.
There exist theta belongs to pi by six comma pi by three such that f dash theta equal to zero, f dash theta equal to zero. इसका मतलब है कि जब कोई क्वेश्चन रीड कर रहा होगा तो उसके माइंड में, एग्जाम में जब वो होगा तो उसके माइंड में दिखना चाहिए कि पहला statement f dash theta equal to zero दिया है, तो आपको दिखना चाहिए कि f dash theta equal to zero आपके पास तभी पॉसिबल है जब आपके पास ये फंक्शन क्या क्या हो, ये वैलिड कब कब होगा। अगर मैं बोलूँ कि ये वैलिड कब कब होगा, ये वैलिड होने के लिए बहुत जरूरी है कि एफ ऑफ जो थीटा है वो कंटिन्यूअस हो, हाँ, एफ ऑफ थीटा डिफरेंशिएबल हो उस रेंज में, हाँ, और फिर उसके बाद जो रेंज दिया था पाई बाई सिक्स, तो f of pi by three equal to f of pi by six हो। अगर ऐसा है तो फिर ये एफ डैश थीटा जीरो होगा ना भाई, क्यों नहीं होगा, यही मतलब है। अब आपको बता दूं कि ये ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन है, ऑल बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन हो। वैसे भी यार ये दिया है पाई थर्टी से लेकर सिक्सटी डिग्री में, थर्टी से सिक्सटी में sine theta cos theta tan theta are always continuous. Tan theta discontinuous होता है नाइन्टी डिग्री पे, नाइन्टी डिग्री की बात ही नहीं चल रही, थर्टी से सिक्सटी का रेंज है। इसलिए इसलिए मैं इतना Calculus में हर चीज बताया हूँ, क्योंकि मेरे को पता है ना कि कब कब क्या क्या यूज होने वाला है। अब कई लोगों को लग रहा होगा जब मैं Calculus पढ़ा रहा हूँ सोच रहा हूँ यार क्यों इतना साइन, क्यों इतना कॉस, क्यों इतना टेन के बारे में बता रहे, तो फिर आपसे नहीं बनेगा, आप तो डर जाओगे देख के, फिर आपको तो समझ ही नहीं आएगा कि थर्टी से सिक्सटी डिग्री दिया है तो फिर क्या होगा। All trigonometrical functions are continuous in its proper domain, तो टेन थीटा भी उसके अपने खुद के डोमेन में कंटिन्यूअस फंक्शन होता है। अगर मैं पाई बाई टू का अगर मल्टीपल्स हटा दो, ऑड मल्टीपल्स पाई बाई टू का, तो tan theta is always continuous function. तो थर्टी से सिक्सटी के बीच में तो ऑल फंक्शन कंटिन्यूअस, तो f of theta is continuous, कोई इशू नहीं है। Sir f of theta is differentiable, yes differentiable, या trigonometrical function are differentiable. Sine theta का कॉस थीटा, कॉस थीटा का माइनस साइन थीटा, टेन थीटा का माइनस सेक स्क्वायर थीटा, तो सब डिफरेंशिएबल है, यस सर। अब f of pi by three equal to f of pi by six होगा कि नहीं? तो अगर मैं बोलूं कि सर एफ ऑफ थीटा ये लिखा, ध्यान देना कभी कभी हम किसी क्वेश्चन को देख के डर भी जाते हैं। डिटर्मिनेंट बना हुआ था, डिटर्मिनेंट में क्या लिखा था, sine theta cos theta tan theta, sine theta cos theta और टेन थीटा। अच्छा, मेरा ये ऑब्जेक्टिव है कि पहले आपको कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी पता होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको कुछ नहीं पता और आप बस f of equal to f of b कर रहे हो उसी में खुश हो जा रहे हो, वो मेरे को पसंद नहीं है। ये साइन पाई बाई सिक्स है, यस सर, ये कॉस पाई बाई सिक्स है, यस सर, और ये टेन पाई बाई सिक्स है। ये क्या था sir, sine pi by three, sine pi by three, और ये कॉस पाई बाई थ्री, हाँ, और ये tan pi by three, determinant के अंदर सब लिखा था। अब सोचो जब मेरे को बोला गया कि f of pi by three check करना है, f of pi by six check करना है, तो f of pi by six क्या होगा, तो थीटा की जगह पाई बाई सिक्स पुट कर देंगे। जब मैं थीटा की जगह पाई बाई सिक्स पुट करूंगा तो क्या हो गया, थीटा की जगह सर पाई बाई सिक्स पुट किए तो sir sine pi by six हो गया, हाँ, कॉस पाई बाई सिक्स हो गया, हाँ, और sir tan pi by six हो गया, यस सर। और ये तो पहले से सर दिया हुआ है sir already, sine pi by six, cos pi by six और टेन पाई बाई सिक्स।
और थर्ड वाला आपके पास अगर मैं ध्यान दूं तो क्या दिया आपके पास sir, sine pi by three, sine pi by three, cos pi by three. अब आपको पता होगा कि अगर कोई भी टू रोस आइडेंटिकल हो तो डिटर्मिनेंट उसका कितना होता है, जीरो। टू रोस अगर आइडेंटिकल हो या टू कॉलम आइडेंटिकल हो तो zero. F of pi by six equal to zero आ रहा है, f of pi by six equal to zero आ गया, f of pi by six equal to zero. अब f of pi by three निकालना है। अगर मैं बोलूँ कि sir f of pi by six आपका तो जीरो आ गया, बिल्कुल सही है sir. F of pi by three निकालना है सर मेरे को, निकाल लो भैया थीटा की जगह पाई बाई थ्री पुट के। क्या था आपके पास सर, साइन थीटा था सर, तो साइन पाई बाई थ्री हो गया। फिर सर कॉस थीटा था तो कॉस पाई बाई थ्री हो गया। सर टेन थीटा था तो sir tan pi by three हो गया। ये यहाँ पे क्या था, यहाँ पे था सर साइन पाई बाई सिक्स, यहाँ पे था कॉस पाई बाई सिक्स, यहाँ पे था sir tan pi by six. क्या था लास्ट में, लास्ट में था sine pi by three, cos pi by three. Two identical rows है कि नहीं सर, फर्स्ट और third rows are identical rows sir, तो फिर डिटर्मिनेंट जीरो होगा कि नहीं, बिल्कुल। इसका क्या मतलब है सर, इसका मतलब ये है कि f pi by six equal to f pi by three, क्योंकि दोनों ही केस में टू आइडेंटिकल रोस आए और ये जीरो है, इसका मतलब Rolle's theorem is valid. Function continuous है because all trigonometrical functions are continuous. Sine और कॉस थीटा में तो वो भी प्रॉब्लम नहीं, टेन थीटा में देखना पड़ता है, लेकिन रेंज ही मेरे पास थर्टी से सिक्सटी डिग्री है तब तो टेन भी नहीं देखना पड़ा, ठीक है, डिफरेंशिएबल था। और f of pi by six equal to f of pi by six है तो फंक्शन is continuous है, डिफरेंशिएबल है, और f of equal to f of b है तो Rolle's mean value theorem is applicable. और अगर ऐसा है तो किसी ना किसी एक वैल्यू पे एफ डैश थीटा की वैल्यू आपके पास जीरो होगी, यही कंसेप्ट होता है। इसका मतलब है कि एफ डैश थीटा की वैल्यू जीरो होगी, तो c belongs to pi by six to pi by three. इसका मतलब है कि थर्टी से सिक्सटी डिग्री के बीच में आपके पास सी की एक ऐसी वैल्यू होगी जिसमें इसका डेरिवेटिव जीरो होगा। यस सर, तो there exist, सही बात है, पहला स्टेटमेंट सही है। सेकंड बोल रहा है there exist theta equal to pi by six such that f dash theta not equal to zero. तो सेकंड वाला स्टेटमेंट सही होगा कि नहीं सर? सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत होगा सर, हम तो सर ये वाला स्टेटमेंट जानते हैं, हम तो पहला जानते हैं सर, तो वन ओनली नहीं, गलत हो गया आपका। आपको पता है जब आपको बोल रहा है कि रोलेस थ्योरम वैलिड है, इसका मतलब है कि एक ऐसी वैल्यू होगी जिसपे उसका स्लोप जीरो होगा, और ऐसी तो हजारों वैल्यू होगी जिसपे उसका स्लोप जीरो नहीं होगा। इसका मतलब है कि बोल रहा है there exist theta such that f dash theta not equal to zero, ऐसी तो बहुत सारी वैल्यू होती है, वो तो एटलीस्ट एक वैल्यू होना जरूरी है, ऐसे तो बहुत वैल्यू होती है, ये भी करेक्ट है, तो बोथ वन एंड टू। ये प्रॉब्लम है हमारा कि कभी कभी हम समझ नहीं पाते, हमको लगता है कि सर हम तो ये जानते। अब सोच के देखो, जितना भी मैं अभी तक पढ़ा रहा हूं मैं बोल रहा हूं कि एटलीस्ट एक वैल्यू होगी जिसपे कि जो टेंजेंट होगा वो parallel to the x axis होगा, that mean the slope will be zero, f dash theta equal to zero, और f dash theta not equal to zero, ऐसी तो बहुत वैल्यू होगी यार। सिर्फ अगर सपोज करो सिर्फ एक ही वैल्यू है थर्टी और सिक्सटी के बीच में जिसमें उसका स्लोप जीरो आ रहा है और बाकी जगह पे तो नहीं आ रहा, तो ऐसे तो बहुत वैल्यू हो गई, 31, 32, 33 अप टू 60 डिग्री तक ऐसे बहुत वैल्यू हो गई जिसपे जीरो नहीं होगा ये, तो देयर एग्जिस्ट थीटा। हाँ, तो एकदम क्लियर रहना चाहिए। तो ये तो जनरलाइज पॉइंट हो गया, ये तो हमेशा ही होगा, मतलब सेकंड पॉइंट तो इज ऑलवेज करेक्ट। पहला पॉइंट होने के लिए जरूरी है, अगर ये दोनों सेम नहीं आते तो पहला गलत हो जाता, क्योंकि रोलेस थ्योरम वैलिड नहीं होता। अगर फंक्शन कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल में से एक भी मिस कर देता तो भी पहला सही नहीं होता। सेकंड तो सही होना ही है, सेकंड तो सही होना ही था। ओके द गुड। देखने से कभी-कभी लगता है कि अरे यार ये तो कैसा क्वेश्चन आ गया, तो नहीं बनेगा एग्जाम में, बस डिपेंड करता है कि आप कैसे सोचते हो। अब ये आपके पास है LMVT theorem, is the Lagrange, is the Lagrange mean value theorem. कोई लैग्रेंज बोलता है, कोई लैग्रेंज बोलता है, प्रोनाउंसिएशन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो Lagrange mean value theorem is the LMVT, is the LMVT, Lagrange mean value theorem, LMVT, LMVT बोलते हैं बार बार अपन, ठीक है। जब हम एलएमवीटी की बात करते हैं, जब हम एलएमवीटी की बात करते हैं, रोलेस थ्योरम तो समझ आ गया। जब मैं एलएमवीटी की बात करता हूं तो वैसे स्टार्ट होता है, कैसे? F of x is real value function such that f of x is continuous, वही बात। F of x is differentiable in the open interval, वही बात। वाई नॉट क्लोज इंटरवल आपको पता है मल्टीपल टेंजेंट हो सकता है। F of a is not equal to b, f of b, अगर f of a f of b की वैल्यू के बराबर नहीं है तो Rolle's theorem is not applicable, मतलब Rolle's theorem is not applicable, Rolle's theorem is not valid. Yes yes sir. तो अगर ये थ्योरम वैलिड नहीं हुआ तो फिर क्या होगा? फिर एलएमवीटी थ्योरम आपके पास, ये थ्योरम अगर वैलिड नहीं हुआ तो एलएमवीटी बोलता है कि there exist at least one value of x, c belongs to a b, c belongs to a b such that f dash c equal to not zero, f dash c is not zero लिखा है, f of b minus f of a upon b minus a। अब स्लोप की वैल्यू, पहले स्लोप जीरो लिखा था इसलिए tangent parallel to the x axis था, अब स्लोप जो लिखा है f of b minus f of a और बी माइनस ए। सोचो अगर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी सेम हो गया तो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी अगर सेम हो गया, if f of b, f of b equal to f of a हो गया तो भाई साहब अगर दोनों सेम हो गए तो एफ डैश सी की वैल्यू जीरो आ जाएगा, तो रोलेस थ्योरम आ जाएगा। बिल्कुल सही बात है। अब एलएमवीटी थ्योरम से अगर आपको रोलेस थ्योरम में जाना है तो दोनों फंक्शंस की वैल्यू सेम होना चाहिए और बी पे पहुंच जाओगे आप, एफ डैश सी की वैल्यू जीरो, अगेन चिल्लाओगे tangent parallel to the x axis, slope will be zero, derivative मतलब that mean the slope, ठीक है। अगर नहीं है तो फिर ये आंसर है आपके पास। कैसे आया होगा भाई ये आंसर, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि आंसर कैसे आया होगा, ठीक है ओके। देखो आपके पास ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन दिया है, देखो आपके पास जब आप देख रहे हो, जिसमें थोड़ा सा वाटर भी ले लेता हूं, आप देखते जाइए ध्यान से। जब इसको आप देख रहे होंगे तो आपको दिख रहा होगा कि पहले ए और बी पे वैल्यू सेम थी, अभी ए और बी, बी पे आपके पास देखो एक स्लोप एग्जिस्ट कर रहा है, आप ध्यान से देखोगे क्या दिखेगा आपको, आपको दिखेगा कि सर इस पॉइंट पे ये है, ए पे आपके पास वैल्यू क्या हो गई, ए हो गई सर, और एफ ऑफ ए आ गया सर इस ए पॉइंट पे कोऑर्डिनेट, और बी पॉइंट पे क्या आ गया, बी सर एक्स की वैल्यू और एफ ऑफ बी सर। अगर मैं ध्यान से इस ए पॉइंट पे बोलूं कि फंक्शंस की वैल्यू क्या है तो एफ ऑफ ए है, और अगर मैं बोलूं कि यार इसके बी पॉइंट पे वैल्यू क्या है, एफ ऑफ बी, इससे दोनों अलग अलग है। पता आपके पास जब आप इस लाइन की बात करते हैं, ये एक लाइन है, ये लाइन ए पॉइंट और ये बी पॉइंट, इसका पता स्लोप कितना होगा, इस लाइन का स्लोप कितना होगा, देखिए स्लोप इसमें तो स्लोप कितना होगा ए बी का, सर स्लोप होगा ए बी का y two minus y one, y two minus y one, yes, change in y divide by change in x, क्या होगा y two sir f of b, बिल्कुल सही। वाई वन क्या होगा एफ ऑफ ए, अच्छा एक्स टू क्या होगा सर बी सर, और एक्स वन क्या होगा ए। पता है स्लोप की वैल्यू लिखिए, स्लोप ए बी की वैल्यू लिखिए, ये ए और बी को जो जोड़ रहा है। This theorem states that the between two points A and B, f of A not equal to f of B of the graph, there exists at least one point where the tangent is parallel to the chord of the link AB. ये जो AB line को जोड़ रहा है उसके पैरेलल में एक टेंजेंट होगा। Tangent is parallel to the not x axis, tangent अभी भी पैरेलल है, the tangent is parallel to the chord of the link AB. इस AB जो स्लोप है इसके पैरेलल में एक लाइन है जो आपके पास दिख रहा है, एटलीस्ट एक पॉइंट ऐसा होगा, सी एक ऐसा पॉइंट है जहां पे टेंजेंट खींची, और ये जो टेंजेंट है इसका स्लोप जीरो नहीं है भाई साहब, इसका स्लोप वही है जो इसका स्लोप है। इसका मतलब इस टेंजेंट का जो स्लोप है, इसका मतलब स्लोप जो है आपके पास टेंजेंट का वो वही है जिस बार जीरो नहीं है, ये टेंजेंट का स्लोप वही है जो स्लोप ए बी का है, और ए बी क्या है वही है। अब स्लोप, जो स्लोप आपके पास इस टेंजेंट का है, इस दिख रहा है आपके पास इस पॉइंट पे दिख रहा है आपके पास, तो ये जो स्लोप है इस पॉइंट पे सी पे हम बोल दे रहे हैं कि एफ डैश सी, ये स्लोप ही तो होता है, ये एफ डैश सी हो गया स्लोप टेंजेंट का F dash C. A B का स्लोप क्या हो गया, ए बी का जो स्लोप है वो हो गया f of B minus f of A divide by B minus A. ये आपके पास एलएमवीटी थ्योरम आ गया कि इस पॉइंट पे एफ डैश सी पे जो वैल्यू होगी आपके पास उस स्लोप की, उस टेंजेंट के स्लोप की, वो वैल्यू इस ए बी के स्लोप के बराबर होगी, और ए बी का स्लोप क्या है, एक्स और वाई कोऑर्डिनेट लिख लो यार, यही होता है एलएमवीटी थ्योरम। एलएमवीटी से अगर आपको जाना है रोले Mean Value Theorem में, तो ए और बी पॉइंट को, ए को ऐसा बढ़ा के बराबर कर दो, ए और बी बराबर कर दो, या बी को ऐसा करके बराबर कर दो। जैसे ए और बी बराबर होगा तो ये आपके पास एक हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगी, और जब हॉरिजॉन्टल लाइन हो जाएगी तो दोनों की वैल्यू सेम आएगी। तो इस ए बी का स्लोप कितना होगा, जीरो। इस ए बी का स्लोप जीरो होगा तो उसके जो टेंजेंट होगा उसका भी स्लोप जीरो होगा, तो F dash C equal to zero लिखते थे अभी तक, अब नहीं लिखेंगे अपन। ओके, तो ऐसे तो पॉइंट और भी हो सकते हैं सर। जो ए बी आपके पास स्लोप है, अगर मैं बोलूं कि ये जो स्लोप होगा आपके पास एफ डैश सी वन, ये एफ डैश सी वन यहाँ पे होगा, यहाँ पे क्या होगा sir, F dash C two होगा। तो भाई F dash C one equal to F dash C one equal to F dash C two, yes sir. और इनकी वैल्यू क्या, वही जो ए बी स्लोप के बराबर होगी, F of B minus F of A upon B minus A, this is the slope A B, yes sir. कितने भी पॉइंट हो सकते हैं, जैसे एक पॉइंट तो हम बनाए थे या दो पॉइंट बनाए, चार हो सकते हैं, छह हो सकते हैं, there is no issue. LMVT theorem ये बोलता है, ठीक है, वेरी गुड थ्योरम। जो एलएमवीटी थ्योरम होता है fails if the function does not satisfy even one of the three condition, ठीक है भाई, one of the three condition में से एक भी सेटिस्फाइड नहीं करेगा तो फेल हो जाएगा। The converse of Lagrange mean value theorem may not be true for f dash c not equal to f of b minus f of a b minus a at a point c in a b without satisfying both the condition of LMVT theorem. ऐसा हो सकता है कि f dash c की वैल्यू इसके बराबर ना हो आपके पास, ऐसा हो सकता है जैसे हम बोल रहे थे कि रोलेस थ्योरम जो है उसमें हम बोल रहे थे कि एफ डैश सी की वैल्यू जीरो है, हो सकता है कि रोलेस थ्योरम की कंडीशन सेटिस्फाइड ना किए बिना भी किसी पॉइंट पे किसी पॉइंट पे एफ डैश सी जीरो हो सकता है। वैसे ही एफ डैश सी की value f of b minus f of b minus a के बराबर ना हो, may not be true for this value at a point C, ठीक है, इसकी जरूरत नहीं पड़ती, जो सेकंड पॉइंट है इसकी जरूरत नहीं पड़ती। हम जब इस थ्योरम ही पढ़ रहे हैं तो हम बार बार बोलते हैं इसके बराबर होता है, एफ डैश सी की वैल्यू जीरो होती है। हम जब दो थ्योरम पढ़ रहे हैं तो दोनों की बात बराबर करते हैं, बाकी फंक्शन तो वैरायटी ऑफ फंक्शन एग्जिस्ट करता है, फंक्शन का वेरिएशन तो आप जानते ही हो, ठीक है। अब जैसे एलएमवीटी थ्योरम है और मेरे को सी की वैल्यू फाइंड आउट करना है, वन कॉमा थ्री आपके पास एक रेंज है और इसकी वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है। एग्जाम्पल नंबर 66 पे पहुंच गया हूं मैं, देख रहा आपके पास, यस सर। जब मैं एग्जाम्पल नंबर 66 पे हूं, अभी गेट के क्वेश्चन भी कराऊंगा जो जो गेट में है। जब मैं बोल रहा हूं कि यार ये तो एक्स माइनस वन है, दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, हाँ ये तो आप एक्स की वैल्यू किसी भी जगह पे ये वन अपॉन होता तो फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होता एक्स इक्वल टू वन पे, ये एक्स माइनस वन है तो दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस। तो अगर मेरे को बोलना है तो मैं तो बिल्कुल आराम से बोल सकता हूं कि sir f of x is continuous है, f of x is continuous है, continuous in one comma three, yes sir, f of x is differentiable. अगर मैं बोल दूं कि अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं तो क्या होगा आपके पास, f of x is differentiable in one comma three. एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, सोचो इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर लूं तो क्या होगा, एफ डैश एक्स क्या होगा sir, f dash x, x minus one की पावर वन बाई टू है, वन बाई टू की power sir one by two under root x minus one होगा। तो यार एफ डैश वन तो इनफाइनाइट आ रहा है, तो this function is not differentiable at x equal to one. सही बात है, this function f of x is not differentiable at x equal to one. तो भैया सही तो है ना, तो ओपन इंटरवल है वन ओ थ्री तो इंक्लूडेड है ही नहीं, तो f of x is not differentiable at x equal to one, सही तो है, ट्रू है, बट इशू नहीं है ना इसके कारण, ये तो ट्रू है, बट वन कॉमा थ्री में x इक्वल टू वन आता ही नहीं है, x equal to one is not included in one comma three, तो फंक्शन इज डिफरेंशिएबल, यस। अब आप कुछ भी पुट कर लो वन छोड़ के, और वन कॉमा थ्री में वन नहीं आता है, वन और थ्री के बीच की कोई भी वैल्यू ले लो, कभी वैल्यू इनफाइनाइट नहीं आएगी, तो this function is differentiable, this function is continuous, ठीक है। हाँ ये क्लियर है ना जी आपको। अगर ये one upon under root x minus one होता तो sir f of x equal to अगर ऐसा होता तो one upon under root x minus one होता तो, और फिर यही रेंज होता, तो भाई साहब आप तो बोल देते कि एफ ऑफ वन की value one upon under root zero, ये तो इनफाइनाइट आ जाता, तो this function is not continuous, खत्म हो जाता है यार, क्योंकि वन इंक्लूड हो सकता है कंटिन्यूटी में, कंटिन्यूटी में वन और थ्री इंक्लूडेड है, तो वन पे फंक्शन की वैल्यू इनफाइनाइट आ गई, तो this function is not continuous. तो फिर एलएमवीटी थ्योरम कहाँ से वैलिड होता है? एलएमवीटी थ्योरम या रोलेज थ्योरम कुछ वैलिड ही नहीं होता, चाहे रोलेज थ्योरम हो चाहे एलएमवीटी थ्योरम हो, कहाँ वैलिड होता है जब कंटिन्यूअस है ही नहीं वन पे तो, और वन और थ्री आपका क्लोज बाउंड्री के अंदर है। तो चलो ये तो क्वेश्चन नहीं था, क्वेश्चन ये है, तो फंक्शन कंटिन्यूअस है वन कॉमा थ्री पे, यस सर फंक्शन डिफरेंशिएबल है। अब मेरे को देखना है कि वन और थ्री पे वैल्यू क्या है। अभी थर्ड कंडीशन तो बच गया आपके पास, क्या थर्ड कंडीशन बच गया? थर्ड कंडीशन बच गया कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितना है, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है कितना, under root x minus one है, under root x minus one है, ठीक है, और कितना आपके पास इन वन कॉमा थ्री। तो अगर मैं बोलूं कि यार एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितना है, तो एफ ऑफ थ्री की value three minus one sir root two sir, ठीक है। एफ ऑफ वन की वैल्यू कितना है, under root one minus one, ठीक है। तो f of three is not equal to f of one, और सही बात है, इसका मतलब है कि एलएमवीटी थ्योरम की तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड कर रही है। अगर मैं बोलूँ कि एलएमवीटी थ्योरम में f of a not equal to f of b होना चाहिए, तो फिर आपके पास कंसेप्ट क्या होता है? कंसेप्ट ये होता है कि f dash x equal to f of b minus f of a divide by b minus a, ये होता है। अब एफ डैश एक्स कर रहे हो, अगर मैं डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ तो कितना आ गया sir, one by two under root x minus one, the differentiation. C बाद में पुट कर लूंगा यार, इट्स ओके ये। और एफ ऑफ बी की वैल्यू कितना आ रहा है, एफ ऑफ बी की वैल्यू रूट टू आ रहा है, एफ ऑफ ए की वैल्यू कितना आ रहा है सर, जीरो आ रहा है, बी की वैल्यू कितना था, बी की वैल्यू थ्री था, और ये कितना था माइनस वन था, तो root two divide by two तो वन बाई रूट टू आ गया। ये कितना यार आपके पास, देखो जरा ध्यान से, root two f of b की वैल्यू है थ्री जब पुट किए तो, ठीक है, थ्री पुट किए तो रूट टू आ गया, ये माइनस जीरो आ गया, तो root two minus zero divide by three minus one तो टू आ गया, तो रूट टू बाई टू तो वन बाई रूट टू आ गया। दोनों साइड अगर मैं स्क्वायर कर दूँ तो कितना होगा, दोनों साइड स्क्वायर कर दूँ तो ये हो जाएगा four x minus one equal to कितना हो जाएगा टू, तो x minus one equal to कितना आ रहा है वन बाई टू, तो एक्स की वैल्यू कितना आ रहा है sir one plus one by two मतलब सर थ्री बाई टू, थ्री बाई टू मतलब one point five, one point five, तो वन पॉइंट फाइव वैल्यू होगा, बिल्कुल वन पॉइंट फाइव वैल्यू होगा। तो अगर वन थ्री बाई टू आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है sir, this one three by two is answer. ये एक ऐसी वैल्यू होगी आपके पास जिसमें जो टेंजेंट होगा parallel to the slope A B होगा, जो दो पॉइंट्स को ऐड कर रहा है, दो पॉइंट को जो कनेक्ट कर रहा है, दिस वन, ये कंटिन्यूस भी है, डिफरेंशिएबल भी है, और f of a is not equal to f of b, तो L M V D theorem is applicable, उसकी वैल्यू कितनी होगी थ्री बाई टू, बिल्कुल सही है। अब बोला है कि in the close interval zero comma one, ये दे दिया आपके पास एक इंटरवल दिया आपके पास, तो फंक्शन डिफाइन किया कि एल एम वी डी थ्योरम किस में एप्लीकेबल नहीं है, which of the following function, ऐसा करके दिया है one two A B C D, किस में एप्लीकेबल नहीं है, which of the following function, किस में L M V D theorem apply नहीं किया जा सकता, ऐसे करके बात बोल रहे हैं। तब अगर मैं बोलूँ आपके पास ए बी सी डी, सबसे अच्छा आपको पता है कि मॉड एक्स के बारे में आप जानते हो, एक एक करके अगर मैं बात करूँ कि किसके बारे में जानते हो तो मॉड एक्स के बारे में, डी ऑप्शन के बारे में अगर मैं बात करूँ तो डी ऑप्शन में आपके पास L M V D theorem applicable है कि नहीं, तो डी ऑप्शन जो था f of x equal to mod x, ठीक है, और ये आपके पास बिलोंग्स टू आपके पास वैल्यू कितना है sir zero comma one, zero comma one इतना है। जब मैं एफ ऑफ एक्स की बात करता हूँ तो एफ ऑफ एक्स का तो फिगर ही हम जानते हैं, बिल्कुल ये तो आप जानते ही हो सर, एक्स इक्वल टू जीरो पे तो ये फंक्शन कंटिन्यूस तक होता है, बिल्कुल एक्स इक्वल टू जीरो पे तो सर फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होता है, तो सर फिर कैसे होगा ये एफ इक्वल टू एक्स पे। लेकिन जब मैं बोल रहा हूँ कि एफ ऑफ एक्स पे पहला f of x is continuous, f of x is continuous, continuous in close interval zero comma one, zero one कुछ भी पुट कर लो आप, yes sir, f of x is differentiable, f of x is differentiable in open interval zero comma one, तो जीरो इंक्लूडेड नहीं है, जीरो और वन के बीच में, तो जीरो वन के बीच में तो डिफरेंशिएबल है, तो जीरो इंक्लूडेड नहीं ओपन इंटरवल में, ठीक है। फिर मैं बोल रहा हूँ कि वैल्यू कितनी है, एफ ऑफ जीरो जब बोल रहा हूँ तो mod of zero zero, f of one बोल रहा हूँ तो मॉड ऑफ वन वन, मतलब वन, तो f of zero is not equal to f of one, तो तीनों ही पॉइंट वैलिड है आपके पास। ध्यान से अगर देखा जाए तो कंटिन्यूस फंक्शन से डिफरेंशिएबल है, और ये आपके पास है, देखो ये इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया कि यहाँ पे L M V D theorem applicable है, yes sir, L M V D theorem is valid, बिल्कुल, तो डी आंसर में L M V D theorem valid है। अच्छा सी आंसर अगर मैं देखूं तो सी ऑप्शन में क्या था, f of x equal to क्या था सर, एक्स मॉड एक्स। ये कभी कभी हमको लगता है कि सर एक्स मॉड एक्स है, इस फंक्शन को थोड़ा सा देख ही लेते हैं, क्या देख लेते हैं सर, एक्स है, मॉड एक्स की वैल्यू एक्स हो गई, एक्स ग्रेटर देन जीरो पे, और एक्स इंटू माइनस एक्स हो गया, मॉड एक्स की वैल्यू एक्स लेस देन जीरो पे। एक्चुअली फंक्शन का डेफिनेशन हो गया x square x greater than zero और minus x square x less than zero, ठीक है। दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, यहाँ एक्स इक्वल टू जीरो पे भी कंटिन्यूअस है, पैराबोलिक आपके पास है, लेकिन एक्स इक्वल टू आपके पास कितना था फंक्शन, जीरो से वन है, जीरो से वन में कुछ भी वैल्यू आपके पास, अगर मैं बोल दूं कि मेरे को पुट करना है आपके पास इस वैल्यू को, तो आप देख सकते हो जो भी वैल्यू आपके पास पुट करना है तो आप बोल सकते हो कि this function is continuous function है। कहीं पे भी वैल्यू अगर आपको पुट करना है तो, कहीं पे वैल्यू अगर आपको पुट करना है तो आप बिल्कुल देख सकते हो। जीरो पे आपके पास दिख रहा है कि जीरो पे आपके पास ऊपर नीचे की कोई वैल्यू पुट कर लो तो f of zero plus that mean the right hand limit, f of zero minus that mean the left hand limit, तो जीरो ही आ जाएगा। तो function is continuous, f of zero plus equal to f of zero minus. ये सब तो बात करते हैं हम जब बात करते हैं कि ठीक है right hand limit equal to left hand limit, तो फंक्शन तो कंटिन्यूस है और एफ ऑफ जीरो पे भी है आपके पास, यही हमारे पास यही होता है कंटिन्यूस के लिए। सर कंटिन्यूस फंक्शन है सर, सब पढ़ा चुका हूँ मैं द कंटिन्यूस फंक्शन। अच्छा, जब मैं डिफरेंशिएबिलिटी की बात करता हूँ तो सर एफ डैश एक्स देखिए सर, एफ डैश एक्स कितना आएगा सर, टू एक्स आएगा, x greater than equal to zero पे और माइनस टू एक्स आएगा एक्स लेस देन जीरो पे। अब एफ डैश एक्स की वैल्यू देखो, आपके पास right hand derivative left hand derivative zero ही आ रहा है क्योंकि टू एक्स एक्स इंक्लूड है। अगर ये टू और माइनस टू होता तब तो नहीं होता। इसका मतलब है f dash x plus f dash zero plus is equal to f dash zero minus, ये जीरो ही आ रहा है, तो ये फंक्शन डिफरेंशिएबल भी है, दिस फंक्शन इज डिफरेंशिएबल। अब आपके पास f of a equal to f of b की अगर मैं बात करूँ कि जीरो वन की, हमारे पास जीरो और वन के बीच में बात थी, तो f of a equal to f of b की बात कर दूँ और अगर मैं बोलूँ कि एफ ऑफ जीरो कितना होगा तो एफ ऑफ जीरो की वैल्यू तो जीरो होगी, जीरो इंटू मॉड जीरो तो जीरो ही हुआ। बट एफ ऑफ वन की बात करूँ तो कितना होगा, one into mod one, one into one ही होगा, तो वन हो गया। इसका मतलब है कि f of one is not equal to f of zero, बिल्कुल सही बात है। तो L M V D theorem is applicable, बिल्कुल, तो ठप्पा लगा दिए कि L M V D theorem is applicable. तो मैं को तो डिस्कशन करना था इसलिए L M V D theorem is applicable, this function is continuous, this function is differentiable. अच्छा, अब किसी को लगे कि सर ये तो मेरे को समझ नहीं आया, सपोज करो ये कब हो सकता है, जब आप एल एम वी डी थ्योरम में से पढ़ने आ गए डायरेक्ट, बिना कंटिन्यूटी फंक्शन पढ़े, बिना डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ने, तो आपको लगेगा ये क्या हो रहा है, आपको लगेगा अरे यार। और अच्छा आप और किसी से भी पढ़े हो तो भी हो सकता है आप इतने कंफर्टेबल नहीं हो, आपको मेरे से पढ़ना पड़ेगा, सच में कंटिन्यूस और डिफरेंशिएबिलिटी जानना पड़ेगा। एल एम वी डी थ्योरम पढ़ने का f of equal to f of b थोड़ी करने आए अपन, कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी भी चेक होते जा रहा है, ठीक है। तो सी ऑप्शन में भी कोई इशू नहीं था। तो मेरे पास जो ऑप्शन था कि डी में आपके पास L M V D theorem is applicable है, सी ऑप्शन में तो एल एम वी डी थ्योरम आपके पास वैलिड है, यहाँ पे भी L M V D theorem is valid. अच्छा बोला था किसमें वैलिड नहीं, इसलिए सी और डी तो हो नहीं सकते। अब साइन एक्स अपान एक्स है, x x not equal to zero, one x equal to zero में अगर मैं बोलूँ आपके पास कि एफ ऑफ एक्स क्या है, f of x equal to क्या है, साइन एक्स बाई एक्स है, ये आपके पास x not equal to zero और ये वन है at x equal to zero. आपको पता साइन एक्स बाई एक्स अगर आपको पता होगा तो सैम्पलिंग फंक्शन होता है, is the sampling function, is the f of x, ये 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 इधर सैम्पलिंग फंक्शन और थोड़ा सा प्रॉपर अगर अपन इसको ऐसे बना देते तो और अच्छा लगता, पूरे गायब हो गया हो, सही है, हाँ ठीक है। हाँ तो मैं बोल रहा हूँ कि जीरो पे सैम्पलिंग फंक्शन की value sine zero by zero होता है आपके पास, तो एल हॉस्पिटल रूल से कॉस एक्स हो जाता है और आपके पास ये। अब आपको पता है कि साइन एक्स भी आपके पास डिफरेंशिएबल कंटिन्यूअस फंक्शन है, एक्स तो पॉलिनोमियल है, continuous by continuous is the continuous function, सही है। Sine x is differentiable function और एक्स तो डिफरेंशिएबल फंक्शन, तो डिफरेंशिएबल, तो कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है ही। तो सैम्पलिंग फंक्शन जो होता है आपके पास साइन एक्स बाई एक्स, ये कंटिन्यूअस भी और डिफरेंशिएबल भी, even x equal to zero पे भी, even x equal to zero पे कंटिन्यूअस भी है डिफरेंशिएबल भी है। अगर मैं बात करूं आपके पास कि इस जगह पे अगर अगर आपको किसी जगह पे जीरो टू की बात करना है कि जीरो और वन की बात करना है, तो जीरो पे वैल्यू कितना है, एफ ऑफ जीरो पे वैल्यू कितना है, वन है सर, एल हॉस्पिटल रूल से। वैसे यहाँ पे दिया भी था कि जीरो पे वन है, और एफ ऑफ वन पे कितना होगा, एफ ऑफ वन पे साइन वन होगा, साइन वन डिवाइड बाई वन तो साइन वन, और साइन वन आपके पास है, इसका मतलब है कि f of zero not equal to f of one है, और एफ ऑफ जीरो इसका मतलब है कि यहाँ पे L M V D theorem applicable है, बिल्कुल सही है। तो sin x by x continuous function divide by continuous function, the continuous differentiable function divide by, इसलिए अलजेब्रा ऑफ कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी इज ऑलवेज इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसका मतलब है कि सर ये भी ये भी L M V D theorem applicable तो यहाँ नहीं हो रहा होगा, अभी तो एग्जाम में हम नहीं है इसलिए तो हम नहीं, तो अभी तो मैं एनालिसिस कर रहा हूँ इसलिए मैं जाम उसके पहला छोड़ दिया, इसका मतलब यहाँ पे नहीं कर रहा होगा, ये भी कर लेगा तो फिर तो चारों ऑप्शन सेटिस्फाइड कर लेंगे, किसमें नहीं होगा लिखा था नॉट अप्लीकेबल, तो पक्का है कि इसमें L M V D theorem applicable नहीं हो रहा होगा, बिना सॉल्व किए भी कंफर्म नहीं कर रहा होगा, बट फिर भी फंक्शन तो लेंगे अभी हम लोग कि क्यों नहीं कर रहा होगा करके। तो f of x equal to one by two minus x है, एफ ऑफ एक्स की वैल्यू जो है वो ये है one by two minus x है, one by two minus x का होल स्क्वायर है, ऐसे कुछ था आपके पास, one by two minus x है, one by two minus x का होल स्क्वायर है, x less than one by two पे और x greater than equal to one by two पे, x greater than equal to one by two पे और x less than one by two, ये कोई बात नहीं, और x आपके पास बिलोंग्स टू जीरो कॉमा वन तो था ही, तो इट्स ओके, वन बाई टू के अराउंड में बात चल रही है, तो ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ कि one by two minus x है, अगर यहाँ पे ध्यान से देखा जाए तो x equal to one by two पे क्या होगा, वन बाई टू पे लेफ्ट लिमिट में अगर आप पुट करोगे तो f of one by two minus left hand limit f of one by two plus right hand limit, even function की वैल्यू वन बाई टू पे, और इन सभी पे वैल्यू जीरो है। This function is continuous function, इसका मतलब ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, ये कंटिन्यूअस फंक्शन है, पीस वाइज डिफाइंड है। अगर मैं एफ डैश एक्स कर लूँ तो एफ डैश एक्स कर लोगे तो क्या होगा, एफ डैश एक्स कर लोगे तो सर माइनस वन आ जाएगा x less than one by two पे, और ये कितना आ जाएगा twice of one by two minus x into minus one, कितना आ गया माइनस टू, और x greater than equal to one by two पे ये। अब x equal to one by two minus करूंगा अगर तो माइनस वन आ जाएगा और ये जीरो आ जाएगा, क्योंकि ट्वाइस टू बाहर आया, one by two minus x आया, माइनस वन भी आया, डिफरेंशिएशन। इसका मतलब है कि f dash one by two minus की वैल्यू आ रहा है माइनस वन और f dash one by two plus की वैल्यू आ रहा है zero. This function is not differentiable, this function is not differentiable. तो मैं मैं उस पर गया ही नहीं, किस पे नहीं गया, जीरो और वन पे गया ही नहीं। अगर मैं जीरो पुट करता और वन पुट करता आपके पास तो अलग बात है कि वो भी वो तो अलग अलग आ रहे हैं। जीरो पे आपके पास वन बाई टू आ रहा है, आपके पास फंक्शंस की वैल्यू अगर मैं पुट करता अलग अलग जगह पे, क्योंकि जीरो वन अगर मैं बात करूँ भी कि जीरो मैं कहाँ पे पुट कर सकता हूँ, तो फिर वन बाई टू के पहले यहाँ पे जीरो पुट करूंगा, जीरो वाला मैं यहाँ पुट करूंगा वन बाई टू के पहले, और वन वाला यहाँ पुट करूंगा, तो फंक्शंस की वैल्यू आपके पास अलग अलग आई जाएगी। तो ठीक है, वहां पे इशू नहीं था, बट फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, कंटिन्यूस और डिफरेंशिएबल तो होना चाहिए। तो LMVT theorem is not applicable here, तो LMVT theorem is not applicable. इतना अच्छे से आपको पूरा बता रहा हूं मैं, ठीक है, ओके, इतना अच्छा आइडिया होना चाहिए, ठीक है। चलो अगर मैं बोलूं आपसे कि यार एक फंक्शन है आपके पास, एग्जांपल नंबर 68, यहाँ तक पहुंच गया मैं। Consider the function f of x ln x और x belongs to one comma e लिखा हुआ है। हम एल एन एक्स को बड़ा अच्छा जानते हैं इसलिए ज़्यादा इशू नहीं है। एक फंक्शन है आपके पास f of x equal to l n x है, अच्छा दिख रहा है आपको l n x, yes sir l n x दिख रहा है आपके सर, और बिलोंग्स टू कितना दिख रहा है वन कॉमा ई। अगर आपको थोड़ा बहुत भी याद होगा तो एल एन एक्स के बारे में तो बहुत अच्छे जानते हैं, यस सर बहुत अच्छे जानते हैं। चलो मान लेते हैं कि आप जानते ही हो एल एन एक्स के बारे में। इतना मेरे से पढ़ने वाले स्टूडेंट को तो एल एन एक्स को ऐसा बना देना चाहिए तुरंत कि सर एक्स इक्वल टू वन पे सर जीरो होगा सर, और even sir x equal to e पे एल एन ई की वैल्यू वन होती है सर, ये देखो वन भी बना दिया, और ये zero point zero x equal to one पे ये ये फंक्शन बन गया। This function अगर वन और ई के बीच में बात करूँ तो, तो कंटिन्यूस फंक्शन है, सभी लोग जानते हैं, और डिफरेंशिएबल भी है, इसमें तो कोई इशू भी नहीं है। अच्छा अगर मैं एक्स इक्वल टू जीरो पे बोलता कि क्या होगा तो फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है, इवन एक्स इक्वल टू जीरो पे डिफरेंशिएबल भी नहीं है, क्योंकि एल एन एक्स का वन बाई एक्स होता है और एक्स इक्वल टू जीरो पर नहीं है। तो लॉग नेचुरल जो होता है एल एन एक्स, ये कंटिन्यूस फंक्शन नहीं है एक्स इक्वल टू जीरो पे और डिफरेंशिएबल भी नहीं है। बट बट वन से लेके ई के बीच में, वन से लेके ई के बीच में तो कोई इशू ही नहीं है यार, यहाँ तो फंक्शन कंटिन्यूस भी और डिफरेंशिएबल भी है, तो कोई इशू ही नहीं है। तो एल एन एक्स आपके पास कंटिन्यूस भी होगा, तो अगर मैं बात करूं कि sir function f of x continuous है, कोई इशू नहीं है, f of x is continuous है, कंटिन्यूस है वन कॉमा ई में क्या इशू होगा, एफ ऑफ एक्स डिफरेंशिएबल है, वन कॉमा ई में। और अगर मैं बोलूं कि इसकी वैल्यू कि एफ ऑफ वन की वैल्यू एफ ऑफ वन मतलब L N one, L N one कितना होता है सर जीरो, और f of E L N E की वैल्यू सर वन सर, इसका मतलब है f of one is not equal to f of E, तो L M V T theorem is applicable, बिल्कुल सही है। सी की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है, find the value of C, find the value of C, तो ठीक है इस केस में हम फाइंड आउट कर लेते हैं। अब मेरे को पता है कि आपके पास एक टेंजेंट होगा, वो parallel to the this lining होगा जो वन और ई के बीच में जोड़ रहा है अपन, ठीक है। तो मैं लिख लेता हूँ, कोई बड़ी बात तो है नहीं। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू लिख लेता हूँ कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है सर, एल एन एक्स है, ठीक है। ओ एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या होगी सर, एफ डैश एक्स की वैल्यू होती है sir according to L M V T theorem f of B f of A, ये लाइन जोड़ने वाला जो लाइन ए बी जो लाइन है दो पॉइंट्स, और ये बी माइनस है। एफ ऑफ बी क्या था, आ, ये belongs to one comma E, तो एल एन ई कितना था, ये एफ ऑफ बी मतलब L N E minus L N one divide by E minus one, f dash x कितना होगा, वन बाई एक्स होगा। ये क्या है वैल्यू, एल एन ई की वैल्यू वन सर, और एल एन वन की value zero divide by E minus one, क्या आया एक्स की वैल्यू सर, एक्स की वैल्यू ई माइनस वन आ रहा है सर, और यही सी की वैल्यू होगी, this is सी इस पॉइंट पे एक्स मतलब वही सी की वैल्यू। अब इसी को कोई बोल देगा कि सर मेरे को एफ डैश सी लिखना है, तो कोई गलत थोड़ी है यार, वो तो पता ना जो एक्स निकाल रहे हैं वही सी है, वही तो निकाल रहे हैं अपन एक्स की वैल्यू, बार बार क्या सी लिखना है, लास्ट में लिख देंगे सी अपन। तो एफ डैश एक्स डिफरेंशिएट किया, L N one by x हुआ, f of B L N E हुआ, f of A L N one हुआ, एल एन वन जीरो होता है, एल एन ई वन होता है, ई माइनस वन हुआ, तो ये आ गया वन, एक्स उधर मल्टीप्लाई हुआ, ई, ई माइनस वन आ गया, यस आंसर आ गया, ओके। अब आपके पास एक पॉलिनोमियल दिया आपके पास second order is the quadratic equation, actually is the quadratic equation, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और x belongs to a comma b है, find the value of c such that LMVT theorem is satisfied. बोल दिया गया कि एलएमवीटी थ्योरम सेटिस्फाइड है। अगर एलएमवीटी थ्योरम सेटिस्फाइड बोल दिया गया है तो फिर तो हमको बात ही नहीं करना, बट फिर भी मेरे को पता है is the polynomial, is the quadratic equation, तो f of x is continuous है, कोई इशू नहीं sir, f of x is continuous है ना। अच्छा, कोई अगर इस पीपीटी को देख रहा है तो कुछ कुछ बातें पीपीटी में मैं तो बोलते जा रहा हूँ कि polynomial is always continuous function, अब इसमें तो लिखा नहीं f of x is continuous है, f of x is continuous है। अब क्या होता है कि कई बार वो समझ ही नहीं पाएगा कि यार ये लिख दे रहे पता नहीं, लेकिन मैं तो बोलते जा रहा हूँ। तो पीपीटी देखने का इसलिए बहुत ज्यादा फायदा नहीं होता, लोगों को पीपीटी चाहिए रहता है, बिना वीडियो की पीपीटी का करोगे क्या पता नहीं। तो f of x is continuous because is a polynomial, the quadratic equation, और डिफरेंशिएबल तो होगा, बिल्कुल होगा, कोई इशू ही नहीं है। तो f of x is differentiable है, डिफरेंशिएबल।
A comma B, ठीक है। अगर मैं बोल दूं कि एफ ऑफ बी की वैल्यू क्या होगी, तो एफ ऑफ बी की वैल्यू तो अलग होगी भाई, एफ ऑफ बी की वैल्यू एफ ऑफ ए के बराबर तो होगी नहीं, तो एक्स की वैल्यू बी अगर होगी तो पी बी स्क्वायर, हाँ क्यू बी प्लस आर है, और एफ ऑफ ए की वैल्यू क्या होगा, एफ ऑफ ए की value P A square Q A plus R होगी, this one. और जब सेटिस्फाइड बोल दिया है एल एम वी टी थ्योरम, तो बस मेरे को कंसेप्ट क्या करना है, कंसेप्ट मेरे को करना है ये है कि मेरे को लिखना है कि एल एम वी टी थ्योरम अगर सेटिस्फाइड कर रहा है तो F dash x equal to ये आपके पास हो गया स्लोप किसका, उस लाइन का, ए और बी को जोड़ने वाली लाइन का, और b minus a. F dash x क्या होगा, तो बोले डिफ्रेंशिएट कर लो, पी एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा टू पी एक्स, फिर, फिर क्या होगा क्यू एक्स का क्यू आ जाएगा, बस। एफ ऑफ बी कितना हो जाएगा, एफ ऑफ बी हो जाएगा आपके पास P B square plus Q B plus R. F of A कितना हो जाएगा P A square minus Q A minus R, और ये कितना हो जाएगा सर बी माइनस ए। ध्यान से देखा जाए इसमें तो आर कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। और ध्यान से देखा जाए तो पी के साथ कितना आ गया सर, पी के साथ आ गया sir B square minus A square, और क्यू के साथ, क्यू के साथ आ गया sir B minus A divide by B minus A. Sir अगर मैं इससे डिवाइड कर दूं तो क्या आएगा, बी माइनस ए से डिवाइड कर दूं तो पी के साथ आ जाएगा बी प्लस ए और इसके साथ आ जाएगा सर क्यू, बिल्कुल सही है। लेफ्ट साइड में क्या था सर, टू पी एक्स था प्लस क्यू था, बिल्कुल। तो क्या हुआ सर, हुआ ये कि क्यू क्यू कैंसिल आउट हो गया, पी पी कैंसिल आउट हो गया, तो सर एक्स की वैल्यू क्या है, तो एक्स की वैल्यू आ गया सर ए प्लस बी और इधर से डिवाइड बाई टू, ये एक्स की वैल्यू आ गई सर, और यही वैल्यू उस सी की वैल्यू है। इसका मतलब ये हुआ कि किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, किसी क्वाड्रेटिक जो इक्वेशंस होती है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो उसके बाउंड्रीज के पॉइंट होते हैं उनका जो एवरेज वैल्यू होता है वहां पे जरूर वो पॉइंट आएगा जिसमें कि उसका जो टेंजेंट होगा पैरेलल टू वो जो लाइन को जो ऐड करने वाला जो पॉइंट होगा, जो दो लाइन को ऐड कर रहा है उसके स्लोप के बराबर होगा ये। और अगर आपको पता चल जाए कि पी एक्स स्क्वायर पता है ऐसे आपके पास बनता है, एक्स इक्वल टू जीरो पे क्या आएगा, आर आएगा, और ये आपके पास फिगर, ये the figure P Q R की कोई भी वैल्यू आपके पास, ये ग्राफ है एक पैराबोला आपके पास जैसे दिख रहा the graph हमेशा एवरेज वैल्यू के बराबर आएगा ही, पी और क्यू की एवरेज वैल्यू के बराबर आएगा जो टेंजेंट होगा आपके पास, दो पॉइंट्स पे जो टेंजेंट होगा। तो जब आप रूट्स की वैल्यू जब फाइंड आउट करोगे तो रूट्स की वैल्यू निकल जाएगी आपके पास, दो पॉइंट्स पे आपके पास मिल जाएगा। इसका मतलब है कि सपोज करो ये दो पॉइंट्स है आपके पास, ये दो पॉइंट्स हैं, ये दो पॉइंट्स पे आप मिला दे रहे होंगे, इन दो पॉइंट्स पे ऐसा मिला दे रहे होंगे, ये दो पॉइंट्स ये हो गया आपके पास, ये हो गया आपके पास, ये दो पॉइंट्स, ये आपके पास है। अगर मैं पॉजिटिव पॉजिटिव वैल्यू बोलूँ तो यहाँ से यहाँ तक ऐड हो सकता है। एक्स की वैल्यू आपके पास कितना था, यहाँ पे आपके पास ए कॉमा बी था, अब ए और बी की वैल्यू तो लिखी नहीं है कि एक्स की ए की वैल्यू क्या आपके पास, तो एक्स इक्वल टू ए ये मान लेते हैं, x equal to B, A और बी पॉजिटिव हो गए तो लिखा नहीं है, तो ये आपके पास हो गया। अब इसके साथ जो टेंजेंट होगा ये आपके पास होगा this one, ये ये पैरेलल होगा इसके दोनों लाइन के पैरेलल। तो हम बोल रहे हैं कि इस पॉइंट पे जो वैल्यू होगा वो एवरेज वैल्यू के बराबर होगा, ये हमारा बोलने का मतलब है, ठीक है, ओके। तो ये ग्राफ है आपके पास। अच्छा, consider the function f of x equal to, अच्छा कभी भी अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया, अच्छा अभी पूरा जब आप खत्म होते तक lecture देखोगे, जब भी कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है और कोई भी आपके पास दो पॉइंट दिया और उसकी वैल्यू बोल रहा है आपके पास, तो पता है सॉल्यूशन ये बोलता है कि आपके पास c की value a plus b by two होगी, मतलब a plus b by two मतलब a की value eleven by two plus b की वैल्यू सेवनटीन बाई टू और ये टू, सत्रह और ग्यारह अट्ठाईस बटे दो मतलब फोर्टीन हो गया, डिवाइड बाई टू मतलब सात ही आंसर आएगा c की वैल्यू का। ये आंसर आ गया फ्रॉम the LMVT theorem, पक्का यही आंसर आएगा। अब आप पुट करना है तो सेवनटीन बाई टू पुट कर दो, इतना बड़ा कैलकुलेशन कर लो, सेवनटीन बाई टू फिर इलेवन बाई टू पुट कर लो एक्स जगह, दो चार मिनट के बाद जब सॉल्व करोगे तो आंसर will be same. इसका मतलब है this result is only valid for the quadratic equation, a और बी की वैल्यू कुछ भी हो तो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ये the quadratic equations अभी जो पढ़े थे अपन, अभी जो पढ़े थे, अभी हम सॉल्व किए ना यार, ये देखो सॉल्व किए पूरा, this one this important result ये, ठीक है। अब हम यहाँ पे आ गए कि consider the function f of x equal to one plus x log one plus x है और x belongs to zero comma one है, the value of c such that LMVT theorem is satisfied. तो कंटीन्यूअस फंक्शन होगा, log one plus x is the continuous function, one plus x is the continuous function, both are. इसका मतलब ये हुआ सर कि continuous into continuous is the continuous, सही, डिफरेंशिएबल है one plus x into differentiable, yes. वैसे तो जरूरत नहीं है सब बात करने की क्योंकि बोल दिया सेटिस्फाइड करेगा, बट फिर भी हम तो अपने कंसेप्ट की बात करेंगे, algebra of continuity, algebra of differentiability, yes we know that. हाँ, मैथ्स में कहीं पे भी लॉग वन प्लस एक्स लिखा है तो कभी कंफ्यूज मत होना कि लॉग वन प्लस एक्स लिखा है सर, मैथ्स में कहीं पे भी लॉग वन प्लस एक्स लिखा है ना, L N one plus x, it's always remember. ऐसा ना हो कि कुछ कुछ सोचना चालू कर दिए, क्योंकि अच्छा बाकी लोग नहीं सोचेंगे, एक इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल वाला सोच सकता है, बाकी कंप्यूटर साइंस हो, सिविल हो, मैकेनिकल है, वो नहीं सोचेंगे, वो तो वो जानते हैं एल एन नहीं लिखना है। इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल वाले अपनी जिंदगी में इतना ज़्यादा लॉग को यूज करते हैं कि उनको लगता है कि अपना वाला लॉग हो जाए बोला, तो वो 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 लोग प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं कई बार एक्स्ट्रा थॉट के कारण, ठीक है। It's always L N one plus x. अच्छा, वन एफ ऑफ एक्स की वैल्यू दी थी आपके पास और आपको बता दिया गया था। अब अगर मैं बोलूँ कि चलो ठीक है, फंक्शन के बारे में अगर हम बोल रहे हैं कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है, तो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू वन प्लस एक्स है और L N one plus x, log one plus x मतलब l n one plus x. और क्या वैल्यू था आपके पास sir? Zero comma one, zero comma one, this one. अब मेरे को पता फंक्शन इज कंटिन्यूअस डिफरेंशिएबल है। एफ ऑफ वन की वैल्यू कितना हो रहा है सर? एफ ऑफ वन की value one plus one, one plus one और l n one plus one. ध्यान देखा जाए तो टू एल एन टू आ रहा है, yes sir two L N two आ रहा है, बिल्कुल सही है। एफ ऑफ जीरो की वैल्यू, एफ ऑफ जीरो की वैल्यू वन प्लस जीरो और l n one plus zero, तो फाइनली आ गया एल एन वन और एल एन वन जीरो होता है, ठीक है। इसका मतलब है कि जैसे मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को अब एफ डैश एक्स करना है और f dash x equal to f of b minus f of a upon b minus a, is the L M V D theorem. F of b क्या हो गया? एफ ऑफ बी मतलब राइट वाला वन, एफ ऑफ वन मतलब f of one minus f of zero divide by one minus zero. F of one कितना हो गया? टू एल एन टू, और ये एफ ऑफ जीरो जीरो हो गया और वन माइनस जीरो, तो टू एल एन टू ही आ गया। एफ डैश एक्स कितना आएगा? F dash x one plus x और l n one plus x कितना हो गया sir? One upon one plus x, one upon one plus x आ गया, ठीक है। फिर sir l n one plus x, yes l n one plus x और वन प्लस एक्स का वन सर, ये इक्वल टू इधर कितना आ गया sir? Two L N two, two L N two. यहाँ से कितना आ रहा है sir? One plus x cancel out sir, तो कितना आ गया? वन सर, और ये l n one plus x इधर चला गया, तो l n one plus x ये equal to two L N two और माइनस वन, ये इतना हो गया। ध्यान से अगर देखा जाए तो टू एल एन टू को मैं एल एन टू का स्क्वायर लिख सकता हूँ, तो एल एन फोर, ये टू इधर चला गया, टू का स्क्वायर तो two, L N four minus one, minus one को मैं लिख सकता हूँ, ये एल एन फोर था और वन को क्या लिख सकता हूँ? एल एन ई लिख सकता हूँ। मतलब क्या हो गया, ध्यान से देखा जाए एल एन ई मतलब वन ही होता है कैलकुलेशन, तो थोड़ा मैथमेटिकल यूज किया कि L N one plus x था, क्योंकि इधर एल एन है ना, एल एन कैंसिल आउट करना जरूरी है, तो एल एन फोर किए माइनस जो वन था उसको क्या किए, L N four minus one को क्या किए, एल एन ई कर दिए। अब ये एल एन क्या हो गया पता, फोर बाई ई हो गया। अब ये एल एन से ये एल एन कैंसिल आउट, तो वन प्लस एक्स का आंसर फोर बाई ई, तो एक्स का answer four by E minus one, मतलब four minus E divide by E, और ये जो एक्स है यही सी है, ये एक्स है यही सी है, four minus E by E is the answer. ये four minus E by E, four minus E by E, B answer Bombay, ये आंसर आ गया आपको। कोई इशू नहीं।
अच्छा ये तो हम सॉल्व कर लिए, ठीक है, कैलकुलेशन डन। ये जेईई मेन 2020 का क्वेश्चन है, 2020 का जेई, आईआईटी जेई का। क्या बोला आपके पास, कुछ होता नहीं है आपके पास, बस हमको इतना स्मार्ट रहना है कि आईआईटी जेई बोलने से डरना, डरना नहीं है बस आपको। बोला कि the position of a moving car at a time t, अगर मैं पोजीशन की बात करूं, एक मूविंग कार है टाइम टी पे गिवन है f of t equal to A t square plus B t plus c, ये आपके पास जो दिख रहा है पोजीशन आपके पास दी टी ग्रेटर देन जीरो, टाइम तो है, where A B C are the real number greater than one, ठीक है भाई, पॉजिटिव वैल्यू एबीसी की value. Then the average speed of the car over the interval t1 t2 is attained at the point. The average speed of the car over the interval. जब मैं बात करता हूँ आपके पास की, जब मैं एवरेज स्पीड की बात करता हूँ तो मेरे को पोजीशन दी गई है आपके पास, तो स्पीड मतलब वेलोसिटी, एवरेज स्पीड मतलब वेलोसिटी, तो वेलोसिटी मतलब क्या होता है, जब मैं बोल देता हूँ कि डेरिवेटिव ऑफ पोजीशन आपके पास, तो पोजीशन अगर हमारे पास है तो d by d t f t क्या होगा, d by d t f t, that means velocity होगा। The derivative of position is the f dash t, और इसी को आप बोलोगे वेलोसिटी, इसी को आप बोलोगे वेलोसिटी। अब आपके पास बोला कि then the average speed of the car over the interval is attained at the point. तो अब अगर मैं बात कर रहा हूँ आपके पास, तो फंक्शंस की अगर बात की जाए कि यार देखो ये फंक्शन दिया है आपके पास टी ग्रेटर देन जीरो पे दिया है, average speed of the car over the interval, तो कभी कभी हमको क्लिक नहीं करता है कि क्वेश्चन किस पे बेस्ड है। अगर मैं टी वन और टी टू पुट कर दूं तो टी टू पुट करूंगा, टी वन पुट करूंगा, तो क्वेश्चन आपके पास इस बात पे बेस्ड है कि ये हमसे पूछा गया है। अगर ये हमसे पूछा गया है, इसका मतलब पता आपके पास क्या पूछा गया, इसका मतलब है कि हमसे ये पूछा गया है कि यार पता है आपके पास f dash t is equal to f of t two minus f of t one divide by t two minus t one. ये पोजीशन है, this one is the position, position difference, difference in position, difference in position, differentiation नहीं, difference in position divide by difference in time, तो क्या हो गया, वेलोसिटी हो गया। ये एफ डैश टी, इसकी बात की गई है। अभी हम थोड़ी देर पहले देखें कि अगर मेरे पास एक फंक्शन क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के फॉर्म में दिया गया, A t square plus B t plus c था ना, हाँ ये पता आपके पास, तो t belongs to t one comma t two है, तो पता आपके पास जो वैल्यू आएगी आपके पास ये इस टी नॉट की वैल्यू, ये ये जो टी नॉट की वैल्यू आएगी जिसको आप सी भी बोलते हैं, the average value a plus b by two, t one plus t two divide by two, this one, ये this is the value. तो आंसर आपके पास पता है। अच्छा आप सॉल्व भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि सॉल्व नहीं कर सकते। अभी मैं क्या करूंगा, f of t two put करूंगा पूरा का पूरा इसमें, एफ ऑफ टी टू जैसे पुट किया था पी वाले में, फिर टी टू पुट करूंगा, फिर टी वन पुट करूंगा, फिर वो सी वाला कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर इसमें a square minus b square बनेगा, t two minus t one से डिवाइड कर दूंगा, आंसर will be this. अभी तो सॉल्व किए थे हम लोग, तो ये आंसर आपके पास आ जाएगा।
ये तो वो पॉइंट आपके पास जिस पे अटेन करेगा, तो the position of a moving car at a time t, जो पोजीशन है आपके पास एक कार की वो एक टाइम के साथ आपके पास गिवन एक पैराबोला फंक्शन दिया है, और फिर बोल दिया गया कि average speed of the car over the interval is attains at the point. जब वो एवरेज स्पीड आपके पास अटेन कर लेगा तो उस पॉइंट पे क्या होगा, इसका मतलब है कि वही आपके पास उस, इसका मतलब है कि उसी पॉइंट पे जहां पे हम बोलते हैं कि टेंजेंट जो होगा आपके पास वो parallel to that particular point, दोनों पॉइंट्स पे अगर मैं कनेक्ट कर दूंगा तो दोनों पॉइंट्स को, ठीक है। तो इसका मतलब यही हुआ आपके पास फंक्शंस की बात की। जब हम फंक्शंस की बात करते हैं this one, ये यहाँ से आपके पास टी वन है, ये आपके पास टाइम टी वन था, ये आपके पास T two time, this one. ये अगर मैं बोलूँ कि इस पॉइंट को मैं ऐसा ऐड कर दिया, ये this one. अब आपके पास बोला गया कि ये जो फंक्शन है पैराबोलिक फंक्शन था आपके पास, और बोला गया कि अटेन आपके पास एवरेज स्पीड आपके पास अटेन क्या कर रहा है, तो this this the point, ये ये the T not, ये इस पॉइंट पे आपको वैल्यू बताना था, तो एवरेज वैल्यू टी वन और टी टू बाई टू, ठीक है। तो ये आपके पास ये ये आपके पास ये अटेन ये मैक्सिमम वैल्यू तो गया, उसके बाद फिर ऐसा आपके पास होते जा रहा, तो ये आपके पास जो एवरेज स्पीड होगा आपके पास that means the average value इस जगह पे, तो ठीक है। तो जैसे मैं एवरेज स्पीड की बात करूं तो एवरेज स्पीड की जब हम बात करते हैं तो हम बोल सकते हैं कि एवरेज स्पीड जो होगा अगर इस इंटरवल पे कवर करना that means the velocity, तो डेरिवेटिव आपके पास, तो डेरिवेटिव आपके पास कब अटेन करेगा, this value is the constant value, ठीक। तो इस टाइप के कभी कभी ज्योमेट्रिकल सिग्निफिकेंस पे बेस्ड भी क्वेश्चन रहता है। आईआईटी का क्वेश्चन लिया मैं एक, तो T one plus T two by two, और थॉट ये था कि आपके पास ये ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है बड़ा ही फेमस है, लोग लेते हैं, is the very very important. और यहाँ पे ध्यान रखना कि अगर ये क्वेश्चन आपको ऐसा गेट में भी आ सकता है, तो अगर ऐसा गेट में भी आता है तो that means we will consider this the average value of the both points actually T one and T two, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। एफ ऑफ टी था और ये टी था। The value of c prescribed by the LMVT theorem when f of x equal to x square minus 4, और आपको पता है कि this function is continuous, this function is differentiable, और मेरे को फाइंड वैल्यू भी निकालना। और जब ऑप्शन दिए सब कुछ, इसका मतलब ये कि एलएमवीडी थ्योरम वैलिड होगा, नहीं तो फिर ऑप्शंस कैसे आते हैं, not valid भी दिया रहता है और वैसे भी बताएं this function is continuous, this function is differentiable. तो अगर मैं बोलूँ कि सीधे अगर मेरे को सॉल्यूशन स्टार्ट करना है तो मैं डायरेक्ट बात कर सकता हूँ कि यार सॉल्यूशन अगर मेरे को स्टार्ट करना है तो मैं सीधे ही बात करूँ क्या कि एफ ऑफ बी मतलब एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितना है, एफ ऑफ थ्री की वैल्यू तो under root nine minus four तो रूट फाइव है बोले, ठीक है भैया। एफ ऑफ ए की वैल्यू कितना है तो बोले एफ ऑफ वन की वैल्यू कितना है, नहीं सॉरी टू की वैल्यू कितना है, तो टू की वैल्यू कितना हो गया, फोर माइनस फोर, तो जीरो। ये दोनों वैल्यू सेम नहीं है, तो f of b is not equal to f of a और f of b is not equal to f of a, that means we can apply LMVT theorem. जब मैं एलएमवीडी थ्योरम अप्लाई कर रहा हूँ, under root x square minus four है, तो ठीक है लिख लेता हूँ मैं कि मेरे पास फंक्शंस क्या है। फंक्शंस है मेरे पास under root x square minus four. जी क्या क्या था आपके पास वैल्यू, टू कॉमा थ्री, यही था आपके पास, यस सर, टू कॉमा थ्री। अब मैं बोल रहा हूँ कि ठीक है, मेरे को तो कुछ सिंपली सॉल्व करना है, f dash x equal to f of b minus f of a divide by b minus a, f of three minus f of two divide by three minus two. Normally ऐसा रेंज दिया रहता है जिसके कारण नीचे का वैल्यू वन आ जाए। एफ डैश एक्स कितना होगा, one upon two under root x square minus four into x square minus four का two x minus zero, four का जीरो। डिफरेंशिएशन आपको आना चाहिए भाई। एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितना था, root five, f of two की वैल्यू कितना था, जीरो, और ये वन था, तो एक्चुअली तो रूट फाइव ही बचा। यस, ये कितना हो गया, ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, लेकिन ऊपर एक्स बचा ही है, x upon under root x square minus four बचा है, और यहाँ क्या बचा है, यहाँ बचा है रूट फाइव। चेक करना आपके पास, yes sir, two x square minus four बचा था और टू एक्स था, टू से टू कैंसिल आउट हो गया। ठीक है, अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर कर लूँ तो ये आ गया आपके पास एक्स स्क्वायर, ये आ गया x square minus four equal to five, तो कितना हो गया five x square minus twenty equal to x square. ये तो कितना हो गया four x square equal to twenty, तो एक्स की वैल्यू आ रहा है प्लस माइनस रूट फाइव, और प्लस माइनस रूट फाइव में टू कॉमा थ्री में, टू कॉमा थ्री में सी की वैल्यू कितना हो सकता है, c equal to root five. क्या सी की वैल्यू माइनस रूट फाइव हो सकता है? नहीं, सी की वैल्यू ये नहीं हो सकती, c equal to root five is the answer. ये देखो डिफरेंशिएट कर लिए, रूट फाइव आपके पास, ये दिया B answer Bombay, simply solve हो गया रूट फाइव। ये तो ऐसे क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते हैं आराम से। ये 2015 आईआईटी कानपुर का क्वेश्चन, अब गेट के क्वेश्चन में ले लेता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर 110 पे पहुंच गया, मतलब मैं Calculus का 110 क्वेश्चन करा चुका हूँ, Calculus के 110 क्वेश्चन करा चुका हूँ। और आ, अगर मैं बोलूँ कि एग्जाम्पल कितने करा चुका हूँ, 73 करा चुका हूँ Calculus में, तो 110 और 73, 183 क्वेश्चन सॉल्व करा चुका हूँ मैं इस Calculus वाले चैप्टर में। एक फंक्शन दिया 2015 के क्वेश्चन की बात करते हैं कि एक फंक्शन है f of x one minus x square plus x cube. अरे सर ये तो पॉलिनोमियल है, बिल्कुल, is the function is continuous, बिल्कुल बिंदास से, this function is continuous, this function is differentiable. तो ये हमारा कंसेप्ट है कि this function is continuous, yes sir, this function is differentiable, yes sir. क्या इशू है, इतना तो आपको आ ही गया है। Is defined in the closed interval minus one to one. The value of x in the open interval minus one to one for which the mean value theorem. आपको पता है जो c होता है ये फंक्शन डिफाइंड है क्लोज इंटरवल में, ऐसे ही होता है। और जो सी होता है आपके पास वो बिलोंग्स टू यही जो क्लोज इंटरवल होता है, इस ओपन इंटरवल के मिडिल में कोई वैल्यू होती है, इसका मतलब बाउंड्रीज पे वैल्यू नहीं हो सकती, for which mean value theorem is satisfied. अच्छा ये नहीं बताया कि which mean value theorem, ये बोला कि mean value theorem is satisfied, but Rolle's है या लैग्रांज Mean value theorem है, ये नहीं बताया। फंक्शन is continuous और डिफरेंशिएबल है। अब मेरे को क्या करना है, एफ ऑफ एक्स को अगर मैं देख लूँ तो मेरे को बोलना है कि ये किस पॉइंट पे दिया था सर, माइनस वन टू वन दिया था, माइनस वन टू वन। तो बस मेरे को चेक क्या करना है, मेरे को चेक करना है कि यार एफ ऑफ वन कितना है। एफ ऑफ वन पे चेक कर लो तो वन माइनस वन का स्क्वायर वन प्लस वन का क्यूब वन, कैंसिल आउट वन आ गया। F of minus one check करना है तो वन माइनस माइनस वन का होल स्क्वायर तो वन आ गया, और माइनस वन का क्यूब तो माइनस वन आ गया। कितना आंसर आ रहा है, बोले माइनस वन। तो f of one is not equal to f of minus one, और कंटिन्यूस और डिफरेंशिएबल तो था, इसका मतलब L M V T theorem is applicable. Yes sir, L M V T theorem is applicable, यही बात है। अगर L M V T theorem applicable है तो फिर क्या हुआ, L M V T theorem अगर अप्लीकेबल है तो f dash x equal to हो गया f of b minus f of a upon b minus a. F dash x की वैल्यू कितना हो गया, वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स और एक्स क्यूब का थ्री एक्स स्क्वायर, बिल्कुल सही। एफ ऑफ बी की वैल्यू कितना हो गया, एफ ऑफ वन की वैल्यू, राइट वाली वैल्यू, ये बी है, ये ए होता है, तो बी की वैल्यू कितना हो गया वन, एफ ऑफ ए की वैल्यू माइनस वन, तो ये टू आ गया, बी की वैल्यू वन, ए की वैल्यू माइनस वन, तो टू बाई टू आ रहा है ये, तो ये वन हो गया, अच्छी बात है। तो पता फंक्शन कितना हो गया, three x square minus two x minus one equal to zero, one को इधर ला लो, तो मेरे पास इक्वेशन क्या बची, ध्यान देखो, three x square plus two x minus one equal to zero, check कर लेना एक बार। यस माइनस टू एक्स है सर, माइनस टू एक्स है, x square minus two x है, तो अब एक्स की वैल्यू निकाल रहे तो माइनस बी के तो टू आ गया, प्लस माइनस बी स्क्वायर के तो फोर आ गया, माइनस फोर ए सी की है तो कितना आ रहा है, प्लस ट्वेल्व आ रहा है, डिवाइड बाई टू ए किए तो टू इंटू थ्री सिक्स आ गया, तो एक्स की वैल्यू कितना आ रहा है, two plus minus under root sixteen four आ गया, डिवाइड बाई सिक्स आ गया, इसका मतलब एक्स की वैल्यू आ गया आपके पास two plus four by six और two minus four by six, मतलब एक्स की दो वैल्यू आ गई, सिक्स बाई सिक्स आ रहा है मतलब वन, और ये आ रहा है minus two by six minus one by three. मेरे पास रेंज कितना दिया था, x belongs to minus one comma one था, बट c belongs to क्या होता है, open interval minus one to one. C की वैल्यू वन इक्वल टू पॉसिबल है क्या, c की वैल्यू वन नहीं पॉसिबल है क्योंकि ये ओपन इंटरवल के अंदर है, और c की value minus one by three possible है, yes sir, minus one by three इसके बीच में आएगा, तो c equal to minus one by three is the answer, c equal to minus one by three equal to answer. ये देखो minus one by three B Bombay, minus one by three is the answer. ये दो हज़ार पंद्रह आई I T Kanpur का क्वेश्चन था, सॉल्व हो गया आराम से, कोई इशू नहीं है।
अब आपके पास दिया था 1994 में f of b minus f of a b minus a f dash zeta f of x इतना है, तो बता the value of zeta की वैल्यू बताना है। जीटा, जीटा कंट्रोल सिस्टम में जीटा डैम्पिंग रेशो के लिए ऐसा यूज करते थे। ये मान लो कि कोई सिंबल है, अब इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल आयन वाली जीटा बोलते हैं इसको। In the mean value theorem f of b minus f of a b minus a f dash zeta की वैल्यू आपके पास ये है। तो अगर मैं ध्यान से देखूं कि गिवन क्या है, गिवन ये है, ये आपके पास बी माइनस ए इंटू था ही है, ये गलत लिखा था यहाँ पे, ये एफ डैश जीटा मल्टीप्लाई है, तो एफ डैश जीटा की वैल्यू कितनी है sir, f of b minus f of a upon b minus a. तो सर ये तो वही बात हो गई कि जीटा की वैल्यू निकालना है। अगर मैं जीटा की वैल्यू बताऊं, बात करूं तो जीटा मतलब वही सी, और सी मतलब किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, पता है इसका आंसर क्या होता है सर? इसका आंसर सर पता है sir, a plus b by two होता है, बिल्कुल सही, a plus b by two sir average value होता है सर किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, तो a plus b by two ये आंसर। अच्छा अगर मैं सॉल्व करने जाता तो मैं पूरा पुट करता, ऐसा नहीं कि सॉल्व नहीं, एफ ऑफ बी पुट करता, फिर एफ ऑफ बी में मैं पूरा का पूरा फंक्शन के अंदर पुट करता, a x square plus b x plus c में बी पुट करता पहले, a b square plus b b plus c, फिर ए पुट करता तो a square b a plus c, और फिर डिफरेंस करता, सी कैंसिल आउट होता, फिर कॉमन लेता, फिर बी माइनस ए से डिवाइड करता, answer will be average value b plus a by two, answer आ गया सिंपल। 2018 iit Guwahati का क्वेश्चन था, थोड़ा डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन इसलिए था कि according to mean value theorem for a continuous function f of x, बोल दिया कंटिन्यूअस फंक्शन है, in the interval a comma b there exist a value zeta in this interval. अब बोला है जीटा की वैल्यू आपके पास एग्जिस्ट करती है इस इंटरवल में such that f of x d x is, इसकी वैल्यू आपके पास दी हुई है। ये थोड़ा डिफरेंट टाइप का था कि एक इंटीग्रेशन दिया एक a to b f of x d x, और फिर ऐसा आपके पास ऑप्शन दिया, ठीक है, ये देखो ध्यान से। तो अगर मैं बोलूँ कि यार मेरे पास अगर जीटा आपके पास एग्जिस्ट करता है तो function f dash zeta equal to कितना हो गया sir, f of b minus f of a upon b minus a, ये according to L M V T theorem. Yes sir, according to L M V T theorem, ये तो हम जानते हैं L M V T theorem से ये होता ही है। यस सर। अब मेरे पास जो फंक्शन दिया है तो एफ डैश जीटा की वैल्यू होती है, मेरे को बोला गया है कि वो ए से b f of x d x की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना है। मेरे पास फंक्शन दिया गया है ए से b f of x d x. अब सोचो इसकी वैल्यू आपके पास फाइंड आउट करना है, इसकी वैल्यू क्या होगी? इसकी वैल्यू होगी एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन, सपोज करो जी ऑफ एक्स होता है तो जी ऑफ एक्स हो गया एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन, लिमिट पुट कर दिए हम लोग ए टू बी, तो g of b minus g of a हो गया। या आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन हो गया तो एफ ऑफ आई एक्स लिख दो आप, ये इंटीग्रेट हो गया एफ ऑफ एक्स, और फिर लिमिट पुट कर दिए अपन बी टू ए, तो ये जो एफ ऑफ आई है इंटीग्रेशन के बाद ये b minus f of I और ये ए, एक ही बात है, ऊपर लिखो चाहे ऐसा लिखो, दो में से कुछ भी यूज कर सकता हूँ मैं, ऊपर वाला है नीचे वाला। अब हमारे पास है क्या देखना पड़ेगा, this one, कुछ भी लिखो, ये लिखो ये लिखो।
इतना ही क्लियर है हमको। ये आई मतलब इंटीग्रेशन, इस फंक्शन का इंटीग्रेशन करेंगे, एफ ऑफ एक्स जो भी फंक्शन हो, साइन होगा तो कॉस एक्स आ जाता है इंटीग्रेशन के बाद, तो आई लिख दिया मतलब इंटीग्रेशन इस फंक्शन का, फिर लिमिट पुट कर दी। अच्छा हमारे पास तो वो दिया हुआ है, हमारे पास तो f of b minus f of a, जबकि हमारे पास तो इंटीग्रेशन की बात है। यहाँ पे ध्यान से देखो ना, ये वाली वैल्यू यहाँ पे नहीं है, it's not equal, ये इंटीग्रेशन के बाद वैल्यू फंक्शंस के लिए, ये नॉर्मल वैल्यू है। अच्छा ये एफ ऑफ एक्स की वैल्यू थी, बस पॉइंट पुट कर दिया हम, स्लोप की वैल्यू थी ना, तो बी और ए की वैल्यू पुट की है। अगर मैं इस फंक्शंस को अगर मैं बोल दूं कि मैं इसका इंटीग्रेशन ले लूं, मतलब एफ डैश जीटा, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ था, और ये एफ ऑफ बी है minus f of a, actually functions की वैल्यू है, और ये बी माइनस है। ध्यान से अगर देखा जाए तो ये क्या था, एफ ऑफ एक्स था और x equal to b minus f of x था और एक्स इक्वल टू ए, यही तो था। तो x equal to b put किया तो एफ बी आ गया, एफ ए आ गया और बी माइनस ए, ये तो कांस्टेंट वैल्यू is the f dash zeta. अगर मैं दोनों साइड इंटीग्रेशन ले लूँ तो क्या होगा, अगर मैं दोनों साइड इंटीग्रेशन ले लूँ ये, तो पता क्या होगा, एफ ऑफ जीटा होगा, इंटीग्रेशन ले लिया, इस एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन ले लूंगा तो क्या होगा, एफ आई एक्स हो जाएगा, ये देखो इंटीग्रेशन हो गया, और x equal to b, yes sir, minus f I, integration कर रहा हूं मैं, और एक्स इक्वल टू ए, और ये तो कांस्टेंट है, इस फंक्शन के साथ ही कांस्टेंट है। अगर मैं एक्स बाई टू का इंटीग्रेशन करूंगा तो एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा ना, और एक्स बाई टू का तो एक्स स्क्वायर बाई टू और डिवाइड बाई टू तो रहेगा, तो इसमें कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो कांस्टेंट वैल्यू इस फंक्शन के साथ में। अच्छा ध्यान से देखा जाए तो क्या हुआ, एफ डे एफ जीटा की वैल्यू इंटीग्रेशन के बाद पता ऊपर वाला क्या आ गया, एफ आई बी, हाँ, minus f I a divide by b minus है, तो पता इसकी वैल्यू क्या आ रही, f I b minus f I a की वैल्यू कितने आ रही। अच्छा ये value b minus a multiply होगा, एफ जीटा से बी माइनस ए मल्टीप्लाई हो जाएगा, this is the answer. F zeta से बी माइनस ए मल्टीप्लाई हो जाएगा, एफ जीटा से बी माइनस ए मल्टीप्लाई हो गया। तो ऐसे क्वेश्चन एकदम से कभी कभी क्लिक नहीं करते कि यार ये क्या बोल रहा है यार, ऐसा तो हम नहीं देखते थे, ये तो इंटीग्रेशन आ गया, कुछ भी नहीं है, उस फंक्शन को इंटीग्रेट कर लो, अलग फंक्शन बना लो, या तो आई लिख दो। जैसे मैं दो में से कुछ भी तरीका यूज कर सकता था, मैं बोला चलो आई लिख लेते हैं। फिर मैं देखा कि यार ऑलरेडी we know that, तो जो we know that है वो ऊपर का जो है और ये है वो सेम नहीं है, इंटीग्रेशन की बात का रिजल्ट है वो नॉर्मल है। तो कैसे आया था एफ ऑफ बी, कैसे आता है, एफ ऑफ एक्स में जब बी पुट करते, एफ ऑफ एक्स में ए पुट करते, तो एफ ऑफ एक्स में जब बी पुट करते और एफ ऑफ एक्स में जब ए पुट करते तब आता, तो फंक्शन ही है ना तो, बट वैल्यू पुट करने के बाद वैल्यू दिख रहा है आपको। मैं इस फंक्शन को इंटीग्रेट किया, बाद में जो वैल्यू पुट करते थे वो बाद में पुट किया, तो ठीक है, फिर तो कंपेयर हो गया, आंसर आ गया। 2021 आईआईटी बॉम्बे, क्या आपके पास 2021 आईआईटी बॉम्बे का कि एफ ऑफ एक्स एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया है, x square minus two x plus two, be a continuous function of defined on the interval one comma three और point at which the tangent of f. अच्छा ये अच्छे से दिखना चाहिए कि the point x at which the tangent of f of x become parallel to the straight line joining f of one और एफ ऑफ थ्री, ये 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 parallel to the straight line, ये x square minus two x plus two और एफ ऑफ वन और एफ ऑफ थ्री, वन और थ्री को जो लाइन जोड़ रही है, तो बताओ आपके पास उस एक्स की वैल्यू जो कि टेंजेंट पैरेलल है। यार अगर कोई बहुत स्मार्ट है तो बोलेगा एक्स की वैल्यू सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन में सर ये वैल्यू होती है एक्स की value a plus b by two, a की वैल्यू कितना है वन, बी की वैल्यू कितना है three, divide by two, four by two, answer is two. बिना कुछ किए आंसर टू आ जाएगा उसका, ये बिना कुछ किए उसका आंसर टू आ जाएगा। दिख रहा है आपके पास, ये देखो नहीं आ गया, आ गया आपके पास आंसर। तो एक्स स्क्वायर माइनस थ्री एक्स है, अगर हमको नहीं पता होता तो क्या करते हैं, अच्छा नहीं पता होता तो हम बोलते हैं दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस, नहीं पता होता तो हमारे पास पॉइंट्स है बहुत सारे कि दिस फंक्शन इज कंटिन्यूअस है, yes sir, this function is differentiable है, यस सर। फिर हम बोलते हैं कि इस फंक्शन की वैल्यू एफ ऑफ थ्री पे, एफ ऑफ थ्री पे कितना है nine minus six plus two, ऐसे ही है, हाँ, तो इलेवन और सिक्स फाइव आ गया। एफ ऑफ वन पे कितना है, तो एफ ऑफ वन पे one minus two plus two, तो यह था वन। एफ ऑफ, और हम बोल देते कि ये फंक्शन है आपके पास, ये ये आपको लिखना है तो आप ऐसा लिख लो, ऐसा पॉइंट्स बना लो, ये आपके पास है, ये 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 कितना है, ये वन है, ये कितना है थ्री है, वन पे फाइव था, इस पॉइंट को ऐड कर दो, यही आपके पास है एफ ऑफ वन और एफ ऑफ बी, ये ए और बी पॉइंट ले लिए। ये वन पे वैल्यू कितना है, वन पे वैल्यू है सर वन, और थ्री पे वैल्यू कितना है फाइव, ये फाइव वैल्यू है, ये ये फाइव वैल्यू है, ये एफ ऑफ एक्स है। और हम यही तो कंसेप्ट की बात करते हैं कि आपको बस पता रहे कि यहाँ पे आपके पास एक पॉइंट्स होगा, ये टेंजेंट पैरेलल होगा, ये ये इसके एवरेज वैल्यू के बराबर होता है टू के बराबर, ये टेंजेंट पैरेलल टू दिस, ये एफ ऑफ वन लाइन है और ये एफ ऑफ थ्री लाइन है, यही बोला था क्वेश्चन में। अब अगर मेरे को नहीं पता होता तो मैं भी सॉल्व करता और वैल्यू पुट करता कि देखो सर एफ डैश एक्स कितना होता, फिर मैं वैल्यू ऐसा सॉल्व करता। आपको ऐसा नहीं कि सॉल्व नहीं कर सकते, ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है कि कल आपको याद नहीं आया तो आप बोले कि सर मेरे को सर वो आप कंसेप्ट बताए थे वो याद नहीं आ रहा, उसमें थोड़ी कुछ है यार, एक्स स्क्वायर माइनस कितना है टू एक्स प्लस टू है, ये सॉल्व भी कर देता हूँ मैं कि f dash x equal to क्या होता है, f dash x equal to f of b f of three minus f of a f of one divide by three minus one है। एफ डैश एक्स करोगे तो कितना आ जाएगा टू एक्स माइनस कितना आ जाएगा टू आ जाएगा। एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितना था फाइव था, एफ ऑफ वन की वैल्यू कितना था, एफ ऑफ वन की वैल्यू वन था, ये थ्री माइनस वन है तो ये फोर डिवाइड बाई टू है, ये टू आ गया।
ये टू आ गया आपके पास, तो ये टू एक्स है और ये टू टू गया तो फोर आ गया, और एक्स के लिए कितना आ रहा है टू आ गया। देखो ये सॉल्व करने के बाद टू आया, मैं बोल रहा हूँ सॉल्व करने के बाद पूरा टू आया, मैं तो बता दिया था कि answer A plus B by two आएगा। तो ये is very very important result, this one is very very important कि आप अगर मेरे से पढ़ रहे हो तो आपको बहुत अच्छे तरीके से यूज करना है फास्ट मोड में, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक हमेशा देखने को मिलते रहता है, आईआईटी का पेपर आप दे रहे हो, गेट का पेपर दे रहे हो, क्वाड्रेटिक देखने को मिलता है, यस, तो इसका एडवांटेज लेंगे अपन। अब ये 1995 का क्वेश्चन था, आईआईटी कानपुर का क्वेश्चन, और इवन ये बहुत ही वेरी गुड क्वेश्चन था, ये तो वेरी गुड। हो सकता है आपके किसी के कॉपी में अवेलेबल ना हो ये क्वेश्चन, हो भी सकता है, बट चांसेस कम है, क्योंकि ये क्वेश्चन बड़ा थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था, मैथमेटिकली बड़ा अच्छा क्वेश्चन था। बोला कि एफ ऑफ जीरो दे दिया टू है, ठीक है भैया, एफ डैश एक्स दे दिया one upon five minus x square, मतलब डिफरेंशिएशन दे दिया, और the lower and upper bound of f of one estimated by the mean value theorem, बता दिया Mean value theorem के थ्रू एफ ऑफ वन की अपर और लोअर बाउंड की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करना। तो देखने से क्लिक नहीं करता कि क्या करें। देखिए अब आपके पास अगर मैं बोल रहा हूँ कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू टू है और एफ ऑफ वन से आपके पास और एफ डैश एक्स की वैल्यू आपके पास फाइव माइनस एक्स स्क्वायर है, तो कंसेप्ट ये कहता है कि L M V T theorem continuous function सब तो अपने आप ही हो जाएगा। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या होगी सर? एफ डैश एक्स की वैल्यू होगी एफ ऑफ बी मतलब one minus f of zero बिल्कुल, और b minus a. F dash x की वैल्यू गिवन है भाई one upon five minus x square, f of one ही नहीं पता और एफ ऑफ जीरो की वैल्यू दी है टू और ये है वन माइनस जीरो तो वन, तो f of one minus two आ गया। एफ ऑफ वन पता नहीं है और पता आपके पास ये डिफरेंशिएशन की वैल्यू है, इसका मतलब है एक्स की जगह सी, तो ये सी आपके पास कोई वैल्यू होती है एक्स इक्वल टू सी जो हम निकालते हैं। अब यहाँ निकाल क्यों नहीं पा रहे? क्योंकि यहाँ पे इस फंक्शन की वैल्यू नहीं दी गई है। F of one minus two आ गया, इतना आ गया। अब यहीं पे आप अटक जाओगे, यहीं पे आप अटक गए कि one upon five minus x square, क्योंकि डेरिवेटिव की वैल्यू दी गई है। तो मैं बोल रहा हूँ कि आसान नहीं होता, और मेरे को पता है कि सी जो होगा, सी की वैल्यू किसके बीच में होगी, सी बिलोंग्स टू जीरो और वन, तो जीरो कॉमा वन, यहाँ से एफ ऑफ जीरो है ये, ये जो दिया था आपको, और ये एफ ऑफ वन है जो आपको निकालना है, इसका अपर और लोअर बाउंड वैल्यू निकालना है, तो c belongs to zero comma one है, ठीक है भैया। तो नॉर्मली ये क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है, कभी डेरिवेटिव आपको दिया नहीं रहता, आपको हमेशा जो बोलता है वो नहीं दिया था, 1995 की बात है। तो ये क्वेश्चन हो सकता है, ऐसे क्वेश्चन कई बार हमारे कॉपी में रहते नहीं है, टीचर को लेना चाहिए, कई बार टीचर नहीं लेता ऐसे क्वेश्चन, क्योंकि कुछ टफ क्वेश्चन को लोग छोड़ देते हैं। कौन इतना, मतलब इतना इतना घुसना कौन चाहता है, मतलब सब अपनी जिंदगी जीना चाहते हैं, कोई इतना घुस घुस के ऐसा नहीं हो सकता अपनी जिंदगी दाव पे लगा दे, अपनी अपनी पर्सनल लाइफ दाव पे लगा दे, इंटरटेनमेंट खत्म कर दे और बैठा हुआ है। मतलब वो आईआईटी के जैसे प्रोफेसर साइकिल से चलते हैं, अपना रिसर्च करते हैं, मतलब रात रात भर पढ़ते हैं। ऐसे नॉर्मल आज के डेट के जो मॉडर्न टीचर है वो उतना मेहनत करने पे बिलीव नहीं करते, उनको अपनी हाई फाइव लाइफ चाहिए, उनको चाहिए कि मस्त लाइफ हो। वो उतना मतलब लाइफ अच्छी जीने में कोई इशू नहीं है, लेकिन उतना पढ़ने पे बिलीव नहीं करते। ऐसे पूरे टीचर नहीं, लेकिन फिर भी 99% लोग ऐसा नहीं करते। उनको लगता है कि मजेदार लाइफ भी तो जीना है ना, तो इसलिए बहुत सारी कुछ कुछ बातें। अच्छा, स्टूडेंट भी इतना इंटरेस्ट नहीं लेता। स्टूडेंट अगर पीछे पड़ जाए कि सर ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन, तो स्टूडेंट भी नहीं लेता। स्टूडेंट को तो जितना मिले उतना नहीं पढ़ पाता वो, तो वो कहाँ से पता करेगा कि क्या आता था और क्या नहीं आता था। तो ठीक है, तो सब बात बराबर है, स्टूडेंट भी वैसे ही है, टीचर भी वैसे ही है, तो सब चलता है। तो अभी आपके पास ये था। अब क्वेश्चन यहाँ पे अटक गया कि अब सर कैसे करें, एफ ऑफ वन की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करें, इसका लोअर और अपर बाउंड वैल्यू। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बनने के चांसेस कम होते हैं। और मान लो कि ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ गया और आपको नहीं बन रहा तो कोई इशू नहीं है। ऐसा तो हो नहीं सकता कि कोई भी सब्जेक्ट के हर क्वेश्चन कोई भी बना लेगा, इंक्लूडिंग ए I R one भी हो तो भी क्या होता है, इट्स ओके। अब अच्छा कंसेप्ट क्या था आपके पास कि सी की वैल्यू जीरो से वन के बीच में, ठीक है, सी की वैल्यू जो है वो जीरो से वन के बीच में, जीरो वन के बीच में हो सकता है सी की वैल्यू, यस सर। अब आपके पास सी की वैल्यू जीरो से वन के बीच में, तो सी स्क्वायर कितना होगा, जीरो का स्क्वायर और वन का स्क्वायर, तो सर जीरो से वन ही रहेगा सी स्क्वायर। अच्छा, माइनस का मल्टीप्लाई कर दूं तो माइनस का मल्टीप्लाई कर दूं जीरो में तो जीरो ही रहेगा। माइनस का मल्टीप्लाई करने से सब साइन चेंज हो जाते हैं, ये माइनस सी स्क्वायर और ये माइनस वन, सब में माइनस का मल्टीप्लाई किया सब साइन चेंज, देखा यहाँ से। अच्छा ऐसा कर क्यों रहे हो सर, बात तो यही है, सब में मैं फाइव ऐड कर दे रहा हूँ। अब जैसे मैं सब में फाइव ऐड किया तो फाइव प्लस जीरो हो गया, फाइव ऐड कर दिया, फाइव ऐड कर दिया मैं, जब मैं फाइव ऐड किया तो ये तो फाइव ही बचा, ये फाइव माइनस सी स्क्वायर हो गया और ये फोर हो गया, सब में फाइव ऐड कर दिया। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हमारा फंक्शन है ना one upon five minus c square, अब वन अपॉन करूंगा, जब जैसे ही अपन वन अपॉन करते हैं तो फिर आपके पास साइन चेंज, सबको रेसिप्रोकल ले लो, वन बाई फाइव ये ग्रेटर देन का साइन था, a less than one upon five minus c square, ये फिर ये आपके पास ग्रेटर देन था, ये less than one by four, this one, इतना आपके पास हो गया। अच्छा one minus five c square, one upon five minus c square की वैल्यू कितना था पता है, एफ ऑफ वन, देखो देखो देखो, f of one minus two था। इस वैल्यू को, ये वैल्यू को मैं यूज करना चाहूंगा, तो वन बाई फाइव ये f of one minus two और ये आपके पास वन बाई फोर। अब सोचो कि सब में अगर मैं टू ऐड कर दूं तो ये टू, ये वन बाई टू मतलब पॉइंट टू है, पॉइंट टू है ना, सब में टू ऐड कर दे रहा हूँ, two upon one by five zero point two, two add कर दिया, इसमें भी टू ऐड कर दिया तो टू चला गया, या तो ये माइनस टू को इधर ले जाओ तो टू टू दोनों साइड ऐड कर दो, इस साइड में भी टू ऐड कर दो और one by four point two five होता है, तो पॉइंट टू फाइव है one by four, one by five है जीरो पॉइंट टू, वन बाई फोर है पॉइंट टू फाइव, सब में टू ऐड कर दिए अपन, पता है कितना हो गया सर, टू पॉइंट टू हो गया। एफ ऑफ वन का रेंज कहाँ से कहाँ तक है, टू पॉइंट टू से सर टू पॉइंट टू फाइव तक। ये एफ ऑफ वन का लोअर और अपर बाउंड रेंज है, टू पॉइंट टू से टू पॉइंट टू फाइव तक। ये देखो ध्यान से। तो ऐसे क्वेश्चन, ऐसा नहीं कि मैं से भी एक बार में फटाफट हो गए होंगे, मेरे को भी सोचना पड़ा होगा कि अच्छा ये तो मैनेज करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि कोई मैं हीरो हूँ कि देखो ऐसे बना लिया, नहीं, मेरे को थोड़ा सोचना पड़ा। टू पॉइंट कहाँ से था, एक मिनट एक मिनट, टू पॉइंट टू से टू पॉइंट टू फाइव था ना, टू पॉइंट टू से टू पॉइंट टू फाइव, यस जी बी आंसर टू पॉइंट टू से टू पॉइंट टू फाइव। तो मेरे को सी के लिए मैनेज करना पड़ा, क्या सी का रेंज क्या था, उसके लिए मेरे को प्लॉट करना पड़ा, देखना पड़ा कि अच्छा ऐसा फंक्शन दिया था और एल एम वी टी थ्योरम को यूज करना पड़ा। तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपको किस आप, आपकी कॉपी नोट्स में यूट्यूब में हो सकता ना मिले, कोई करवा दिया होगा तो मेरे को नहीं पता, मतलब मैं नाइन्टी परसेंट ही श्योर होता हूँ, पूरा दुनिया को तो जान नहीं पाऊंगा, बट फिर भी। ये टू थाउजेंड फाइव I I T Kanpur का क्वेश्चन था आपके पास। ये क्या था हमारे पास क्वेश्चन, ये देखो ध्यान से, बोला कि एक रेल इंजन है, एक्सेलरेट कर रहा है आपके पास from its stationary position for eight second, travel a distance of two eighty metre. According to mean value theorem the speedometer at a certain time during acceleration must read exactly. Mean value theorem आपके पास बोला है तो कुछ है नहीं आपके पास, पॉइंट्स अगर मैं बोल दूं आपके पास ये है, ये तो पोजीशन आपके पास x इक्वल टू जीरो पे, ये टाइम अगर सेकंड में है मेरे पास तो जीरो से लेके एट सेकेंड आपके पास कितना जा रहा था यार, एट सेकेंड पे पोजीशन आपके पास जो कवर कर रहा है वो ये है, एट सेकेंड में हमारे पास जीरो से लेके एट सेकेंड में आपके पास जाते जा रहा है। मान लो कि ऐसा मान लिया हम लोग दिस वन ये, तो अगर मैं बात करूँ आपके पास कि कितना आपके पास कवर करते जा रहा है, तो ये डिस्टेंस जो होगा जीरो से एट सेकेंड तक था, और डिस्टेंस जो कवर करते जा रहा था वो आपके पास टू एट्टी मीटर तक, ये टू एट्टी मीटर। तो जब हम बात करते हैं ना कि आपके पास, अगर मेरे को बात करना रहता है कि अगर पॉइंट ऐसा नहीं है जीरो है और एट में एट में एट में आपके पास है टू एट्टी मीटर, मैं तो ऐसा बना दिया, बट अगर मैं सिंपल ऐसी बात करूं कि जीरो पे जीरो पे था और एट पे आपके पास ऐसा जा रहा है, तो इसका मतलब है कि अगर मैं ऐसा ना बनाऊँ, ये तो देखो उस जगह पे पहुंच गया, मतलब ये तो जीरो पे ही पहुंच गया, तो ये फिगर आपके पास परफेक्ट नहीं हुआ। इस फिगर को मैं हटाता हूँ, this figure is not perfect actually. अब सिंपल आगे बढ़ रहा है ना, नॉर्मली कर लेता हूँ मैं, Mean value theorem के अकॉर्डिंग मैं ट्राई कर रहा था। तो आपके पास में पॉइंट ये हो गया कि ये, ये डिस्टेंस कितनी कवर कर रहा था आपके पास? आ, sir 280 metre, 280 metre. Time आपके पास कितना लग रहा था, टी इक्वल टू जीरो से T equal to eight second. तो ये पोजीशन जो है आपके पास, ये तो डिस्टेंस हो गया था पोजीशन। तो अगर मैं बोलूँ कि इसका वेलोसिटी कितना हो गया, स्पीडोमीटर का वेलोसिटी कितना हो गया, इधर D x by D T, ये तो ये आ गया आपके पास 280 मीटर डिवाइड बाई 8, तो कितना हो गया, चौबीस चार, नहीं नहीं तीन, thirty five, thirty five metre per second. ये इसके पास स्पीडोमीटर का आपके पास ये वेलोसिटी होगा स्पीडोमीटर का। तो Mean value theorem यहाँ पे आपके पास कुछ नहीं है, सिंपल आपके पास है कि कितने सेकंड में कितना चला, तो ये सब दिया हुआ था स्पीडोमीटर का आपके पास कि किलोमीटर पर आवर्स में। अच्छा, ऑप्शन सब किलोमीटर पर आवर्स में दिया हुआ है और हमारा जो निकला इतना मीटर, इतना सेकंड में इतना मीटर कवर किया था, तो बस हम इतना ही बात कर लिए। तो बेसिक आपके पास एप्टीट्यूड क्वेश्चन हो गया, ध्यान से देखा जाए तो सिंपल एप्टीट्यूड क्वेश्चन हो गया, बस Mean value theorem लिखा है इसलिए आपके पास हम बोल दिए तो एप्टीट्यूड क्वेश्चन हो गया, कितना डिस्टेंस इतने में कवर कर दिया आपके पास, तो velocity D x by D T आपके पास, तो कुछ नहीं। तो एक रेल इंजन एक्सलेट कर रहा है स्टेशनरी पोजीशंस पे for the eight second, eight second से आपके पास जो है वो कर रहा है और ट्रेवल कर रहा है डिस्टेंस इतना मीटर, एट सेकंड में अगर वो स्टेशनरी पोजीशन पे अगर एट, एट सेकंड अगर वो आपके पास चल रहा है तो इतना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। और Mean value theorem से स्पीडोमीटर, तो Mean value theorem क्या है, अभी आपके पास मीन, पहले जब Mean value theorem की जब हम बात करते थे तो कंसेप्ट तो वैसे ही आया था कि किसी एक पर्टिकुलर वैल्यू का बीच में निकालना, इंटरमीडिएट पॉइंट निकालना। अब यहाँ पे Mean value theorem बोल दिया गया है, नीड है नहीं, लेकिन फिर भी तो यहाँ पे अब एवरेज वैल्यू की बात कर लिए कि इतना डिस्टेंस आपके पास ट्रेवल कर रहा है इतना सेकंड में, तो इतना हमारे पास आ गया कि भैया इतना हमारे पास स्पीडोमीटर का जो आ, स्पी, स्पीडोमीटर में जो आपके पास दिख रहा होगा, इंडिकेट कर रहा होगा, वो इतना इंडिकेट कर रहा होगा। बोला ना आपके पास कि वो सर्टेन टाइम में ड्यूरिंग एक्सेलरेशन मस्ट रीड, इतना एग्जैक्टली रीड करना चाहिए, तो जो स्पीडोमीटर है वो इतना रीड कर रहा होगा। अब इसी को अगर मैं बोलूं कि मेरे को कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट करना है मतलब कभी-कभी कुछ क्वेश्चन कैसे रहते हैं, ऐसे क्वेश्चन रहते हैं कि हमको कुछ, हमको कुछ करना नहीं रहता है, बट थोड़ा एप्टीट्यूड वाला पार्ट हमको माइंड में लगाना रहता है कि मेरे पास जो है वो 35 मीटर पर सेकेंड है। अब मेरे को किलोमीटर स्पीडोमीटर का जो है वो मेरे को ये शो करना है कि वो कैसे होगा, तो मैं बोल दे रहा हूँ कि अगर मैं इसको किलोमीटर में लिख लूँ तो किलोमीटर इंटू 1000 मीटर, तो कैंसिल आउट हो गया दोनों, ठीक है। और अगर मैं बोल दूँ कि मेरे को 3600 सेकेंड लिखना है और ये 1 आवर लिखना है, 1 आवर हो गया, ये 1 किलोमीटर है और ये 1000 मीटर, ये 1 आवर और 3600 सेकेंड है। ऐसा करने से क्या हुआ, ऐसा करने से ये हुआ कि ये सेकंड से ये सेकंड ये वाला कैंसिल आउट हो गया, ये मीटर से ये मीटर कैंसिल आउट हो गया, तो ओवरऑल क्या आ गया 35 into 3600 divide by 1000, तो यूनिट क्या बचा, यूनिट बचा किलोमीटर पर आवर्स।
तो के एम पी एच, इसलिए ऐसा लिखा हुआ है। ये कितना हो गया, 35 था, ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, और ये 36 into thirty five divide by ten कर दिए अपन, तो 35 और 36 है तो 35 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स है ये, तो 35 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स है, तो मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ। 35 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स आपके पास अगर मैं कैलकुलेट कर लूँ तो इतना आ जाएगा, ये हो गया आपके पास 35 इंटू थ्री पॉइंट सिक्स, one twenty six आ रहा है, तो 126 हो गया है, 126 के एम पी एच, ये स्पीडोमीटर में इंडिकेट करेगा। तो कुछ आपको करना नहीं पड़ा, मतलब 126 दिख रहा है, 126 ये। तो कभी-कभी बेसिक क्वेश्चन रहते हैं, अब आपके पास ऐसा ना हो कि जब according to mean value theorem बोला है आपके पास, तो ऐसा नीड नहीं है, बस कितना आपके पास स्पीडोमीटर में, मतलब जो आपके पास इतना पोजीशन इतना डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो सिंपल वेलोसिटी स्पीडोमीटर का जो रीडिंग होगा आपके पास सिंपल वेलोसिटी आपको दिख रहा है। अब बोल रहा है कि इसमें बताओ आंसर, तो यही वाला आंसर के एम पी एच में हो गया, बस इतना ही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एग्जैक्टली ऐसा Mean value theorem पे नहीं था, बट एवरेजिंग पे था आपके पास, इतना डिस्टेंस कवर कवर कर रहा है, ठीक है, ओके। बट मैं इसलिए ले लिया कि सब क्वेश्चन मैं लेना चाहता हूँ। 2016 आईसी बेंगलोर का क्वेश्चन ले लिया, ठीक है, जैसे अपना सेशन खत्म होने वाला है, है ना। अब एलएमवीटी थ्योरम के अकॉर्डिंग लिखा था कि the LMVT theorem is satisfied, तो फंक्शन इज कंटिन्यूअस है, एक्स क्यूब प्लस फाइव है, यस सर। फंक्शन डिफरेंशिएबल है, कोई प्रॉब्लम नहीं, तो फंक्शन कंटिन्यूअस भी है डिफरेंशिएबल भी है, और बिटवीन द इंटरवल 1, 4 है। इसका मतलब फंक्शंस की वैल्यू अगर मैं बोलूँ भी कि क्या है, तो एफ ऑफ फोर की वैल्यू कितना है, तो एफ ऑफ फोर की वैल्यू है फोर का क्यूब प्लस फाइव, फोर का क्यूब मतलब फोर इंटू फोर सिक्सटीन, और फोर सिक्सटीन इंटू फोर तो सिक्सटी फोर प्लस फाइव तो सिक्सटी नाइन है सर, चलो ठीक है सिक्सटी नाइन है। और एफ ऑफ वन कितना है, एफ ऑफ वन वन का क्यूब प्लस फाइव है, तो बोले ये सिक्स है। F of four is not equal to f of one, तो ठीक है Mean value theorem applicable है, ठीक है भैया। अब अगर मैं ऐसा बोल रहा हूँ तो f dash x equal to क्या हो गया, f dash x equal to हो गया क्या, f of four, f of b, f of a, f of one और फोर माइनस वन। तो अगर मैं बोलूँ कि एफ ऑफ फोर की वैल्यू कितना है सिक्सटी नाइन, एफ ऑफ वन की वैल्यू कितना है सिक्स, ऐसे ही आया था, चेक कर लो, यस सर। डिवाइड बाई कितना आ गया थ्री, तो सिक्स गया तो कितना आ गया सिक्सटी थ्री डिवाइड बाई थ्री, तो कितना आ रहा है ट्वेंटी वन आ रहा है। एफ डैश एक्स की वैल्यू कितना आ रहा है थ्री एक्स स्क्वायर, हाँ सही है, प्लस जीरो, तो ये आ गया ट्वेंटी वन। एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितना आ रहा है सर सेवन, एक्स की value sir plus minus root seven. अब आपको पता है कि जो x है that mean the c belongs to कितना one comma four, one comma four, तो इसमें से माइनस रूट सेवन तो नहीं होगा, c की वैल्यू प्लस रूट सेवन होगा, ये तो करेक्ट, और c की वैल्यू माइनस रूट सेवन नहीं हो सकता। तो रूट सेवन में आपके पास जो भी कैलकुलेटर से वैल्यू आ रही है उतना पॉइंट डेसिमल में पुट कर दो, क्योंकि न्यूमेरिकल आंसर था, न्यूमेरिकल आंसर था, तो रूट सेवन की वैल्यू आपके पास पुट कर दो, तो रूट सेवन की वैल्यू हमारे पास आ गया तो रूट सेवन की वैल्यू आपके पास निकालो, तो रूट सेवन की आपके पास जो भी वैल्यू आ रही है रूट सेवन की वैल्यू उतना पुट कर देंगे एग्जाम में अपन। इतना आ रहा है sir root seven two point six four five, two point six four, two point six four और आगे का डिजिट और भी, ठीक है, इतना पुट कर देंगे। सेकंड डेसिमल प्लेस तक अपने को पुट करना था, तो आ गया न्यूमेरिकल आंसर टाइप 2.64, तो कुछ नहीं है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई इशू इसमें नहीं। अब ये 2021 का क्वेश्चन है, आईआईटी बॉम्बे का क्वेश्चन, ठीक है, मैं पूरा क्वेश्चन करवा दिया आपको, 117 क्वेश्चन पहुंच गए। सपोज are आपके पास एक रियल फंक्शन है, कंटिन्यूअस फंक्शन है, रियल वैल्यू से आपके पास continuous function on the interval minus three comma three and differentiable function in the interval. पता है ये क्या लिखा है? ये वही लिखा है जो एलएमवीडी थ्योरम होता है, ये वही लिखा है कि ये कंटिन्यूअस है, क्लोज बाउंड्री में कंटिन्यूअस होता है, ओपन बाउंड्री में डिफरेंशिएबल होता है। क्यों क्लोज बाउंड्री में डिफरेंशिएबल क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि यूनिक टेंजेंट होना चाहिए डिफरेंशिएबिलिटी के लिए, और मल्टीपल टेंजेंट होते हैं बाउंड्री पे। Okay, such that for every x in the interval f dash x less than equal to 2। Okay, तो पता है आपके पास जब बोल दिया कि कंटिन्यूअस भी है डिफरेंशिएबल भी है, और आपके पास एफ डैश एक्स की value f dash minus three की वैल्यू सेवन है और एफ ऑफ थ्री की वैल्यू निकालना है, ठीक है भैया, तो निकाल लेंगे, और एफ डैश एक्स की value less than equal to 2 बोला है। तो अब अगर मेरे को बात करना है कि सर फिर तो क्या हो गया, फिर तो ये हो गया कि एफ डैश एक्स की वैल्यू क्या होगी, f of three right value, f of minus three yes, और three minus of minus three ये होगी। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू आपके पास जो होगी ये, ये एफ डैश एक्स, ठीक है, फंक्शन तो दिया नहीं, एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कितना दिया सर, वो तो पता करना है सर, बिल्कुल सही है। और एफ ऑफ माइनस थ्री की वैल्यू कितना दिया, सेवन सर, तो ये हो गया थ्री माइनस थ्री ये सिक्स हो गया, इतने ही आ गया आपके पास, यस सर। अब एफ डैश एक्स की वैल्यू आपके पास कितना आ रहा है, इतना आ रहा है, एफ डैश एक्स की value f three minus seven by six आ रहा है, ये क्वेश्चन में गिवन है और आपको एफ ऑफ थ्री की वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो नहीं निकल जाएगा, निकल जाएगा सर। एफ डैश एक्स की वैल्यू अपन लिख लेते फिर से एक बार, ये तो निकल गया, f of three minus seven by six. क्या गिवन क्या है, अच्छा गिवन है f dash x less than equal to two, ऐसा कुछ गिवन था, हाँ। तो ये जो फंक्शन है f of three minus seven by six is less than equal to two, क्या हो गया f of three minus seven less than equal to twelve, ये आ गया f of three less than equal to बारह और सात उन्नीस, तो एफ ऑफ थ्री की मैक्सिमम वैल्यू कितना होगा, लेस देन इक्वल टू है भैया उन्नीस sir, the utmost value, the maximum that mean the utmost value, बोला ना एटमोस्ट कितना होगा, तो नाइनटीन आंसर होगा इस क्वेश्चन का, नाइनटीन, नाइनटीन आंसर था 2021 का, the nineteen answer, the maximum value is the utmost value. Okay हो गया। तो ठीक है, तो आपके पास एलएमवीटी थ्योरम भी पढ़ा दिया मैं आपको। कॉचिस Mean value theorem आपके पास है, इस पे बेस क्वेश्चन आया नहीं एग्जाम में, बट बता देता हूँ पांच मिनट कि अगर दो फंक्शन दिए एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स, ये जी ऑफ एक्स है, ये एफ ऑफ एक्स लिखा है, जी ऑफ एक्स, दो फंक्शन है, कंटिन्यूस होना चाहिए इन द क्लोज इंटरवल दोनों, डिफरेंशिएबल होना चाहिए इन द ओपन इंटरवल, और जी डैश एक्स की वैल्यू आपके पास not equal to zero for any point of the open interval a comma b, g dash x की वैल्यू आपके पास जीरो नहीं होना चाहिए। Then there exist at least one value c in a comma b such that, क्यों जी डैश एक्स पे जीरो पे क्यों फोकस किया गया, क्योंकि एफ डैश सी और जी डैश सी को अगर मैं डिवाइड कर रहा हूं तो देखो b minus a cancel out हो गया। एफ डैश सी की वैल्यू क्या होगी, अगर कंटिन्यूस फंक्शन है तो एफ डैश सी की वैल्यू क्या होगी sir, f of b minus f of a upon b minus a, yes sir. अच्छा जी डैश सी की वैल्यू क्या होगी, जी डैश सी की वैल्यू होगी g of b minus g of a upon b minus a. अब सोचो दोनों को डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, f dash c upon g dash c equal to f of b minus f of a और g of b minus g of a, बिल्कुल डिवाइड और b minus a cancel out हो गया। तो हम बोल रहे हैं कि एक वैल्यू ऐसी होगी जो इन ए कॉमा बी में ऐसी वैल्यू होगी आपके पास such that this one value, और जी डैश एक्स की वैल्यू जीरो क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि डिवाइड कर रहे हैं हम तो ये वैल्यू तो जीरो हो नहीं सकती, नॉट इक्वल टू जीरो, तो फिर तो ये कैसे डिवाइड कर पाओगे, ठीक है, it's okay. Basically Cauchy's mean value theorem is same as LMVT theorem for the two function. Actually ये दो फंक्शंस के लिए एलएमवीटी थ्योरम को लिख दिया गया। अच्छा इसमें मैं क्या किया कि खत्म करने के लिए फटाफट कि सपोज करो ऐसा क्वेश्चन आया नहीं एग्जाम में, मतलब कभी आया तो आ गया, अभी तक तो आया नहीं। Find the value of c for the function f of x sin x और जी ऑफ एक्स है, sin x है f of x, g of x cos x है और in the interval minus pi by two comma zero. अब आपके पास f of x sin x हमको पता है कंटिन्यूस है, both function both functions are differentiable between the minus pi by two comma zero. F dash c करोगे तो कितना आ जाएगा, sin x का cos x आ जाएगा, डायरेक्ट सी पुट कर दिया मैं, वैसे तो नहीं करते तो भी चल जाता, और cos x का माइनस sin x आएगा देखो, और f of b minus f of a कर दिया आपके पास, तो जैसे मैं पुट करूंगा sin minus pi by two और फिर cos की वैल्यू, तो अब आपके पास पुट कर दिया एफ ऑफ बी में, तो sine pi by two sine zero zero होता है, तो sine minus pi by two minus one आ गया। फिर आपके पास जब यहाँ पे पुट किए तो फिर cos pi by two zero हो गया और कॉस जीरो वन आ गया। इसका मतलब है कि ध्यान से देखना आपके पास ये ये वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, sine minus pi by two, sine minus pi by two, that means minus one, ठीक है। और एफ ऑफ ए की वैल्यू कितना आ गया, माइनस साइन जीरो, ये था आपके पास। फिर ये आ गया आपके पास f of a, f of b, g of b की वैल्यू कितना था, cos minus pi by two जो कि जीरो है, और माइनस कॉस जीरो, इसकी वैल्यू माइनस, इसकी वैल्यू कितना आ गया माइनस वन, इसकी वैल्यू आपके पास वन, तो minus one divide by minus one तो वन बाई वन ये आ गया। और ये टेन सी की वैल्यू माइनस वन आ गया, सी की value minus one by four आ गया, और ये इसी के अंदर आएगा, नहीं तो माइनस पाई बाई फोर के बाद के भी रेंजेस आ सकती है, four n plus one pi by four वाली value, minus pi by four वाली value, minus pi by two से जीरो तो सी की value minus pi by four आ रहा। This the answer, c belongs to this value, this the answer.
इसका मतलब है कि दो फंक्शन अगर दिए और कोई बोल रहा है कि मेरे को एक सी की वैल्यू फाइंड आउट करना है, intermediate value for both function, तो फिर आपको ऐसा करना रहेगा। एक और क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, वन बाई एक्स और g of one by x. वैसे तो ये कंटिन्यूस नहीं है एक्स इक्वल टू जीरो पे, ये भी नहीं है ना डिफरेंशिएबल है ना कंटिन्यूस है, दोनों एक्स इक्वल टू जीरो पे, बट वन कॉमा टू में कंटिन्यूस भी है डिफरेंशिएबल भी है, इसलिए डरने की जरूरत नहीं है। एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स ये लिखा है वन कॉमा टू में, f dash c f b, f dash c आपके पास ये लिख दिया है, तो वन बाई एक्स का minus one by x square हो गया, एफ ऑफ बी मतलब टू और एफ ऑफ ए मतलब वन, ये पुट कर दिए तो ये आपके पास आ गया इतना, one by c square equal to इतना, या सी स्क्वायर की वैल्यू टू आ गया। जी डैश सी को भी सॉल्व कर दिए। अच्छा मैं अलग अलग सॉल्व भी कर सकता हूँ, जी डैश सी को सॉल्व किया तो ये जी डैश सी आ गया आपके पास minus two by c cube, दोनों का अगर डिवाइड करूंगा तो ये आ जाएगा आपके पास सी, और सी क्यूब कैंसिल आउट हो गया फोर थ्री बाई टू, तो सी फोर बाई थ्री और फोर बाई थ्री जो होगा वो इस इंटरवल में होगा वन कॉमा टू के इंटरवल में। अच्छा अभी हम क्या किए, इस वाले सॉल्यूशन में अलग अलग सॉल्व करके फिर डिवाइड कर दिए। उस समय क्या कर रहे थे अपन, सीधा एक फॉर्मूला लिख दिए थे। तो अगर आपको लगता है कि सर मैं कहाँ फॉर्मूला लिखते रहूंगा, एक बार मैं एफ ऑफ एक्स को हैंडल कर लूंगा बाई एलएमवीडी थ्योरम, एक इक्वेशन आ जाएगा सर, द इक्वेशन वन। यहाँ से ध्यान से देखा जाए तो सी स्क्वायर कितना आ गया, टू आ गया सर, इक्वेशन नंबर वन। यहाँ से जब जी डैश एस को सॉल्व किया गया तो फिर सर जी डैश एस की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ से देखा जाए तो माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया और कितना आ गया आपके पास सी स्क्वायर की value eight by three, c cube की वैल्यू, सी क्यूब की वैल्यू कितना आ गया एट बाई थ्री ये, और वहां से कितना आ गया था आपके पास सी स्क्वायर की वैल्यू टू, ये सी स्क्वायर की वैल्यू टू था। तो जैसे मैं डिवाइड किया सी क्यूब बाई थ्री तो आ गया आपके पास c cube divide by c square, तो सी आ गया। Eight by three divide by two किए तो फोर बाई थ्री आ गया, तो सी का आंसर। ऐसा भी कर सकते हैं, तो कुछ भी नहीं है, टफ कुछ भी नहीं है। ऐसा नहीं कि सर आप पूरा सॉल्यूशन लिख दिया सर सॉल्व नहीं किया, अरे बहुत सिंपल था। और कितना पढ़ोगे, कभी कभी मैं सोचता हूँ कि ऐसा भी ना हो कि मैं खूब पढ़ा रहा हूँ और आप फ्रस्ट्रेट ही हो जाओ, पढ़ पढ़ के फ्रस्ट्रेट हो जाओ। It's very simple, जैसे एक फंक्शन को एलएमवीडी में सॉल्व करते हैं वैसे दो बार सॉल्व करना है, और फिर जो भी और जो भी आपके पास आएगा उसको डिवाइड मार देना है, जो भी आपके पास आएगा उसको डिवाइड मार देना है, तो फिर सी की एक वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूले में लिख दिए थे हम, अलग अलग भी सॉल्व कर सकते थे, तो सी की वैल्यू आ गई हमारे पास this one. तो ऐसा आपके पास क्वेश्चन है, बस ध्यान रखिएगा कि कभी अगर कोई थ्योरेटिकल कोई इस तरीके से क्वेश्चन आ गया कि ज्योमेट्रिकल मीन आ रहा है, कोई पोजीशन दी है, कोई मतलब टाइम दिया गया है, तो ध्यान रखिएगा। और वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला ध्यान रखिएगा, सेकेंड ऑर्डर का जो इक्वेशन होता है उसमें जो वैल्यूज होती है वो दोनों बाउंड्री के एवरेज वैल्यू के बराबर होती है। That concept is very good. तो मेरे को लगता है कि मैं पूरा का पूरा Mean value theorem के बारे में सब बात कर दिया। रोलेस थ्योरम आपको अच्छे से समझ आ गया, एलएमवीडी थ्योरम आपको अच्छे से समझ आ गया, उसके बाद कॉचिस जो था आपके पास Mean value theorem, ये तो एलएमवीडी थ्योरम का ही एडवांस वर्जन था कि there are two function actually, तो दो बार सॉल्व करो फिर निकालो answer, there is no issue, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एक ही सिंगल क्लास में मैं Mean value theorem कवर कर लिया। इतना ही पढ़ना है और ये मैं उतना पढ़ा दिया कि कल कुछ गजब का अच्छा क्वेश्चन आ जाए तो यस we can handle.
अब मेरा अगला जो Calculus का टॉपिक होगा वो होगा मैक्सिमा मिनिमा का कंसेप्ट, और उसके लिए लोग बहुत वेट करते हैं कि वो बहुत अच्छा कंसेप्ट है, और सच में अच्छा कंसेप्ट है। अच्छे से फंक्शन को हैंडल करेंगे तो मैक्सिमा और मिनिमा पे आप एंट्री मारने वाले हैं। ये तो very very important concept actually, ठीक है। तो Mean value theorem बस इतना ही पढ़ना जितना मैं बताया, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा। Okay, thank you.